कि अच्छी एंटी इस मेंच बहुत अच्छक कट कर दिया है बेकवर्ट पॉइंट की निसामें सीदे को मेंटी बॉक्स की और गैन बाद लाइन के बाद चारण के लिए दोनों खिरा निका बस मुका था तो देखने का रोकने का मुका नहीं था बहुत नहीं तरीम तरीके से चौका बटो रहा चौके के साथ स्कोर आगे बरता हुआ साथ रहने के लुक्सान के बाद अक से इस पॉणी लेवन कि लोगें करा दिया गया हमर में इन एंपार द्वारा लोगें का कॉल है सन्मान दियाता है इस बीक से बल्लेबाज ने और खुद फ़लोथू में फिल करने का प्यास किया कि अब नो गयने आने वाली गयन के उपड़ फ्री इत है दी गुमा के लगाने का मौका है बल्लेबाज के पास जहां चाहे जीस तरह से चाहे इस ग्राउड के उपर सौट लगाया जा सकता है वो कहते हैं दुनिया गोल है उसी प्रकार से क्रिकेट के ग्राउड भी गोल है बोह दिम्रात डियस लड़ धूर आड़ अणिंट स्थम्ण में एड़ को डिलि आड़ को राड आड़ आड़ क्रिकेट क्राउंड गाबला के उपर बहुत ही बहतरी नायोजन किया है हमारे हाई जग द्वारा केसी पटेट केसी को गेंबाची के उपर सामिल किया दारा है फामन की और से स्ट्राइक के उपर रिदेस नौट स्ट्राइक के उपर विकास पडेल विकास पडेल चार गेंड़स रन देखें इस मीच लिस्ताम लेक्स्पिनर के रूप में गयन को निकालेगा प्रयास किया रिवस सी पर जरू खिला गया था लेकिन विकेट की बने बागी का काम पूरा किया कोई रन नहीं कोई सती नहीं चौदा रन बने स्कोर कार के उपर एक विकेट के नुक्सान के बाद बैकपूट पर गया हाल के हाथों से कट किया गली के उपर खिलारी थोड़ा सा मिस्पील हुआ को माउस के उपर तब तक एक रन लेने का समय था दोनों बले बाच के पास एक सिंगल के साथ स्कोर आगे बरता हुआ पंदर राण एक विकेट के नुक्सान के बाद अक्साई स्पार्ट फॉस्ट suspects अघं गयल यह बिकेटन पटेल गयन माचियक यह पर गयान को गूमाने का प्रयास करते हुए त्रहीक यह पर विकास पडेल एक सिक्सेन लगा चुके है विकास कट करने का प्यास किया था इसमीश थोड़ी से अपिल ज़रूर की लेकिन विकेट कीपने गयन को गेदर किया था बिल्दी गयन इसमीश कोई रंडे कोई शरी नहीं ठटिया सरकल के अंदर देखा जाए तो साथ के लाड़ी दो के लाड़ी बाउंड लाइन के उपर बहुत अच्छा इसमीश सब्सक्राइब डूड़ा को टार्गेट किया और गयन माउड लाइन के बाहर वन माउस चोका बहुत ही बहुत ही पर इन चोके के साथ विकास ने यहां पर स्कोर को रोटेट किया उनने इसले पर डिके तोड़ा आगे आए और मोहाथी बेहतर इसमें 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 को बेजा है बांड लाइन की और गयान जाकि यह पीछे खेला लेकिन नहीं रोख पाएंगे और एक और पर चोका बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाशी करते हुए यहां से विकास जिस काम के लिए जाने जाते हैं वही काम करता हुआ दो और की समप्ती हुई स्कोर कार के उपते ही इस त्रेंड बने एक लिकेट के लुक्षान के बाद अक्से स्पोर्ट वर्सिस राज 11 बिल्वाला के बीच में आज के दीन का पहला मुकाबला तौक सीथा था राज 11 बिल्वाला ने और पहले फिल्ड करने का पैसला किया थ तो एक अच्छी रंड रिट के साथ स्कोर को आगे बढ़ने का प्रयास करते हुए पहली गैन के उपर एक लिकेट जरू चला गया था लेकिन उसका फर्क बढ़ा नहीं है दोनों बले बाच को कि गुमा के खेलने का प्रयास जरू किया था बोड़ी के साथ गैंटक राई सथर्मे की रिसा में जब तक फिल्ड किया जाए रों किया रिकेट कीपर एंड के उपर कोई रन नहीं कोई शती नहीं बिल्दी के साथ सुर्वात किया यहां से ही रेन ने ही रेन ने पहला उव क्लिप के साथ बल्ला जरूर चला लेकिन संपर्क हुआ नहीं गयान का और बल्ले का सौ सुनार की एक लुखार की चैरो खाने चीत कर देने वाली गयान दी इस बीच सीदी विकेट के पर के पास बैकवर पाइट गली के उपर दी बांग लाइन के उपर एक लोंगान के मिस कर दिया देखिए मौका जितना चोटा सब्दा है उतना ही समय मिलता है मौका दो वर्स का दो लेटर का सब्दा है बहुत कम समय मिला लेकिन वहां फाइदा नहीं उठा पाए रन आउट करने का एक मौका था जरूर जीवत दान लिखी कट करने का प्रयास किया था इसमें ठर्मेंट की खिलाडी बहुत ही स्पूर्तिल है देखा जाए तो अब तक काफी सारा दन बचाए गए वहां पे तीर या चार बार गयान गई लेकिन रन देने का प्रयास नहीं किया बहुत तीजी के साथ सदिक सीधा फ्रो कर दे है विकेट कीपर के पास एक अच्छा फिलिंग का मोजाहिरा यहां देखने को मिल रहा है हमें राबला क्रिकेट ग्राउंड के उपर आड़ी वासी प्रीमियर लिग दो अचार थेस सीजन पहला अच्छा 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 आगे किया था लैंड को मिल विकेट क्यों टार्गेट किया लेकिन संपर्खुआ ने इस बीच पहुत ही लखी तुली गैन बाची अब तक देखा जाए तो हिरेन द्वारा इस और में वापसी करने का प्रयाज किया पहले ओवर में जरूर 14 रन दिया थी एक सफल था असिल की थी इस और की बाच की जाए तो पांच गैन अब तक कर चार गैन कर चुके है और रन दिया नहीं है देखिए 40 गैन तील से मलेशन लॉंग ओफ को टार्गेट किया था लेकिन पीछ से खेला डी बाउंग लाइन के उपर हिसाब हिसाब करके खेला गया था स्कोर आगे बढ़ता हुआ 24 रन तीर अवर की समपती हुई स्कोर कार के उपर 24 रन बने एक विकेट के नुक्सान के बाद अक्साई स्पाट हमारे कौलिफाइ एंपायर को सामिल किया जा रहा है नहीं एंपायर की भूमिका में चतीन पतिल और स्क्वेले के उपर समित पधान और कॉम बक्स में हमारे साथ चुले है अनिल नायक सर और तीक हिरोस के स्कोरर हर मोमेंट को अपने मोबाइल में कैप्चर करते हुए प्य किया गया है घुल वारीफणया जीतू कांजन राकेश जुज्यूआ विकास कचिगम और विकास स्बनला अक्सई नुवेरा संजई वारी टाल चणवाई और संडिप वारीपरिया और दिपेश उर्फे डिपो वाकल की और से एक बहुत ही आला नंबर का टुनामेंट पर कि द्राउन के उपर एक बहुत ही बहतरीन द्राउन कहा जाता इस स्विस्तार का क्या था वल्ले के तैयार गैन माच अगे आने के बाद इस मिशाफ कॉली के उपर लेना चाहते थे बल्ले का अंद्रोनी की नरा जब तक फिल किया जाए ठटिया सर्कल के अंदर एक लन लेने का समय था दोनों बल्ले बाज के पास अब चोटे ओवर की पहली गैन के उपर कॉंटर सेंचुरी पुरी हुई 25 रन बने अक्साई स्पॉट के एक विकेट के नुक्सान के बाद बहुत अच्छा सॉट देखिए सॉट की कॉलिटी देखिए सॉट की नजागत देखिए बल्ले का फॉलाव थू देखिए विकास का बहुत ही बैतरी इंदर क्रिकेट ये सॉट के लागया इस बीच सब्सक्राइब को बाउंट लाइन के ऊपर त्यानाच किया है क्योंकि लेक स्पिनर गैंट बाच से टप्ता खाने के बाद थोड़ी बाहार निकलती है गैंट तब गैंट बाची के अनुसार फिल्लिंग सजाई जा रही है राज 11 बिन्वारा के कप्टान द्वारा अपसाइड के ऊपर खिरने का प्रयास किया था लेकिन गैन ने ट्रैस्ला कर लिया था विकेट कीपर के पाद जाने का इस बीच से बिन्दी गैन कोई रन नहीं कोई सती नहीं कि देखिए अच्छा सॉडिस में इसे बाल अब दो फूट के उपर दो पंजी के उपर खोड़े आने के बाद पंच चिया बाउंड लाइन के उपर जब तक फिल्ड किया जाए एक रन लेने का समय था एक सिंगल के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ 27 रन एक रिकेट के लुक्सान के बाद चौटा अवर की सुरुआत हो चुकी है एक रन अब सिंगल के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ 28 रन एक रिकेट के लुक्सान के बाद 13 सर्य पांच गयन हो चुकी है देखें समीच अरी हो सिंगला गया था तो इसमीच केदन पटिल ने दूसरे सफलता दिलवाई वैसे हीरन ने दो वर किये थे और पहली गैन के उपर सफलता दिलवाई थी इसमीच केदन पटिल एक और सफलता यहां पे चार अवर की समापती हो चुकी है और स्कोर कार्ट के ओपर 28 रन बने एक विकेर के लुक्षान के बाद यहां बेच चेंपियन होने वाली टीम को चावाली सजया 440 प्लस ट्रॉफी रनसब होने वाली टीम को तेथी सजया 333 प्लस ट्रॉफी उसकी लेवाब बहुत सारे प्राइजी से मेनद दर सिरीज, बेस्वेन, बेस्ट बॉलर उसका स्री जाएगा हमारे आयोजक को चिल होने एक बेडा उठाया इस टूनामेन के आयोजक की बात की जाए तो दो बार आयोजन होता है एक बार जब दिमाग में विचार आता है तब पेपर के उपर काम होता है उसके बाद देकार से एक बहुत ही ब्यातरीन आयोजन और बहुत अच्छा सपोर्ट मिला है हमें हमारे स्पांसोर द्वारा जरादाम बापा डेकरोशन बिन्वारा डीजे क्रिमिनल ज्योती सुधा ओम साइं ट्रेडर्स फलाद्रा नोटी चणवाई संजेई बाई बिन्वारा हिरेन ब लोगो ने बहुत अच्छा सपोर्ट किया है तो सभी स्पॉंसरों का भी हम बरबर अबर रेक करेंगे खास करके इंव मोमेंट को क्याक्शर करने का प्रयास किया है इसली नीज स्टूडियो ही रेन और लिपेस फ्रम फालत्रा चार ओर की समप्ती अट्थाइस रन देखिया ओंसाइट को तार्गेट किया था इस बीचे पूल करने का प्यास किया लेकिन गयन फोली सी स्लोर आई थी और बोड़ी के साथ तक रहे विकेट की पने बागी का काम पूरा किया कोई रह नहीं कोच चति नहीं एक बिन्दी ग और के उपर तीसरे ग्यान बाज को सामिल किया जा रहा है विराज पटेल रोड़न की और से लंबे रनब के साथ अपने वालिंग आके उपर कर दिया लेकिन पीछे खेलारी को टेनाट किया है अब राज 11 बिन्दी वाला की कप्तान की ज़रूर सराना करना चाहेंगे जीन होने ग्यान बाज और खेलारी जीस प्लका से सॉट खेलते हैं उसके अदूसार फिली सजाई गई है वैसे विकास की बात की जाए तो एक अच्छी बल्ले बाजी हमें देखने को मिल रही अब तक बाया ग्यानों के उपर 21 बना चुका है तीन चौके और एक सिक्सर 175 का स्ट्राइक रेट के साथ नौट स्ट्राइक के उपर अब संधी उस्ट्राइक के उपर बहुत अच्छी यान इस बीच से घुड्लेंड के उपर तपकाने के बाद तोड़ा सा बाउंस मेला कमर के समान अंतर सीदी विकिर कीबर के पास एसी घ्यानों के उपर रन बनाना मुश्किल हो जाता है उस तकार की घ्यान थी इस बीच वीराच पटेल की रोड एंड की और से अपने कोटे का पहला पारी की और से पाच्वा ओवर का भाग दोर समाले हुए हलके आतों से इस बीच घ्यान को पूच किया था बेगवर पॉंट की दिसा में चब तक सील करते है थ्रो करते है विकिर की पर एंड के उपर एक रन पुरा क्या सिंगल के साथ स्कोर आगे बरता हुआ तीस दन दो विकिर के नुक्सान के बाद कि यह सब्सक्राइब के रूप में बहुत ही बैतरी ने एक सबलता हाची की विरास पतिल एक अची घ्यान बाची तप्ता खाने के बाद थोड़ा सा उचाल मिला था पुल करना चाहते थे घ्यान को चांज करना चाहते थे लिकिन विकास की एक अची पारी तेरा गैनों का स इस रन बनाए तीन चोके एक सिक्सर के बाद पेवलेन के और रूप करते हुए यहां पर एक सेथ बल्ले बाच को पेवलेन के रास्ता दिखा है वीराज पतिल ने कि यहां प्रक अर्ण चैने में ही मैं तेरा बहलें भto उन सेयाव सो जोड़ाएं झाल झाल यहां पर विराज पडिल का च्यूकि एक सैद मल्ले बाच को पेवलिन के रास्ता दिखाया था यह आज के दिन का पहला मुकाबला अक्सरी स्प्राट 11 और राज 11 बिन्वाला के बीच में खेला जा रहा है तोस सीता था राज 11 बिन्वाला ने और पहले सील करने का फैसला किय अब कप्टान का एक सरी सेसला अब तक दिखा जाए तो तीनों गेंद मांच हावी रहे हैं अब केतन पटिल ने दो ओवर किये तेरा रं दिये एक सफलता असिल की कि अब जैए पटिल के हाथ में थमाई गई है जैए पटिल अप्स लिंगा मॉयना करते हुए कि थर्टिया सर्कल के अंदर चार के लाड़ी है जिस प्रकार से यहां पर एक सॉट फार्में के उपर को शटिया सर्कल के अंदर तेनाट किया है और सॉट मीट विकेट थर्टिया सर्कल के अंदर पॉइंट को बाउंट लाइन के उपर लंबे रनप के साथ अजए दिखे दीशा से भटके और हमारे अंपायर को एक रन लेके हमारी और बढ़ना पड़ा चतिन पटेल बहुत ही नमांकीत अंपायर है मेरे अंपर की भू अज़ा ज़ा आए और आए थोड़ी से मेस फील हुई और गैन वन्टु का फोर्ड चौका मिलेगा बहुत कम समझी मिलता है एसी फिलिंग करने के लिए वहां पर बहुत तीजी के साथ गयन चली आती है और अकोर्ड आ उसके उपर थोड़े से समझ में नहीं आई और गयन ने फैसला कर लिया बाउंड लाइन के बाहर जाने का और चौके के साथ कोरल अस्टार पकरता हुआ 35 लोस अप्डा प्रेविकेट शिक्सावर इंप्रोग्रेस जैराटवर अपने बाउलिंग मा के उपर और स्ट्राइक के उपर संधीप देके पहादी ब्याता इंड अवो बिग्यन के अथा लाओंगो तर्गेट के आई यूज एन हाई मैक्सिमम सिक्सार अबचे के साथा स्कोर इक ताली स्रें तीन विकेट के नुक्षान के बाद एक और अवर पीछ लोंग ऑफ के उपर पीछे खिलाड़ी लेकिन डाली कैक्स यहां कहते हैं आप पक्तिनों कैच जीतों मैच इस मिच्छ ट्रॉप हुआ थोड़ा प्रयाश करना पड़ा जरूर मेहनत करनी पड़ी लेकिन कैच्छ ट्रॉप हुआ और गैन बाउग लाइ से अक्साइइ स्पोर्ट के बले बाद नहीं है एक और इसमीच वाइड लोगन के उपर से छे रन के लिए है यूस और हाई मैक्सिमाम सिक्षर अब छे के साथ वेलकम पेप्ति एक क्या वंद्रन पुड़े हुए थी में किरके नुक्सान के बाद अक्साइइ स्पोर्ट कि इस रन बना लिए उसके नीजी स्कोर की बाद करो दो चौके दो सिक्सर कि बहुत प्रफ्टार से गिरफ्टार किया इस में इच्छा बहुत इचरीन गैन कही जाती है गुडले स्पोर्ट जो रहता है वहां पर अगर गैन चप्ता खाती है तो बल्ले बाद थोड़े इस वही काम क्या था इस बीच जाहिने वापसी गरवाई इस बीची इस गैन के उपर इस बीच लॉंग उपर पीछे के राड़ी अलंग दो ग्राउंड के ला जब तक गैन बाच के उथ्ट्रो किया जाए एक रन पुड़किया दोनों बले बाजो ने एक सिंगल के साथ स्कोर आगे बरता हुआ नियुक्टर लिच्ट के लुक्सान के बाद शेयर की समापती हो चुकी है स्कोर कार कि ऊपर फिप्टी वुरन बन लोस अप्ड़ थ्री विकेट अगर पड़ेक्श की माज की जाए तो सारे आठ का चलता हुआ प्रोजेक्टे स्कोर 69, 79 के असपास आ सकता है अब यह जो समी करन था, दोनों टीम के लिए था जो करन रन रेट प्रोजेक्टे स्कोर किस प्रेकार से बल्लेबाची और किस प्रेकार से गैनबाची और फिलिंग सेट अप की जा सकती है अडिवासी प्रेमिय लिग 2023 सीजन पहला राबला क्रिकेर ग्राउन के उपर बहुत ही वहतरीन एक अच्छे ग्राउन के उपर आयोजन किया गया अगर ऐसा कहू तो चलेगा एक टुनामेंड हिट भी है और फिट भी है उसका स्री जाएगा हमारे आयोजन को जिनों ने बहुत जतो चेहमत के बाद एक बहुत ही वहतरीन टुनामेंड का आयोजन किया और आज सभल तिसरा दिन बहुत अच्छा सॉडिस्पीच गैन की लेंद को देखा गैन की रफ्टार को देखा और कवर के उपर से गैन को बेजा बाउंड लाइन के बाहर चार रन के लिए टोके के साथ स्कोर आगे बरता वाच्छपन रन कि अच्छपन को टार्गेट किया इन जो पोर्चन रहता है ग्रावन का काव कॉनर मीड विकेट और लॉंगोन के बीच में बहुत बीच में गैप रहता है वहां खेला चौट और चौका बैक तूबेक दो चौके लगा चुके संदी पेक बहुत ही बैठरीन बले बाजी कर सब्सक्राइब के बाद चार चौके दो सिकसर तीन सोका स्ट्राइक रिट एक अच्छी बले बाजी हमें देखने को मिल रही है संदीप द्वारा अच्छा लगा सकते हो अगर सीधे बले से अच्छे रन बन रहा है तो रिवर्स इप की रिक्वार्मेंट मेरे ख्याल से नहीं है विए तैयार रोड हैं के और चैपने बालिंग मार्क यूपर रोडी ग्यान थी इसमेश ग्यान हवा में लेकिन वहां पे कोई खिला नी नुमेन लेंड में तपक हाई एक लंग पूरा किया दूसरे के लिए पलटवार करना चाहते थे लेकिन फिल्डर कापी चौकनने कि बोल्ड आउट इसमीच नजर हटी दूर कतना गते खेलने का जरूर प्राइस किया था लेकिन जस्पी ग्रूमगा वाले क्यांति इसमीच यॉर का लेंट और बोल्ड आउट के अविकेट नमबर च्वाथा का पतल हुआ एक सर्थ के स्कोर के उपर अवो नमबर सात्वा प्रगती के उपर है इस्ट्रामेंट को काफी लोगों लच्चा स्पॉंसर सिफ हमें दिया हुआ है निर्बल भाई जिलाओ ग्राम बंचाइदना सब्वेशनी तरफी 5,000 रग्या रूपिया अपने मरेल थे तो त्यमनों खुबकू बाबार सैलेस भाई कांजन रंचोर तरफी 500 रूपिया मरे देमनों पॉना बाड जुजुवाना डेपूटे सर्पंस्त्री सुलील बाई तरफी 25 रूपिया मरेल थे तेमनों पॉना बार ने नामी अनामी सर्वा स्पॉंसर नो खुबकू बाबार जेमना साथ ने सरकार थी आटुनामेंट शाकार थवा जाई रही छे बहुत अच्छी गैन इसमीट लेकिन ऑफ्टम के उपर ट्वाइट करा दिया जाएगा थोड़ी बाहर भी अब एक अतिरिक रन यहां से जरू जुड़ेगा एक अतिरिक रन के साथ स्कोर कार के उपर मासर ट्रन चार विकेट के नुक्सान के बाद से असर यह पाज गैन हो अच्छी अच्छी गैन खर दिया लौवाण को टार्गेट किया ना संग्स ना तकलिप फिर किया मज़ा जीन कीजी ने अब वीराज पड़ेल ने दो एवर की अठरा रंदिये दो सफलता नव की एकोनोमी के बाद अपने गैनबाजी का दो एवर का कोटा खतम किया अब आख्री अवर स्लॉग अवर जो कही जाती आख्री अवर बाकी है अब इस अवर में कितने रंबट रुपाएंगे वो तो आने वाला समय बताएगा लिजे साउंड की बात करें तो निक इठिए साउंड जिसके ऑपरीटर है जैनीज और जिक्स जिनोंने अच्छा उपरेडिंग किया है लिजे क्रिमिनल जो फालद्रा से बिलों करते हैं हिरेन और दिपीस और अच्छी इंस्टुडियो हिरन और इपस्ट्रम फालाद्रा जो चोटी गैन की इस बीश्य स्क्रेश्य को टार्केट किया सीधा आउनलाइन के बाहर लेंड करवाया चेरन के लिए और लिपोसिट किया चेरन अपने एकाउंट में अब चे के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ स्टेवन्टी फोर रन कि अगर आप सिक्सर लगा सकते हो तो मैं विकेट ले सकता उस लगार से डिक्सेंट ने आगास किया बहुत ही बैतर इन वह कहते हैं आग से खेलोगे तो बहुत जलने का खत्रा रहता है बादी बैतरी सफलता दिल्वाई एक सिक्सर जुरू लगा लेकिन उसके वाले ही दूसरी गैन के उपर सफलता दिल्वाई डिजे बहुत अच्छा सवर्ट इसपीश बलने का फॉल थूट डेकि पालने का बैख लीव देखे अच्छे आई बैकिलिप के साथ ग्यान को बेजा बांड लाइन के वाँचे एन के लिए अब अच्छे के साथ स्कोर कार के उपर 80 रन बन चुके है पाच विकेर के लुकसान के बाद अक्साई स्पाट अब अच्छे के साथ यासे इकासी रन बने पाच विकेर के लुकसान के बाद अब जैसे यह इनिंग खतम होगी उसके बाद अगले मुकाबले का तॉस्क किया जाएगा राहूल फाइटर 11 और बजरंग बली 11 दोनों टीम के कप्तान से निवे रहे अपने स्कॉर के साथ प्रेंग 11 के साथ तयार रहा है तॉस्के लिए थेंक्यू अपके लिए अडवांस कोड़ा साले स्मीश अपक्षा ख मुकाबले की साथ ख तॉस्काबले का रहा है बहा है। झाल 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 प्लेवन के लिए दोनों कप्तान से निगेदन है राहूल फ्राइटर इलेवन और बजरंग बली इलेवन दोनों दिल के कप्तान प्लेज प्लेइंग इलेवन के साथ है प्लेवन के लिए प्लेवन के साथ है राहूल प्लेवन के साथ है राहूल झाल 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 कि अपर उपसित सभी लोगों का दिल से स्वागत है थोड़ा तक्निकल प्रब्लेम के काराना आम कॉमेंटरी आप तक नहीं पहुचा पाए उसके लिए केद रेक्टरते है कि लिए हुआ दो और की समाप्ती हुई 31 स्ट्रेंब ने एक रिकेर के नुक्षान के बाद राज 11 बिनवडा साधे पंदरा की करन रन रेट चल रही है और रिक्वाइर रन रेट की बाज की जाए तो साधे नौ का रिक्वाइर रन रेट है और यह पे मयुः ने एक ओवर किया था अठार रण दिये और हंस ने एक ओवर किया दे रह रण दिये औरही ररेन दो गेनों के उपर दो रन के साथ और निकिल दस गेनों के उपर रट्था इस्रेंड दो चौके तीन सिक्सर और दो सो असी का स्काइग रेट अब दो और समाप्त हो चुके अब तीसरा हो लेके तयार गेंद बाच अपने बॉलिंग माके उपर अच्छा सॉर्णी स्मिट पिर से किरा इस सीदा हाथ में बहुत ही बैतरील कैच किया इस्मिट आते ही सफलता दिलवाई अपनी धिल के लिए और टेले आते ही सफवर ओवाई अरो coffee अध्य यह यहिए नवाजन बली लेवन राहूल ने बजिदेंक बली लेवन सर्वक खिलाडी ने निविदेंचे के एक फोटोग्राफी मांदे तमने इंगाइट करेचे तो शर्वक खिलाडी ने वी आई पीदायस पायशे आववा मादे वीननती थेंक यू अनिल बैए के या ये जब है नप्योंट कुर दो हो दो कि देखिए अच्छी गैंती स्पीज के गुड्लेंस पॉर्ट के उपर आपी तेदी के साथ ग्यान को किया उनसाइट के उपर के लेगा प्रयास किया था लेकिन खुद फॉराथ हुआ फिल क्या कोई रंदे को एक सदी नहीं कि देखिए बल्ले का किनारा और विके तेखिए बल्ले का किनारा और विके तेखिए नहीं कीपर का सहरा यहां से विकास ने अपना कर्थब दिखाया एक ब्यातरीन बल्ले बाची की उसके बाद एक अच्छी ग्यान बाजी हमें दिखने को मिले इस वोल में दोस अपलता हासिल की है विकास ने वो कहते ना संगस ना तकलिव फेट किया मजा जीन की जीने में तो इडिकास प्टेश, DJ कच्रा पेदीन उप्योग करवा माड़े वी नंती कच्रो गमेज याँ फेक्टवा माड़े मेनेजमेंट ना कहेछे तो प्लेस डस्ट बीन उप्योग करवा माड़े वी नंती थेंक्यू अब तीच्टरा वर यहां से विकास पडिल फामेन के अवचे अपने बॉलिंग मार्ट के उपर रिक्या विकास बल्ले बाजी के उपर और विकास गैन बाजी के उपर विकास उर्फे चका स्टाइक के उपर रिकेट कीपर थोड़े दीब खड़े हुए गरी के उपर एक खिलाडी सौट फर्मेन के उपर सौट फाइन लेक के उपर और चार खिलाडी उस प्रकार से ठाटिया सरकल के अंदर है गैन बाज और विकेट के इपर के सीवा देख खूँद बाउट लाइन के उपर स्क्रेल लेक मीड विकेट लोंग और लोंग आफ बाउट लाइन के उपर उस प्रकार से फिल लिंग सजाई कही है और आपना करेकिल ग्राओं के उपर बहुत ही बैतरीन मिकेट है ग्रीनलेस एक अच्छा ग्राओं देखिए अच्छा सॉर्डिस में इसके अपमें सीने मॉलें से सीधा गैनमाज के सर के उपर से वन बाउस माउंड लाइन के बाहत चारण के लिए क्योंके के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ चतिस रंडे अब बिल्वारा वर्सिस अक्सेश्पॉर्ड 11 के बीच में एं मुकाबला के ला जा रहा है आज के दिन का पहला मुकाबला पहले तौस जीता था राज इलेवन बिल्वारान है और बलेप अच्छी के उपर एंड़ वाइट क्या था अक्सेश्पॉर्ड को जीनोंने निजदर इट आट अवर में 87 रंड बनाए पाच विकेट के नुक्सान के बाद और 88 रं का टार्गेट डिया है जिसका पीछा करते हुए तीन अवर के बाद 36 रंड दो विकेट अब करन रन रेट मारा का और रिक्वार रन रेट साने दस का यहां से राच 11 रिक्वार फिप्टी तू रन इन थाटीन बॉल तीस गैनों के उपर बाववन रन चाहिए इस समी करन दो रोटीन के लिए है कि इस प्रकार से गैन बाजी और बल्ले बाजी की जा सकती है तीस बॉलमा बाववन रन जो यह मैच जीत वामाटे बहुत तेजी के साथ इस बीच रफ्टार के साथ की रफ्टार की अब ले बाज को और विकेर कीपर के हाथों में गैन चलेगे कोई रन नहीं कोई चाहिए नहीं एक और बिंदी गैन स्ट्राइक के उपर दिक्सन पटेल कि मयूर अपने कोदे का दुसरा पारी के और से च्वाठा बहुत ही ब्यातरिन बहुत ही ब्यातरिन दिखिए इसी वाली गैन एक दो होनी चाहिए जब अपने नजरों के सामने से गयन गुजरती है ना इसी गयनों के उपर रन बनाना मुस्किल हो जाता है उस प्रकर की जैंटी मयूर ने एक अच्छी वाप्सी करवा है सब्सक्राइब सब्सक्राइब के साथ अफ्टम के थोड़ी बाहर भी वाइट कर दिया जाएगा तो एक अपिरिक रेंट जरूर जुड़ेगा यहां से सिंगल के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ सैथीस रन दो विकेट के नुप्सान के बाद कि कि हाल के आतों से कट किया यहां खेलाडी है रिकेट के बलान के बाद तो हुआ लेकिन तब तक यहांसे बाइस मीटर की दूरी तैक कर चुके थी दोनों बले बाच एक सिंगल रन यहां से जूरेगा सिंगल के साथ 38 रन दो विकेट के नुप्सान के बाद अगले मुकाबले का टॉस हो चुका है राहूल फाइदर और बजलेंग बली 11 के बीच में तॉस सीता है बजलेंग बली 11 ने और पहले फिल्ड करने का पैसला किया और राहूल फाइदर को बले बाची के लिए इनवाइट किया है देखिए इसमीच सर पहले गुम गया था और सौट लॉमले के उपर बहुत ही ब्याचरीन कैच तारा मंडल का दर्शन जरूर करवाया लेकिन यहां विकेट के रूप में वापस आना पड़ेगा और मयूर के एकाउन में पहले सबलता अटके बाची के लिए को आतिस रून्मने स्कोर कार कंपर अतीर लिकिर के दूक्सान के बाद राच 11-20 भारा कि यहांसे राज 11-20 को करंड रन्रेट के ओपर फोकुस करना पड़ीगा है। जैसा जैसा समय जाना करन रन रेट यहाँ से अब हरका हो चुका है समय बरने का अंदरूनी किरा इस भी कोई रण ने कोई सदीने मंद Corner ने खुट जोंप फॉलो तो फिल किया तीन किराई सात्में इकते हुए एक महती अच्छा यहां पे लाला भाई क्रिकेल ग्राउंड राबना के उपर यहां विकेट का जब सबेरे सबेरे मौय ना किया गया तो एक बहुत ही बैतरीन हरी गास वाली विकेट है और 70-70 की गैन से दुनामेन को आयोजन किया गया गैन की बात की जाए तो बहुत अच्छा ट्रावल करती है गैन बाच बल्ले बाच दोनों को सपोर्ट करती है अब देखें बहुत अच्छी यान इस बीच चाह सेधी विकेट के पास काफी तेजी के साथ गुड्लेंश बाट के पर टपकाई थी अवर की समाप्ती की तो सारे 12 रन चाहिए अब बन पाएगा या नहीं बन पाएगा वो तो आने वाला समय बताएगा यहां से हर प्रेडेक्शन पहल है और टैनेस प्रिकेट की बात की जाए तो अनिसी तारे बराए खेल है कभी बाची इधर तो कभी बाची इधर अभी रोचान है परिना माना बाची है देखते जाई आगे-आगे होता है क्या उस प्रकार का एक बहतरीन कार्निवल अरिवासी प्रिमेलिक दो जाते ही सीजन पहला और हमारे आईजक की बात की जाए तो रहुल वारीफरिया जीतुबाई कांजन राकेस जुजवा विकास कशिगाम और विकास भिन्व पड़ा अकसई नवेरा संजेई वारीफरिया राको चर्वाइस संदीप वारीफरिया और दिपेस उर्थे लिपो वाकल की और से एक बहतरीन आईजन किया गया यहां अमारे क्लीक हिरोस के स्कोरर की बात की जाए तो प्यूस पटेल और यूट्यूब की बात की जाए तो क्षेनल स्केड़ आप सास्ट कर सकते हो सेरर कर सकते हो लाइक कर से और जिसके अपरेटर है मीट और कैमेरेमन की बात की जाए तो तनहीं गंडेwah से बिलोंग करते है और हमारे अमपाय सर श्यतीन पटेल सर अनिल नायक सर और समीर पठार सर और डीजे साउन निक डीजे और डीजे क्रिमिनल और हर मॉमेंट को कैप्टर किया जा रहा है यहां पे एक्षणी इट स्टूडियो ही स्टूडियो ड्वारा हीरेन और अधिपेस जो फालदर से बिलो और पचास रंट आहिए गैनवाच विकास पडेल अपने बॉले मां के उपर अधिकेश भी जॉफ्टम के उपर के लागा था डाउंड ग्राउंड के लाहें लॉंग ऑफ के पीछी के लाडी मांड लाइन के उपर सीधा त्रो गैनवाच विकास के और विकास ने पहला अब अपने कोणे का दुश्रा पारी के और से पाच वाग्यान हावा में इसमीच और कवर के उपर खिलाडी ने कोई गल्ती नहीं कि विकेट नंबर लोठा का पतन हुआ उन्तालिस के उपर राज इलेवन बिनवाड लिगेए झाल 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 बैतरीन कैच किया अब मोग पटेल ने बलेबाच के रूप में अब इद्धी मौका है दोडो की और विकास तयार अपने बॉली मा के उपर देखे बहुत अच्छी लेंथ और लाइन के साथ तप्टे को पकर के रखा हुआ है गुद्लेंज पॉट के उपर तप्टा करने का प्रयास करते हुए विकास बाड़ी के साथ गैंटकराई खुद फॉर फिल्ड किया कोई रन नहीं कोई चाती नहीं एक और अच्छी गया निया से देखे इस पीचर काव कॉनर को माउंग लाइन के उपर फोराचा लॉंगाउन को वाइट थरा किया गया था स्थीकर मस्लब फैस इसे कहते रिकिरी की बाचा में चलाइस जा बल्ला का ब्लेड ओर हैंडल होता है उसे क्रिकिर की बाचा में स्प्लाइस कहा भाजाता ए कि टो फेस्ट यहां पर विकास का कोहीं कोई तोडहें कोई हिवि reputation शकी करता हुआ cricket गाशन का प्रीजा कि यहां से अपने प्रीम के लिए उठाव खैट किल्या विकास पड़िल एक सरय पाच गयन चार सपलता साथ रन एक बहुत ही नफितुली गयन बाची अपाच बहुत ही नफितुली गयन बाची थोड़ा भाउंच मिला था सिधा विकेट की बरकेट पार्स पाच ऑवर की समक्ति हुए स्कॉर कार के उपर 40 जन्मने पांच विकेट के रुक्रान के बाद विकार स्पडेल ने दो वर किये साथ रंदिये और साथ सपलता सारे तीन की एकोनोमी अब अले बाची के उपर भी किसल बरायते यहां से अब राच 11 बिल्वारा के लिए किसी न किसी को मसीहां बनना पड़ेगा एक को जो अपना बल्ला चार्ज में रखता है वो निकालना प गया है नहीं बल्ले बाच के रूप में अलकेश को सामिल किया जा रहा है परिवतन के तौर के उपर अपने कोटे का पहला और पारी की और से था आवर करेगा रोटन की और से अब यहाथ ही नहीं है कि हर और में 16 रण चाहिए है इस और में कीटले रण बनते है उसके उपर पूरा मुकाबला चलेगा वुद्नेंड स्पॉट के उपर काफी तीजी के साथ गयन सीधी विकेट कीपर के पास यहाँ अपील जरूर की गई थी लेकिन गयन बहुत तहले चली गई उसके बाद बल्ला गुमाथ प्रेशन्स ऑप माइन हमारे एंपार सर की शरूर सराना करना चाहेंगे देखे छोड़ी गयन थी इसमें इचे पूल करने का प्रयास किया नो मैन लैंस ट्रेले की निसा में गयन तपकाई तब तक एक रन पुड़ा किया अब एक के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ पांच विकेट के नुक्सान के बाद च्छठा वर प्रगदी के ऊपर है अब अपने कोटे का पहला पारी के और से च्छठा बहुत अची गयन इस बीच है लेकिन आफस्तम के तोरी सी बाहर वाइट करा दिया जाएगा दिखिए रन आने चाहिए जहां पर सी आए जैसे भी आए रन बनने चाहिए क्योंकि लीग में इसका मुकाबला है इसमें आपको स्कोर को मजदीक ले जाना पड़ता है रन रेट के उपर बने रहने के लिए जैण वाली इस पर क्या दोगा आटके नोट थो किया गया और नाव टे रूप में यहासे एक और सबल ता मिलेगी विके नमबर चेटा का पतनुआ बहुत अच्छा फिलिंग का मोज़ा है राश वाइनलिक के उपर जिट्विके लिग हमार में अधिक लिगा पतनुआ के झाल झाल बहुत अच्यान और मलने का पपेच और विकेट के पने कोई गल्थी नहीं कि विकेट नवार साथ्वा का पतन हुआ एक और विकेट यासे और अलकेस का अच्यान पाधी कि दो सब्लता अलकेस के इस और में मिले आप अच्यान बनाये थे याद करना पड़ेगा हो समय याद करना पड़ेगा अब यहां से 46 रंच चाहिए 14 गैलों के उपर डाउन डग्राउंड के लाइस बीच जब तक फील करते हैं ऑन साइट के उपर एक रंण लेने का परियाप समय था दोना बलेबाज के पास अब सिंगल के साथ स्कोर कार में थोड़ी सी बरोतरी चरूर होगी अब केतन पडल स्ट्राइक के उपर और बाया हाथ के बलेबाज है लंबी लंबी हीट लगाने के लिए जाने जाते हैं लेकिन आज किया कर पाते अपने टीम के लिए आने वाला समय बताएगा फिल्टोस गैन और गैन को रास्ता दिखाया सायद मेरी आवार सुनी ऐसा मुझे लगा एक टोका जरूर बटो रहा चतिया वर की आगरी गैन के उपर समाप्ती हो चुकी है अब 47 रन बन चुके साथ रिकेट के रुक्षान के बाद से और ये 12 गैन के उपर 41 रन चाहिए हर अवर में 20 रन हिसाथ कितब क्या जाए तो अब 20 रन बना पाती है या नहीं वो तो आने वाला समय बताएगा यहां से हर्स ने एक अच्छी गैन बाज कि आख सबलता है जाख से अब भर से और बालो कि देखिया अच्छा चौण ही में चाहर तार्गेट किया फिछे खिलारी जब तक्सी डाक रो ग्यन बाच कर एक रन मिलेगा फ्रॉट सेलेक्शन महाथ ही नहतरील लेकिन इसमें चाहर ड्यात नहीं पाए कि अच्छा सिरी का मुझा इन आपे देखने को मिला एक सिंगल के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ अर्था लिश रेंस आडविकेट के नुक्सान के बाद ग्याना ग्यान चालिश रेंड अब इस अमिकरन दोनों टीम के लिए मैस बदल सकता है या नहीं वो तो आने वाला सम कर जाती है उसी प्रकार से सीदी लिकेट कीपर के पास है अब यहां किसी ना किसी को ग्लैन नेक्स्वेल बनना पड़ेगा कि अब दर्स गैरों के ओपर चालिस रन दर्स गैन चालिश रहन कि देखें इस बीच मिद्विकेट स्क्राइब के बीच में खेला पीछे खेलारी जब तक फील करते एक रण पूरा किया कि दूसरा रण लेना चाहते थे कितन लेकिन जाई का फोकस रही था वहां पे अब अच्छी गैन बाजी हर्स पड़ेल कि अब इस काफी लंबेकत के गैन बाज देखिया चींटी इस बीच से काफी ठीटी के साथ सीधी विकेट कीपर के पास यहां से अच्छे इस पॉर्ट इलिवन का अप टोछी अच्छी गैन ऊपाट के साथ हुआ यहां से अच्छे पॉर्ट इलिवन का अब तक अप्षिलिंग का अच्छा नजारा हमें देखने को मिली और अच्छी बलेबाची भी देखने को मिली यह राज 11 मिलवाडा ने श्टाटाप अच्छा किया था लेकिन उसके बाद मिदल अगते बलेबाच कुछ कर नहीं पाए अच्छा सौर्ट लेकिन पीछे खिला रही है एक रन मिलेगा अब सिंगल के साथ स्कोर कार के उपर पचास रन पुरे हुए उसलकम फिप्टी राज 11 मिलवाडा पचास रन पुरे हुए साथ अवर की समपते के बाद अब आने वाने शे गैनों के उपर 38 रन चाहिए यह आप हर टीम को तीन मैच केलने रहते हैं तो साहिब जितना नर्जदीक लेजा पाएंगे पॉइंट टेबल के उपर उसका मेनिफीट मिल सकता है वो चीज से ध्यान में रखनी पड़ेगी सभी टीमों को और यहांसे अक्सेश प्राट कॉम रन के उपर रोखना चाहिए कि क्योंकि उसको तप अब दा नंबर वन के उपर बने रहने के लिए अब अच्छे गैनों के उपर 38 रन और वाय हाथ के बले बाच राइट हैंड बले बाच टाइक के उपर वाइड बॉल अफ्टम के उपर काफी बाहर गयान थी समीर पठान हमारे में इंपर की बुमी का में स्क्वेल लेक के उपर जटीन पटेल अनिल नायक अच्छा सौट लावान पीछे बाउन लाइन के उपर बहुत आसाने से यहां कैश ड्रॉप किया देखिए एक रन पूरा कर चुके थे दोनों बल्ले बाच और कैश ड्रॉप हुआ तो बावन रन बने साथ रिकेट के नुक्सान के बाद अटवा वर पगदी के उपर है वालके सपने कोड़ी का दूसरा पारी की और से अटवा अच्छा सौदीश में लेकिन पीछे खेला नहीं को खेला नहीं लेकिन दोनों को बीट करके गहन गई बाउंड लाइन के बाहर अब केतन पदेल बली बाती जानते हैं कि यहां एक एक रन का इतना इंपोर्टन्स है 56 रन बन चुक्त है 56 अब किस रोनेन के और से अपने बॉलिंग आ के उपर जीतना तो कुछ चमस्कार ही जीता सकता है लेकिन जीतना नजदीक ले जाना चाहेंगे राज 11 बिनवाला रल लेने का प्रयास किया था प्रो हुआ लेकिन संपर्खवा नहीं गैन का और स्टम का उस बीच एक रन बुरा कर लिया उन सट रन्स आडविकर के रुप्शान के बाद अब इभी 29 रन चाहिए आने वाली दो गैनों के उपर अब अच्छा ही राटोड और केतन पतेल अलके सब्स आपने बॉलेन आके उपर लो गैन करारस दिया गया इसमीइट है और गैन मांग लाइन के और सटेने की रिसा में एक ररन बुरा किया अबख कह इस बीमर गैंथी कमर के उपर वाली यह से नो गैंट करार दिया गया है इंद आने वाली गैंट के उपर बोकाय मले बाज के पास सद्धे गुमा के लगाने का वह कहते है ना बरतेट खाना और में लेड़ा जुकाना उस रहर वाली गैंट आने वाली है प्रामुक चौका किसी नहीं नहीं हो का केतन पदिल ले अप्चाच तीन चौके जड़े हैं यह दिखें इसमें चौक कर दिया देप्च का लेक के उपद चे लिए के तन पदिल की जरूर सराना करना चाहेंगे मैच का रिखेल जो भी आया लेकिन आठ गैनों के उपर 22 रन जड़े जिसमें तीन चौके और एक सिकसर 255 का स्टाइक रेट एक बहुत अच्छी बल्लेबा अच्छी के साथ 21 के स्कोर के उपर पहुचाया अपने तीम को और यहां से अक्साइज स्पोर्ट ने एक मुकाबला जीत लिया है वेल्ड़न एन कॉंगने स्टूरेशन डोनों टीमों को क्योंकि आज तीन मुकाबले खेलने जिसमें से एक मुकाबला अक्साइज प्लेयर अप्डमेच विकास पडिल विकास पडिल से नहीं रहें कि आपको यह मैंदमेच के पूरसकार के लिए और मैदमेच का पूरसकार देने के लिए मैंवाइट करता हूं वियस कस्ट्रक्शन के हमारे मान्य सनमान्य विमल भाई उस पर उड़ नाम को अंजला वो दा साथ स्पॉंसर के रूप में जोड़ पूके है अजय पडेल वारी फरिया 2521 जुजुआ के डेप्यूटी सर पंच सुनिल भाई 2500 कूकू पडेल कांजन हरी 500 सैलेस भाई कांजन रंचोर 500 और निमेस भाई अंजलाउ ग्राम पंच यहतना सब्या 5,011 तो प्लीज विमल भा अब अगले मुकाबले का तॉस हो चुका है बजरंग बली 11 ने तॉस इतने के बाद फील करने का फैस्ट लाग किया दोड़ो टीम के कप्तान से निगेदन है अपने क्वेल्ट में को कॉमेंटी मॉक्स में बेजना जरूरी है दोनों टीम है राहूल फाइटर और बजरंग और यलवन और बदो और बदो प्रप्ण ने तॉस आड़ी टॉस और थे नांक। झाल दॉस आड़ी और फे नांक। झाल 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 लवन यह सराओ राहू फाइडर के ट्रेल्ग में पहुँच चुके हैं आज़िया जाएडर के ट्रेल्ग में पहुच्चुके हैं झाल झाल आज के दिन का दूसरा मुकाबला सुरू होने की तैयरी में गैनबाचर तैयार है अपने बॉलिंग मार्क के उपर और बलेबाच भी तैयार है अपने स्ट्राइक के उपर राहूल फाइटर वर्सिस स्ट्राइक बली 11 अमारे दूनों कॉलिफाई अंपार भी तैयार है यह सब पहला वर जैनिस पडेल बहुत अच्छी गैन स्ट्राइक के उपर और राहूल पडेल कॉन जीती का कॉन हारेगा वो तो आने वाला समय बताएगा फिलल देखा जाए तो पहला मुकाबला अच्छी स्पॉट 11 जीत चुकी है बहुत अच्छा कट कर दिया है इसमें प्लाइक की निजा में जारी है वाउंग लैन के और बहुत अच्छा औफिल है मगर रोकने का प्रयास किया लेकिन तब तक दो रन लेने का समय था दोनों बले बाच के पास यहां से दो रन के साथ अपना और अपने दिन का एकाउट अपन किया प्रिंच पदिल ले अप्दमार्ख पिन्स पदिल कि अच्छा के लिगा ट्राइव कर दिया कवर की निसा में इसमें उध्यारी के बीच में से एक्षाग और की निसा हम एगेन बाउनलाइन के बाच्छारन के लिए ब्लोटी वोल्स्ट्रोक पाइपेंस पादेल चोके के साथ आदे देजन रेन बंचुक है चेरन विदाउट लॉस अवो नमब पहला अच्छी गैंती इसमीच वाप्षी करवाई यहां से जैनिस अपने बॉलिंग माट के उपड़ यहां से एक अच्छी वाप्षी करवाई गुड्लेट स्पॉट के उपड़ तपक हाई थी गैन और सीदी विकेट की पर के पास कवर के उपड़ यहां से बल्ले का टॉपेश लिया और कोई गल्ती नहीं कि कवर के उपड़ खड़ खिला लिने एक अच्छा केश क्या बिल्स की पारी खतम हुई यहां से एक छोटी पारी पारी पांच गयन का सामना क्या छे रन बनाए जिसमें एक चौका सामिल और पैक झौका. झौका. कि अच्छी गैन बाची यहां पर पहले और में एक सफलता लेने काम्याब हुए जेनेस पडेल अब संदिक पडेल जेनेस के रूप में पहुंच चुके स्ट्राइक के बलेबाच है और गैन बाच तयार स्कोर कार के उपद छे रण एक विकेट के रुक्सान के बाद बहुत अच्छी गैन इस बीच यहां से सीदी विकेट कीपर के पास थोड़ा सा बाउंस मिला लेकिन कट करना चाहते थे लेकिन विकेट कीपर ने कोई गलती नहीं की पहने वर की समापती के उपद छे रण बने एक विकेट के रुक्सान के बाद राहूल स्वाइटर अब करना रेक्षी का चलता हुआ प्रोजेक्ट स्कोर अर्तालिस के आज सपास जा सकता है जब आवर में शेरन बनते है इससी अवर को क्रिकेट की बासा में टिकेट थे सवर कहां जाता है अनिल लाएक सर महीनें पर्की बुमिका में स्क्रेलेक के उपार चतीन पतेल और कौम बॉक्स में समिर पतार प्योस पदेल 3K के स्कोरर और डीजे निक और डीजे क्रिमिनल उफ़चत पदेल चैनल यूटूब की जिसके उपर लाई प्रसारण हो रहा है आप सस्क्राइब कर सकते हो सेट कर सकते हो लाइक कर सकते हो अब स्ट्राइक के उपर रहुल पहली गैन का सामना करेंगे तेहनी और में मौका नहीं इला था रहूल को स्ट्राइक के उपर ने का एक बहुत बड़ा नाम टैलिस क्रिकेट का अन्याल इस बंभेभूल को गैन बाची के उपर गैन थमाई गई है बहुत बैथर इंडिकी, इस बीच, यह कॉपी बुक्स, टैप किया था again को, बल्ले के सैंसर में गयां आई, बल्ले के मिरल के उपर गयां लगी, तब बल्ले बाच का जो कॉंसेदर से साथ वे आशवान के उपर चला जाता है, जब पहली गैन सेंसर अब था बडल होती है सब्सक्राइब करते हैं तो सब्सक्राइब की और से एक हजार एक मिलेगा लेगिन इसे ओर में दूसरा ओर जारी है पावब लेका या इस ओर में एक हजार कमाना है तो तेन शिक्सर लगाना पड़ेगा ग्यान बाच मिवई और बायात के मली बाच संदीप देखे ग्यान इच पूल करने का प्रास क्या लेकिन पीछे के लाड़ी जीनोंने कोई गलती नहीं जीए सौद में विकेट के ऊपर खेलारी को थटीए सरकल के इसके ऊपर खड़ा क्या था जीन हो रहे है एक अच्छा कैस क्या और विकेट नबर दूसरा यहां से संदीप पढ़िल झाल करना झाल करने को तो बहुत तेजी के साथ इस बीच हल्की आचों से टैप करने का प्रयास के लेकिन अगेन ने फैस्ट ला कर लिया विकेट कीपर के हाथों में जाने का एक और डॉट गैन मुल एक अच्छी नफी तुनी गैन बच्छी करता हुआ यहां से बहुत अच्छी एक और लफिटोली बहुत अच्छी गैन सीधी विकेट कीपर के बास अभी भी साथ के उपर रुका हुआ स्कोर अगर पाउपले की बात की जाए जिसमें फ्रिलिंग डिस्टिक्शन रहता है उसका फाइदा अब तक नहीं उठा पाए अराउल फाइडर के क्योंकि दो विकेट चले गए देखें मीड़ान फटीया सरकल के अंदर बहुत अच्छा फिल्ड किया अभुन लेने की चीश्टा को खाड़िस्क्या एक और बिल्ड इगें यहां से लॉंगान को बाउंड लाइन के उपतेनद किया था मिड़ी को बाउंड लाइन के उप अगर इस विस्तर की बात की जाए तो एक बहुत अच्छा फ्लैंट ग्रीनलस अच्छी विकेट अच्छा एक्मस्पेयर वाला कोई क्रिकेट डाउन है तो लाल्बाई क्रिकेट ब्राउन राबण इसके ऑनर की बात की जाए तो कमल भाई अच्छी विकेट के उपर 500 रुपया है गैन बाच को सब्सक्राइब क्यों से डाउन डग्राउंड के लाइस बीच यहां से दोस्ते के ने प्रैस के विकेट के अपर प्रो हुआ लेकिन गैन वहा तक पॉट नहीं पाए लेकिन राउन पहुच चुके है अब इसी गैन के उपर प्राइस था अब अब अबली गैन के उपर प्राइस मिलेगा नहीं भाई अब राहुल को यहां च्वापदारी के साथ खरा रहना पड़ेगा रुक के खिरना पड़ेगा क्योंकि दो विकेट चले गए है लेकि पूल करना चाहते दें इस बीच असको एलेक माउंड लाइन के उपर लेकिन दोरों खिलाडी तु तु मैंने और होना चाहिए यहां पर लेकिन कॉल साही नहीं था है और तो खिलाडी के बीच में एक राहुल जैसे खिलाडी को जीवत दन नहींना मतलब अब जानते हो कि उसका रिजल्ड क्या हो सकता है दो डिगीट में स्कोर पहुँच चुका दस रख दो विकेट के रुक्सान के बाद रिटा बल्ला चलाया अब सीधी उंगले से घी नहीं नहीं कर रहा इसमेचे तीरी उंगली करनी चाहिए लेकिन इस बार भी फेल हो गया अच्छा नचाकद निखाई हलके आतों से टेप किया और गयान थर्मेंग की रिशा में बाउंड लाइन के बाहर बहुत ही बैतरीन एक चौका मिला थर्मेंग की रिशा में चौके के साथ चौदा रन वन्शू के स्कोर कार के उपड़ पर जाए नचाकद दिखाना चाहते थे साथ को यह नहीं होने कोई गलती नहीं की इस में खवीके नबद तीस्तों का पतन वा अतुला हो शाइट तरीक बैचरीन गैन बाची यह नज्याकर दिखाना चाहते थे संजय पदेल लेकिन ज्यादा कुछ करने पाई एक चौका जरूर बटोरा लेकिन उसके बाद यहां से सभलता मेली त्वादा के उपलगने माला तिस रजट का डीजेए है कंस कि शोड़ारन बने स्कोर कार्केव पर तीन रिकेट के नुक्सान के बाद अवर की बाद की जाए तो श्रीलाल अवर नबर तीसरा प्रगती के उपर है कि बहुत तेजी के साथ इस पिछ लेकिन फोड़ी सी बहार गयन वाइट करा दिया जाएगा तो एक तरिक रहन चरुप जुरेगा यह से सिंगल के साथ स्कोर कारके उपर पंद्रा रन बने अच्छी के न्सीदी विकेर कीपर की पास अवर की समप्ती की गोष्णा की गई हमारे अंपायर महदाई द्वारा तीन अवर की समप्ती की बाद पंद्रा रन बने तीन विकेर की रुक्षान के बाद राहूल फाइटर थो पंद्रा रन बने रन न इस वर में अगर राहूल है रिक शिक्सर लगाएंगे तो एक हजार एक रूपया सरण भाइक योर से मिलेगा इस वर में अगर है डिक शिक्सर लगाने है तीन ग्यानों के उपर तीन बैक टूबैक तीन ग्यानों के उपर एक शिक्सर आचुका है अब आने वाली दो गैनों के उपर तीन ग्यानों के जानते हैं अपने विकेट का वाट उस गैंदी लेकिन ब्राइव किया कवर की रिसा में ठटी है सर्कल के अंदर जब तक फिल करते प्रो करते कोई रन ने को चाती नहीं एक डॉट गैन पुल्टा बल्ला चलाया यहां तील की गई लेकिन बल्ले का और गैन का संपर्क हुआ नहीं था सोच्छल इस्टन रखा गया था इसमीच गैन और बल्ले के बीच में पर्लिकेट कीपन अच्छा गेदर किया है बिंदी गैन डॉट गैन कोई रनन नहीं को चाती नहीं कि यह से सिंगल द्रेंड मिलेगा अलंग दगाउंड के लागया था लॉंग आफ माउंट लाइन के उपर सीधा रोसा ठीक एक अच्छा सोल्डर वारा खिलाड़ी ऐसा ठ्रोग कर सकता है वही काम किया कर दो कर दो बैठाट शॉट के लिगा प्रेस क्या था लेकिन प्रिकेट कीपन लेगान को गिदर किया अबराइग बहुत अची गैने स्मीच से पैरो के उपड़ तक राई वह रन्ने को अच्छी नहीं लगसी तो नहीं आवर की समक्ति हुए चार आवर की समक्ति हुए बाइश लन मने तेन विकेट के रुप्सान के बाद झाल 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 कि अच्छी ग्यांति इसमें अच्छी को गहनबाची के उपर सामिल किया है अच्छी अपने कोटे का पहला पारी की और से पाच्छा वह लेका है अच्छी परीवतन के अरॉल के उपर नए गेंबाच को सामिल किया जा रहा है अब राहूल अभी भी विकेक्ट के उपर मौजूद है एक सिक्षल लगा चुका है 122 का स्ट्राइग है राहूल का दिखिए इसमीच सामने लेकिन पीछे किरानी लोंग आफ के उपर सीधी हाथ में इसमीच हाइट का तो शिक्षल लेकिन लंबाई कम पड़ी और राहूल की लिकेटिया से दस गेलों के उपर ग्यारा रन बन है राहूल ने और सफलता अजय पडेल के नाम अजय अच्छी झाल कि बरोसी के उपर फरे उतरते हुए ग्यान बाच अजय पडेल कि अच्छा सौर्डिस में संपर्क हुआ है कि अधिन मीड़ी के उपर से छेटेंड के लिए मिड़ी के बांड लांड लांक पर था लोग ऑन पांड लांड लांक याइंग के उपर अब नेहर ने स्पाथ अपना है काउंट बार्ड़ पन किया है अपने होने का मुजूद पर स्क्राइब और अच्छा सिक्सर फुल्टोस गया इस में इस स्क्राइब को टार्गेट किया लेकिन बल्ला बहुत पहले गुम गया उसके बाद गैन तक रहे थी कि प्रोड़ी सी इंजरी आई है इस टूनमेंट के हमारे अलजर की बात कीचा है तो रहुल वारी फरिया जीतू कांच झाल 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 यह सर अखिलाडी वापा स्ट्राइक के अपर नेहल और गैन बाची के अपर अजय पडेल फिलिंग का मौईना करते होई थर्टिया सरकल के अंदर चार खिलाडी दी बाउंड लाइन के अपर पांच खिलाडी स्ट्राइक के अपर गैन के साथ सही तरीके से मगर सिंगल रन जरूर मिलेगा अब सिंगल के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ 29 रन चार विकेट के अपर नुक्सान के बाद और नबर पांच वा प्रगती के अपर है या एक और टार्गेट करना पड़ेगा एक और को बला करना पड़ेगा एक संवन जर्ण स्कोर के उपर लेके जाना है तो क्योंकि अब तक वह नबर पांच वा और उन्तीस रन है प्रगत के अपर लेकेट कीपर के उपर से गयन गई लेकिन पीछे खिलाड़ी जब तक फीर करके थो किया जाए विकेट कीपर एंड के उपर लेक्वाई के रूप में एक रन काउंट किया जाएगा तो एक अतिरिक रन के साथ पांच ओवर की समप्तिक बाद तीस रन चार की बात की जाए तो रहूल और बजरेंग बले इनेवन के ओनर की बात की जाए तो दीपेस वाकल तॉट शीता था बजरेंग बली ना और तोले फील करने का फैसला किया था और बले बाची के उपर इन्वाइट किया था पांच ओवर थेस रान अडिवासी प्रिमेर लिग दो जाते सीजन पहला लालाभाई क्रिकेट ग्राउन राबला केपर अगशे लामू नामू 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 सर क्षब्स बागैस्ट में नाम है अब यहां से केविन के और से अगर बल्ले बाच दीविस तीर सिक्सर लगा दे तो हजार रुपिया लो गेन कर दिया जाएगा यहां पर तो हो आधिके रिणाउट के लिए तो क्या लेकिन यहां से एक रन और मिलेगा अब नो गेन कर दिया गया तो एक अतिरिक रन मतलब दो रन काउट के जाएंगे एक नो का और एक भाग के पुरा क्या अब निकुंच गेनबाची के उपडर आने वाली गेन के उपड़ी ही थे मौका है बलेबाच के पास देखिए नो गेन जब रहती है तो बलेबाच के पास फॉम में आने का मौका रहता है लेकिन इस बीच डॉट गेनड मतलब निकुंच का परड़ा बारी रहा ऐसा कहो तो चलेगा बढ़ तीस रहने स्कोर कारकियों पर चाल विकेट के बाद दिखिए चोदी गेन समझा पड़ा उसके बाद जड़ा और गेन चली गए बैटर्स कर लेकियों पर सिक्सर के लिए यूस ना आई मैक्सिमम सिक्सर और चेके साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ अर्थी स्रें लोस अब पर गेंगे 6th ओर इंप्रोग्र्स रहोल फाइटर बचे बढ़ देके गार लोग कर दिया स्काई जिसे कहते हैं उस लकार का साथ और वहां से गेंड बाउंग लाइन के बाहर चार रन के लिए मतलब अब दो यहां पर दो अगर बीमर गयन आती है और में उस गेंड बाच को इस अवर के लिए यहां से रिप्लेस किया जाता है तो प्रिजर्स अब माइन मनना पड़ेगा अब डिजे वाले बाबू अपका समझें कर दो कि पहुद आशी एन्यस मेचे लेंद को आगे किया था बैकलिप के साथ बल्ला जुरू चला लोगवन की निसा में लेकिन संपर्क हुआ नहीं और गयान सीदी विकेट कीपर के पास संपर्क करना पड़ेगा रावल फाइटर के बल्ले बाच को नहल की बात की जाए या दिवियस की बात की जाए बल्ला चलाना पड़ेगा देखिए इसे कहते है प्रेसंट आप माइंड एक बहुत ही बहुत ही बहतरीन चला की भरा स्वाट के लागया फूल्टोस ग्यान थी हलके आतों से मोड़ दिया स्कल्ले की निसा में एक रन पुरा किया रस्त मक्सोट इसा कहू तो चले गया वैसा स्वाट हमें देखने को म खुद फॉल्टों में फिल्ड किया रन नहीं मिलेगा या से कोई रन नहीं बिंदी गयंड स्कॉर कार्ट के उपर देखिए चावल इस रन चार विकेट पांचा सर्या पांच गयंड मतलब चार चार तीन बार और पांच पांच डो बार ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है की गई तो च्छी अवर की समापती चावालिस रंच आविकेट के नुक्तान के बाद राहूल फाइटर करन रंडेट साथ का और प्रजेक्ट इसकोर 59 तक जा सकता है एक अच्छी अवर हमें दो गयंड बाच निकुल पडेल और परिमल ने खतम की जिसमें तेड़ा रन आए हमारे स्पांसर ने अच्छा साथ अफसार कर दिया है निर्मल बाई पंजिलाओ के ग्राम पंचेट के सब्ये 5,011 रूपिया दिया सहिलेस बाई कांजार रंचोर 500 रूपिया कुकू पतेल कांजार हरी 500 जुजवा के डेप्रिटी सर्पन सुनिल बाई सब्सक्राइब करेंगे यहां से जिन्होंने साथ और सहकर दिया को शाकर करने के लिए सब्सक्राइब करने का प्रयास क्या था लेकिन रिकेटीबर के पास गेंच चली गई रन नहीं मिलेगा यहां से बिल्दी गया आएगी कि अपनी टीम के पर्फोमेंस से क्योंकि अच्छी गैनबादी हो रही है देखे एक और अच्छी गैन यहां से बल्ले बाच को बीट करती हुई चारों खाने चीत करती हुई जब कोई चल रहा था तब तो सोश्यल डिस्टन था लेकिन यहां देखा जाए तो अब तक बज कि अच्छी गैने चारों अच्छी गैने चारों तो यहां से नाउट के रूप में एक और विकेट का पतन हुआ पीर से दामन चूता एक अच्छी मले बाच को श्क्राइक डिने की चेष्टा में यहां से आउट होके जाना बढ़ेगा दिवियर स्कोर दिजेए खॉप्षपर, यहां से धुएब बाच ऑग मुथमने चारों जा सक्क्षाब ग흙 अच्छी और विल्म pä गपड़ेगा से दामने वाच्छी गारों पीम घच्टारों झाल में आवालिए सब्सक्राइब करते विकेट की पर एक रन पूरा किया अब सिंगल के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ चैनल पांच विकेट के रुक्सान के अब शीके आसपास पहले वर सी करन रंडिट चलता हुआ फुल्टो स्केनिस बीच या लॉवन बाउग लाइन के उपर वन बाउस तू बाउस अच्छा फिलिंग और सीधा खो ग्यांबाच के और एक रन अब एक के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ फूर्टी सेवन लॉफ् इन प्रोग्रेस बल्ले का गयन का सही संपर्ख हुआ नहीं बल्ले के बॉटम में गयन लगी और जब तक्षील करते एक रन मिला और एक के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ तलिस तरन पांच विकेक के नुक्षान के बाद साथ अवर की समापती हो चुकी है और तलिस रन ब स्कोर 55 के आसपास जा सकता है एक पोड़ा सा लो स्कोरिंग मैच सबेड़े सबेड़े जब मैच की सुर्वात होई विकेड थोड़ा सा घीला था अब जैसे जैसे गर्मी बनेगी सूरच सर के उपर आएगा विकेड राई होता जाएगा फ्लैंट होगा या लाई हो वैसे तो एस 70-70 की गैन से इस टूनामेन को आईजन किया गया अब एगेन बड़े-बड़े मुकाबले में इस्तमाल की जाती है तो यहां आदिवाची प्रमीलिक दो अचा 23 में इस्तमाल की जा रही है तो हमारे आईजन की जरू सरना करना चाहेंगे एक अच्छी गैन के स फोल्टो स्कान बेट मदून दमदार फटकार सेंडू टावल करतो थाव को नरेजन सट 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 कार ब्योटिफुल सोग भाई नहल अब यहां से पिछली गैन के उपर नहल ने बल्ला चलाया अच्छा सौट वहल बहुत ही वहतरीन जॉबदारी के साथ एक अच्छी पारी को रोड़ेक्टर तो उससे का प्रयास करना चाहते थे लिकिन असाठीक प्रोसीदा इस यह से रनाउट के रुपे भी के जाएगा नहल अब तक एक अच्छी बल्ले पाची देखने को मिली है नहल ने टोटल अपना नीजी स्कोर की बाद की जाए तो 28 तरन बना लिये है और 14 गैन का सामना किया जिसमें तीन सिक्सर और एक चौका सामिल है और 200 का स्ट्राइक यह थे जाए अच्छा नहीं का सब्सक्राइब है जाए तो नहीं है सब्सक्राइब जाए तो अच्छा साट तो फंद रोके तो हम आधी है आंधी रोके तो हम आग है और आग रोके तो हम सेलाब है उस फ्रकार से आगास करता हुआ नेहल यहां से एक बैतरीन बलेबाजी और सिक्सर 34 के लिए स्कोर के उपर पहुँच चुका चाल सिक्सर के साथ राहूल फाइटर के लिए मसीहां बन के आया है इस भी तोपेट लिया मीडों स्काटिया सरकल के अंदर और बहुत अच्छा कैच यस नेहल की पारी खतम हुई नेहल ने एक जोब तारी के साथ 34 स्रेंग बनाए 17 गयन का सामना खिया जिसमें 4 चोके एक चाल सिक्सर एक चोका और सवादोशो का स्ट्राइक रिट के साथ अच जादोशो ।।।।।।। देखे संपर्खुआ इसमेचर ग्यान के नीचे खेलाडी लॉंग आफ के सीदे ग्यान बाद के पीछे गे स्ट्रेट खेला था सौट और अच्छा केच और एक सफलता यहां से परिमल के नाम कि अच्छा को अच्छा कोटे एक समय तुछा कोटे नाम उड़ार को अच्छा की अच्छा और अच्छा कारके उपर अब अफ्वा अवर प्रगदी के उपर है वाइड वाल एक अतिरिक रेन जरो जोड़ेगा एक अतिरिक के साथ स्कोर आगे बरता हुआ मासाट रेन 62 लाश अप दे 8 रिकेट 8 ओर इन प्रोग्रेस रोन एंट यूर से यहां से लिपेस जीतने के लिए जीतने के लिए अब देखा जाए तो आपकी अउसर से डन बनाएंगे तो मैच जीतने का मौका है बजरंग बली 11 के पास अब राहूल फाइटर के गैन बाज को एक लोज स्कोरिंग मैच होने जा रहा है या से अथिर फाइट देने पड़ेगे मैच जीतने के लिए झाल झाल कि अथिर खरनाएंगे के गैशन के लिए झाल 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 प्रस्थान करेंगे अपने डगाउट के और से क्योंकि फिलिंग टीम और हमारे क्वालिफाइए एंपार पहुच चुक है और 12 पंट प्लीस राउन साइटर यहां पर बहुत सारे स्पॉंसर ने सपोर्ट किया है निर्मल भाई अंजलाओ से बिलोंग करते हैं ग्राम पंचैट के सब्याइट पाच दियार ग्यारा रूपिया हमें स्पॉंसर से बिला है सैलस भाई रंचोण R. 500 प्लीस रूपिया अएसा बहुत सारे स्पांसोरों ने हमें सपोर्ट किया है इस टूनामेन को साकर करने के लिए तो हमरे स्पांसोरों का हम बार-बार अबार जैक करेंगे जरारम बापा डेक रोशन बिल्वाडा, दीजे क्रिमिनल, जोती सुधा जेल, ओमसाइ ट्रेडरस, चोकोस्किक साउंड, HDH, IR फोटोग्राफी, अकसे स्पोर्ट, डीजे निक, नेवुल बाई, राहुल बाई, दिपेस बाई, नवेरा, फलद्रा, हिरेन बाई, दिपेस बा देखा जाए, तो एक तो फिप्टी स्नेवल पडेल ले लगाई थी, छेटी स्केनो के पर चौरा सी रन बनाये थे, इसमें दस सिक्सर, चार चोके सामिल थे, और बॉलिंग स्पल की बाद की जाए, तो निखिल ने दो ओर में तेरा रन देके पांच विके की मतलब पैला फ दो नोग बड़ा इसमाल स्कोरल तयार है सर मेज को सुरू किया जाए, तो जर्वाली गैन कने का प्रयास क्या था, इस बीच से लोंगोन को तार्गेट किया है, टीछे खिलाडी, रन नहीं बनेगा यहां से, प्रसे नकारा गया कि रन नहीं आएगा, तो डॉट गैन से सु तो अंजाम अच्छा, वो कहते ना, अवर की तहली गैन, अवर की आखरी गैन, तुनामेंट की तहली ओवर, और आखरी ओवर बहुत नहीं एक रहती है, तो अच्छी गैन, इसमीच है, रफ्टार के साथ सीधी, एक एक कीपर के पास, मयूर, एक अच्छी गैन पाज की क्रिकेट का जो स्थर है, इतना उठ गया, देखिए, एक एक की जूते खली, एक बार देखिए, जूते की ऊपर खिलानी के नजर डाली है, जमाना कहां से कहा आ गया, और कॉस्ट्यूम डेक के कलर कॉम्बिनेशन देखिए, बहाती बहतरीन टीसेट बनाया गया है, करने की कौसिस कर रहा हूँ, एक छे फ्लैग लगे है, बाउंग लाइन के उपर, अब आगे आने के बाद, हाफ कॉली के उपर लिया, और स्लाइस कर दिया, गें चलिए, बाउंग लाइन के बाद, चारन के लिए, चोटे के साथ स्कोर आगे बरता हुआ, पांच दिन और एक समय हुआ करता था, जमाने की बात करो दो अचार तीन और चार की बात मुझे यादे, लोग गप पैंट और सट पैंट के क्रिकेट खिलते थे, आज जमाना आगया तीसत का, और ये तीसत की इतनी बोल बाला है, अगर साधी में जाओगा सेर्दी, अगर आपको अगर के बीच में जब तक फ्रो किया जाए, एक रन पुड़ा किया, और इस अभी चीजों का अगर स्रेय अगर देना चाहें, तो हमारे आयोजग को जरू दूँगा, जिन्होंने एक बीड़ा उठाया कि इस प्रकार का एक तुनामेंड करना है, आदिवासी प्रिमिय लि कि आज जो विकेट है ना, वो विकेट का कमाल है, यहाँ अगर आप सांट पैसे टरन बना लिए तो मैच जीतने का चांसिस बढ़ जाता है, और जहां तक मेरा तजूर्बे की बात करो तो सिंगल डबल के उपर फोकस करना पड़ता है, उच प्रकार का विकेट है पचीस रन के उपर बनाएंगे तो विमल भाई जूचवा पाथरी की और से आपको एक सो एक रूपिया दिया जाएगा, और जब मैं विकेट की बात कर रहा था तो हमारे जो अब फिलाल महीन एंपार की बूमिका में जो जा रहे है समीर पठान, समीर पठान की बात की लेकिन का अब जाएगा, लेकिन काफी बार खेलते हुए भी उसके सामने मुझे कोमेंटरी करने का मौका मिला है, क्योंकि एक बहुत ही अच्छे बायाहात के बलेबाज और गयन बाज है, समीर पठान, लायका बेंद लेक के ऊपर जतिन पटिल हमारे साथ कॉमेंटरी बॉ अबरेनिंग के साथ और डीजे निक और डीजे क्रिमिनल, जिसके जरिए मैं कोमेंटेटर अफ्राच चोहान, मेरी आवाज आप तक पहुंचा रहा हो, हम गयन बाच अत्यार, एक अवर की समापती साथ रन विडाउट लॉस राहूल फाइटर, टॉपेज लिया, देखिए यह जो है विकेट का कमाल है, अगर फ्लैट विकेट रहता तो यह मीड विकेट के ऊपर राहूल बाहर देखती है इसी गैन को, लेकिन टॉपेज लिया, सौट ठर्मेन के ऊपर सिल्ड किया, कोई रन नहीं, कोच सती नहीं, डॉट गैन, साथ रन है स्कोर कार के ऊपर पाव स्टोक भाई राहूल, चौका मोटोरा, और अच्छा सोट केला और चौका मोटोरा, बहुत ब्याचार इन देखती है, दोड़ा पंचो के ऊपर खने होने के बाद, इसमें चक्ट कर दिया है, सुपर कवर के निच्छा में, दोनों चौके देखने लाइक, ट्रिकेट ये सौट थे, पंद्रा राम बंचु को स्कोर कार के ऊपर, चोदिगान और पूल और पावरफूल, पीशे केला दी जम किया लेकिन उसके उपर से गयंचे लेकिन, आना और पावरफूल, पीशे के ऊपर पावरफूल, एकीशे के उसके लेकिन, बहुत ही अच्छी गैंती इस बीच रसी थी विकेट कीपर के पास चली गई थी जब पाउप लेकी बात की जाए तो साथ खेला जटिया सरकल के अंदर रहते गैंद बाज विकेट कीपर के सीवा और तो खेला इदी बाउंड लाइन के उपड़ एक लॉंगान के उपड़ है अंगर अगर पच्छी स्रण बनाएंगे तब भी मल बाई के और से एक सो एक रुपिया जुजवा पाक्री विमल बाई आपका अभार यामने खिलारियो की जो आप होसला अभजाई कर रहे हुआ उपका बहुत बहुत आबार आज किसी को सपोर्ट करना मतलब किसी के लिए कुछ अपने आपने एक महानता है तो विबल भाई का हम अभार जरूर व्यक्त करेंगे अब 22 स्कॉर कार के उपर और गेंट बाची के उपर हर्स अब कहा तक जाएगा वो तो आने वाला समय बताएगा अब यहां से फिलिंग रिस्क्षन खोलेगा थर्टिया सरकल के अंदर चार खेलारी डिबाउंग लाइन के उपर पाच खेलारी गेंट बाच और विकेट कीपर के सिवा कि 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 अब यहां से स्ट्राइक के उपर राहूल सोला के नहीं स्कोर के उपर आठ ग्यान का सामना दो सो का स्ट्राइक रिट दो चौका एक सिक्सर तो पिलिंग रिस्क्षन खुल चुका है पावापले खतम हो चुका है अब गैनबाच अपने बॉलिंग मार्ट के उपर दूर वाले छोड़ से मयूर बहुत अच्छा बैकपूट पर गए हाल के आतों से गली की दिशा दिखाई और एक रेंड चुरा लिया एक अच्छी के उपर सिंगल रेंड चुराना एक अपने आप में अच्छे खिलानी की दिशा रिए स्कोर कार के उपर 24 रेंड विडाउट लॉस राहूल फाइटर अच्छी यानिस बीचर सेथी विकेट कीपर के पास देखे इसमीच आगे आने के बाद आफ कॉली के अपल लिया और वाइड लॉंग ऑफ के उपर से गयन चलिके बाउंड लाइन के बाउंड चार रन देखे जब रन नहीं बनते हैं तो आगे आके गैनबाज की जो पेस रहती है गैनबाज का जो तप्पा रहता है उसको बीद करने का प्रयास करते हुए बलेबाद ने प्रिंस ने आगे आने की बाद चौका बतो रहा कॉंफिदेंस यहां पर ज़रूर मीला होगा क्यानबाज वापस तरियर मैं अपने कोटे का दूसरा पारी की वह से थीचला फिल्लिंग में तब्दिल होगी देखिए जैसे ही चौका गया फिल्डर को वहां एक्स्ट्रा कवर शिपर कवर के बीच में त्यानाज करते हुए कप्तान अब एक रन वाइट करा दिया जाएगा तो एक अतिनिक रन जरू जुड़ेगा जहां से भी आए जैसे रन आने चाहिए क्योंकि रन ही फन है जैसे जल ही जीवन है उसी प्रकार से रन ही फन है अब एक रन वाइट के रूप में जूड़ा और स्कोर कार के उपर 29 रन तीस लाइट के उपर एक चिए एंदी इस भीचा अच्छा फिल्डर अच्छा गैनबाच अच्छा बलिबाच की रूप में विकास है लोगउन के उपर अब राहुल अगर हैड्रिक सिक्षर लगाएगा तो नेर्बल बाई की और से एक हजार एक तीन गैरों के उपर तेन सिक्षर विमल भाई की और से हर सिक्षर के उपर 101 और 25 प्लस रन बढ़ाएगे तो विमल भाई जूजुआ की और से राहुल के लिए 101 रुपया है सत्रा के निजी स्कोर के उपर राहुल बलेबाची कर रहा है अब मयू त्यार अपदे बॉलीम आके उपर देखे सनमान दिया सनमान दिया इसे कहते है क्रिकेट इसे कहते है नजाकत भाई भी बैतरीन एक अच्छी खिलारी की निसानी वही रहती है इसलिए तो राहुल को अगर दोरिया पडिल समाज की बात की जाए अगर 11 की स्कॉर्ड आंतर समाज के लिए बनती है उसमें बहुत दफा राहुल को सामिल किया जाता है वो राहुल इसमीच ग्राउन के उपर मौजू थे बहुत सारी ऐसी इनिंग है राहुल की जिसके बारे मौजू को भी सामिल किया जाता है वैसे मौजू की बात की जाए तो एक नजर राहुल के लिखा जोखा के उपर ज़रू डालेंगे राहुल ने अब तक 30 प्लस 7 बार रन बनाए दो हपसे चुरी बनाया हुआ हुआ है उस प्रकार से बहुत ही अच्छा परफर्मस सर टैनिस क्रिकेट की कारकीडी में आज यह कहां तक कैसे खेलेंगे वो तो आने वाला समय बताएगा 31 तरन तीन अवर की समाप्ति के बाद वीडा उट्लस एक अच्छी पांटनर्शिप अट्प्रा गैनों के पर 31 प्रिंस पटेल और राहुल यह सर विकास गैनबाजी के उपड़ पिछले मैच के हीरो जिसमें विकास ने 21 रन बनाये थे और चांस अपलता हासिल की थी का और खेस्ट के लीए के उपर उपर एक रन पूरा किया दोने बने बाद ये बहुत अच्छे रनिंग बिट्वीन के साथ सिंगल रन पूरा किया अब विकास गैन बाशी के उपड़ अब विकास के नाम अब विकास के नाम अब एक हो चुका है अब है डिक सेकंड है डिक होगा या नहीं वो तो आने वाला समय बताएगा राज पटिल नेवलिबाच के रूप में अच्छी गयां थी इस बीच यह से एक सिंगल दन मिलेगा सिंगल के साथ स्ट्राइक रोडेट किया अब राहूल स्ट्राइक के उपड़ अगर राहूल है ड्रेक सिक्सर लगाएगा तो निर्मल भाई की और से पाट एक हजार रूपया दिया जाएगा सिंगल सिक्सर के उपड्र वीवल भाई जुजवा के और से सौ रूपया और पाच्ची सु प्लस रन बनाएगे तौझी सौ रूपया वीवल भाई जुश्वा देखे इसमें इस गेप में बहुत ही अच्छा सौट जिस प्रेकार से ऐसी गेप में वीरत को हुली सौट लगाया करता है उसी जगा के उपर राहूल ने चौका बढ़ रहा और चौके के साथ स्कोर कार के उपर यहां से जरूर बढ़ रही होगी अबस्कूर में ड्लोन पश्क्रीच संद्नेश एफ़ला रहूल ने चौकार बटोरा ौर इंसमें से रहुलगालर भी यह राहुला प्रेकार ने चौका बढ़ रहुला से जरूरा यह खर आजस्या बढ़ ठीज के उपर पहुच चुके है तो विबल बाई जूजवा यहां पे राहूल ने 25 प्लस रंग बना लिये हैं तो आपके और से 100 रुप्य का एक नगज पुरसकार एक सन्मान किया जाएगा अब राहूल है स्टाई के उपर कप्तारी पारी के साथ स्कोर को आगे बढ़ते हुए ग क्यापी, स्काई, तुर्यको मारी हादा वाला बाटी बाता रिन एका लिग ये लगले क्यो पार्सिक सर अब रुक सको तो रुक लोई सागा पिन्ट मा कशरों आख्वामाटे निवेदन तमेक अख़से जमों नास्तों कर आफिवस्टा नस्तों आफिज जितार वाले का साथ गाफिवर नार्टा अजय है तो तवारे दीस जे भी होई तो प्लीस दस्क बीनमा नाखो माटे मिननती थेंक यू शुष्टा भ्यान ने आपरे सपोर्ट करीशू अने लालभाई क्रिकेट ग्राउन्न कमल भाई ने पर आपरे सपोर्ट करीशू अने खास करीने आजे विकेट छे एना पीच किरिडर अक अपने सपोर्ट करीशू तो छष्टा अभ्यान ने द्यानमा राके कच्छरो दस्बीनमा नाकेशू खुब-खुब अबाद थेंक्यू तो यहां पर पिछली वाला सौट देखने लायक था राहूल का और ऐसे मॉमेंट यूटूब चैनल को एक बाद सब्सक्राइब कीजिए जाके देखिए वचसल पदेल के उपर क्योंकि हमारे जो कैमेरा में ने तनाई बहतरीन कैप्चरिंग करते हुए मॉमेंट को देखने लायक न जा राथा किछलों वाला सौट जी चाल टीम छे बरिक टीम ना कप्थान ओनर ने निवेदन छे के तमारा खेरारियों मादे मैनेजमेंटे नास्टों मंगावलो छे तो प्लिंस मैनेजमेंट ना कॉंटेक्ट करी लई जेवा मादे विननती अक्सरी स्पोर्ट ग्राउन उपर छे कोई डगाउट मा होई तो प्लिस लई जेवा मादे विननती राहूल फाइटर पर अन्ना खेलारियों ने निवेदन छे बजिनंग बली 11 औने राज 11 बिनवाला तो फिल से एक बार चारों तीम के खेलारी से निवेदन है कि आप लोगों के लिए मैनेजमेंट ने कुछ जलपान की व्यवस्ता की है तो प्लिस आईए और कलेट कीजिए मैनेजमेंट के पास आपका जो भी फूर्ट टेकेट है और रखास करके सभी दिमों की और से मैं फिल से एक बार हमारे मैनेजमेंट का आपर रेक करता हूँ आपने सभी फैसलिदी उपलप्त करवाई है हमारे खिलाडियों के लिए उसके लिए आपका बहुत-बहुत आपर वेल आयो जन बहुत ही बहतरीन अब स्कोर कार के उपर 47 दो विकेट के नुक्सान के बाद राहूल फाइडर अब नेहल नेबलेबाज की रूप में प्रस्थान कर चुका है ग्राउन के उपर और प्रारम करने के लिए गए राहूल अभी भी विकेट के उपर मौजूद है उसके नीजी स्कोर की बात की ज अच्छी गैंथी इस पीचर सामने के लाहें लौर के उपर से और गैंच लिगए बाउन लाइन के बाहर दमदार शिक्सर अनेहल के बलेचे कि अच्छी अच्छी तरह से यहां पर हमारे और जन्कमीटी की ज़रुद सराना करना चाहेंगे सबी फैसिलीटी उपलब्ट करवाई है कास करके देखा जाए तो यहां पर जो फूर्ट पेकेट हमारे खिलारी लोगों के लिए जो चलपान की विवस्ता की है तो पहले दिन राकेश उर्फे कांता ने नास्ता की फैसिलीटी उपलब्ट करवाई थी उसके बाद सैकंड ले सब्सक्राइब करेंगे का बहुत आके मनें बहुत प्रगधी करें सिस्पग और प्रातना हमारे भगवान से कि आप इसी प्रकेर से साथ हो Water Temple कीजेए और क्रीकेट को प्रैम कीजिए आप बहुत आगे बढ़ेंगे तांक्यू आपका बहुत बहुत आपर तो ले getting chicken सुपन पीछे सामने खिला है और अच्छा कैच यह सर यहां से विकेट मिला और 55 के उपर लगने वाला एक और जटका करें जो तीम के कप्तान है कप्तानों वाली पंद्रा गेनों के उपर तेती स्रेंड बनाए जिसमें चार चौके दो सिक्सर 220 का स्ट्राइकरेट और 30 मिनिट तर विकेट के उपर रूके रहे अगर इस गर्मी की बात की जाए टेंपरेचर की बात की जाए उसमें इतना प्रस्थान किया है अब संदीप कहा तक अपने पारी को और अपने टीम के स्कूर को पहुंचाता है वो तो आने वाला समय बताएगा अब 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 नमबर पांचवा प्रगती के उपर है पस्पन रन बने तीन विकेट के नुक्षान के बाद राहूल फाइटर और करन रूनेट सारे 11 के आसपास चलता हुआ जब से पहली ओवर की सुरुआत वही थी जो करन रने थे उसको बरकरार रखा है क्योंकि कप्तान राहूल मौजू थे अब कप्तान का विकेट जा चुका है अब अब स्कूर कहा तक कौन से मंचिल तक चूपाएगा वो तो आने वाला समय बताएगा गैन बाच अर्स तयार देखेंगे इस बीचे गैप में गई है गैप में गई है मिद्रिकेट के बगल से ग्यान चली गई और चार रेंड वन बाउस चोका अब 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 शारे ग्यारा उपर का करेंड रंड चल रहा है अब रहुल रहुल भाई से निविदन है कि आपको विमल भाई आपको 25 प्लेसरें मनाये तो आपको कैस पैसा देने के लिए इन्वाइट करने तो प्लीज आईए और अपना प्राइस कलेक्ट किजिए थेंक्यों अब घ्क्षिज्टी एंदि यार नहल्ले सहीं अस्यत दिया और बैक्वर्ण फंपर गेंड़ के बडलाइन के बाहर बहुत ही वैतर इंदमदार सिक्सर गौदवध्त अब्रबर रम शाम लगा घर कर देजा था इसमीचिशु नहला छे किशाप् स्कोर कार्ट के उपती रिकेट के रुक्षान के माद शत्या ओवर की सर्वाद सिख्सर के साथ अब पर रोड एंड की और से अपने को देखा पहला पारी की और से छठा ओवर देखिए होरीजेंटल बल्ले से हैंड आइक ओडिरेशन देखिए बहुत ही ब्यातरी जीस प्रकार की ग्यांती उसी प्रकार से बल्ले का हुलो आया और सिंगल द्रन पूरा किया एक अच्टे बल्ले बाज की इसार एक सिक्सर लगाया उसके बाद सिंगल के साथ त्राइक र कि अच्टा इसमीर विकेट के अपर पीछी खिलारी वन बाउस सब तक फिल करते विकेट की पर फोट्रो किया जाए तब तक एक रन लेने का देखिए यहां खिलारी हो का जो पेंसर्ट माइन देखिए क्योंकि पहले एक समय होगा था जब फिल्लिंग करने की बाद कहीं भ करना चारे यूटूब को कि देखिए कवार के उपर से ब्योडिफिल स्ट्रोक और गैन तीशे रोकने का प्रयास क्या लेकिन नहीं रोक पाए चौका मिलेगा अब चौके के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ महतर रन तीम लिकेट के रोकसान के बाद अब चठा अवर प्रगति के उपर स्कोर देखे यहां एक अच्छे हाई रन रेट के साथ स्कोर को आगे बढ़ता हुआ पीछले अवर तक ग्यारा सारे ग्यारा का अउसद चल रहा था अब सारे बारा के पास पहुत चुका है अब यह अउसद आकरी अवर तक यहीं बरकरार रहेगा उपर जाएगा या नीची आएगा अची गैन वाइड बॉल देखे यहां पर थोड़े हम तील से बैठा है पता नहीं चलता लेकिन वाइड गैन करा दिया अगा तपास अही था लेकिन थोड़ी दीशा के बाहर अब शाम के उपर गैन को रखा इस बीचे विकेट की पर के पास जाने दिया और बिल्दी गैन के साथ हमारे समीन पठान सर्देया ओवर की समाप्ति की कोशना की गई और छे ओवर के बाद तहस्तर रन तीन विकेट के नुक्षान के बाद सेवन्टी थ्री लॉस अप दा प्री लिकेट 6th hour complete अच्छे वर की समाप्ति हो चुकी है तहस्तर रन वने तीन विकेट के नुक्षान के बाद राहूल साइटर राहूल साइटर ने एक स्कोर अच्छे ख़़़ा किया है विकास देखिए एक अच्छे ओल्राउंडर के सामने एक अच्छा ओल्राउंडर अगर पहले में इसकी बात की जाए जिसमें विकास मैनप दमैच हुआ था और दूसरे में इसकी बात की जाए जिसमें नेहल मैनप दमैच हुआ था अब ऐसा को तो चलेगा मैन अब दमेच के सामने मैन अब दमेच अब किसके ओपर कौन भारी वो तो आने वाला समय बताएगा देखिए इसमेच बहुत ही ब्यातरी निसमेच सेंड डिलेवार सिक्सर मीडिकेट को टार्गेट किया था 6 के साथ 79 तो जल जड़े आता शिक्सर नेलने इवाले अच्सियान एवाले अच्छी आएउची यान देखिए इसे कहते है नजगत इसे कहते है ताकत इससे कहते 24 केरेट सौन एक अच्छा विकेट अच्छे बले बाच को प्रिवलें के रास्ता दिखाया और उन्हें असी दन चार विकेट के रुक्सान के बाद अब विकास ने यहां से सपलता दिल्वाई सपलता अब विकास अपने कोटे का दूसरा पारी की और से साथ वावर देखें इसमीच हाडलेंड गैन तब पताने मां थोड़ा सा उच्छाल मिला था और से विकेट कीपर के पास ऐसी गैनों के उपर रन बनाना मुश्किल हो जाता है विकास ने एक अच्छा प्रिश्रंस ऑप माइन गैन बाची करने का प्रयास किया क्योंकि पिछली गैन के पर सफलता में थी इसमीच थोड़ा सा हाडलेंड गैन करने का प्रयास किया और रिकेट कीपर अच्छा गेतर किया कोई रन नहीं कुछ सती नहीं ड़ाट गैन अच्छा सॉटी स्बीच लॉंग ऑफ के उपर से गैन चरी के बाउंड लाइन के पहाच से रन के लिए ब्योटिफुल शोकिस अच्छी गैन देखिए इसमीच दिगा है कही और निशाना कही और और आउट रोके वापस सले गए गैन को लेखा नहीं पढ़का नहीं ग्यान की नजाकत को नहीं देखा ऐसे ही आगया है और बल्ले का किनारा विकेट कीपर का साहरा और विकेट झाल देखिए अगर दोनों बल्लेबाद में से कोई भी बल्लेबाद अगर हैद्रिक सिक्सर लगाएगा तौनी अंजिलाव की और से 1111 रूपिया कैस पुरसकार दिया जाएगा अब यहां से हैद्रिक सिक्सर के उपर 1111 देखिए टौपए लिया था इस बीच यहां से ग्यान को रुका गया है गली के उपर खेलाने को त्यानाट किया था तब तक एक रन अब सिंगल के साथ था चैसी रन अब अपने को देका दूसरा पारी के और से आथवा ओवर कितने रन देंगे वह तो आने वाला समय बताएगा जैन बाच तो यहर अपने बॉलिमा के उपर हिंत स्ट्राइक के उपर देखे इस में इचे बहुत अच्छा लोंग लेकी निसा में खिला और गैन गई बाव्लाइन के बहुत शार रन के लिए ताट सवा बारा का करन रन रेट चलता हुआ अटो आवर ब्रगती के उपर है पहने ओवर से घ्यारा के उपर चलाया था वही चल रहा है रन रेट इस सब्सक्राइब पीछे यहां पर बहुत ही बहुत ही बैठर इन कैस्ट किया विकास ने और विकेट नमब च्छाथा का पतल हुआ अच्छे अगर में यासिम में तो यह पर एक बहुत ही अच्छा टूदामेंट आडीवा से प्रिमे लीग 2013 सीजन पहला लाला वाइ क्रिकेट ग्राउड डाबडा के उपर एक अच्छा क्रिकेट ग्राउड है जहां पर एक अच्छी तूदामेंट का आविजन किया हमारे आविजक ने और बहुत सारे ग पपेडिस मीच खुद फाङर तरू में कैच बाक्टो बैक दोविकेट जब 3 विकेट होते हैं उसे हैरेड्रिक वृविकेट को वीकेट को भी वॉ ब्रेस विकेट कहाँ जाता है दो विकेट लेने में काम्याब हुए यहां से मेहूल दो सब उता नबेरन के उपड़ विकेट नमब साथ वा यहां से वाइट करा दिया गया और एक एक अतिरिक रन है हीट विकेट के रूप में और वाइट का रन किया जाएगा और है यहां पर मेहूल ने हाड्रेट विकेट पुरेखिये बहुत ही बहतरीन परफॉर्मर्स के साथ एक अच्छी गैणबाजी हमें देखनों को मिले और अक्साइज स्पॉर्ट के एलेवन के और से हर्डे की लेने वाले सायद ये टुनामेन के पहले गैन बाच बन चुके है मेहल वेटर इन गैन बाची अब आठ रिके चलेगे नाइन दी वन के पर और मेहल तो यार है यहां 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 एक और विकेट चला जाता लेकिन प्रयाश मेहतनी था यहां सट फर्मेंद के ओपर फट्याइज के ऊपर खेलारी को तेनाच किया था जिनोंने प्रयास किया लेकिन अगेट हो नहीं पाए आठ वेकेट के रुक्षान के बाद आठ वेवर की आकरिगें अरगेंबाश मेहल अगे आने के बाद है आपकोली के पर लिया डाउन डग्राओन और सीधाच चौका देखे़ चौके के साथ 96 अब अगला मुकाबले के लिए एडवांस कॉल है बजरेंग बली 11 और राज 11 बिनवाला डोनों टेन के कप्तान प्लेई 11 के साथ तॉस करने के लिए आएंगे बजरेंग बली 11 और राज 11 बिनवाला ठेंक यू और जीतने के लिए 97 रन का टार्गेट है 96 रन बनाए राहूल फाइटर ने आठ विकेट के लुक्षान के बाद बहुत ही रहतरी नहीं आप दे ग्यान बाजी मेहुल ने दो और के 25 रन दिये और तीन विकेट मतलब अधरीक अविकेट करने वाले ग्यान बाज बन चुक है झाल झाल कि अच्छी तूनामेंट जिसमें तापी सारे खिरानी को सामिल किया और बारा टिम बनाई और पहले दिन दूसरे दिन और आज तीसरा दिन है कल यहाँ पे वेगा फाइनल खिला जाएगा तो उसका स्तरी जाएगा हमारे सभी आयोजग को जिन्होंने बहुत अच्छी जतो जहमत उठाई और एक अच्छी तूनामेंट साकार लेने के मोर के उप पर अकर यह तीसरा दिन चल रहा है झाल दोनों बोले बाद से निवेदन है थोड़ा प्रस्तान करेंगे अपने दगाउट की और से क्योंकि जिस रगार से गर्मी है हमारे अगर हम लोग तो एक मैच खेलने के बाद रुख भी जाते लेकिन एमपार सर जो हमारे पूरे दिन खड़े देते हैं तो हमें उसके लिए थ झाल झाल बजरिंग बली इलिवन बजरिंग बली इलिवन ना कप्तान ने प्लीज चल्दी आवा माद एन इविदन थेंक्यो दिपिस भाई कप्तान ने मुख्लाव जो ओक्ये थेंक्यों कि दोनों प्रारामिक बल्ले बाद से पहुच चुके हैं आज के दीन का त्रीशना मुकाबला यहां से अकसे स्पॉट इलिवन वर्सिस राहूल फाइटर के बीच में खेला जा रहा है राहूल फाइटर ने 96 रन बनाए अब जीतने के लिए 97 रन का तार्गेट है अब दोनों प्रारामिक बल्ले बाद से पहुच चुके हैं यह समर स्कोर और तयार है मैं इसको शुरू किया जाए अनिलायक सर देखें बल्ला चुरू लाया थे लेकिन गैन और मल्ले का संपर्क वानाई और विकेट कीपर के उपर गैन ने गैन को घितर किया रहुल गयनबाची के उपर अपने कोटेगा पहला पारिके ओर से पहला और स्ट्राइक के उपर महुल न श्ट्राइक के ऊपर उविकास डिखें बल्ला चलाया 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 चलायों लेकिन यहां से डाउन डर्राउंट एक सिंगल रेन लिगा सिंगल के साथ इस्ट्राइक रोतेत किया अपना और अपनी टीम का एकांट उपने किया नेगोल ने पहले ओबर की दूसली गैन के उपर कि देखिए विकार्च का इस मीचे कैच का कॉल है और यहां पर सफल था राहूल एक बहतरीन गैंड बाज के रुप में यहां से एक बहतरीन वल्लेबाज विकार्च को पिवलिन कराथ का दिखाया कि खत्ते ही और यहां डज क्टार्च वास रुप में हमेडराज चो चा डड़ का दियो अर का विस न देता रहां से और समय हो रहां से भें हैं गठ सबस्टे में हो बाज innerDo बाई आद के बले बाज नितिन विकेट पर पहुचे है अब राहुल गैनबाजी के उपर फिल्लिंग को सेट अप करते हुए क्योंकि पावर प्रे चलता हुआ निकाहे कही और निस्टान कही और लुकिंग लंडन को कियो उस्ट रहत की घटना गड़ी विकेट के उपर मिदे के बाउंट लाइन के उपर लॉंग लेक बाउंट लाइन के उपर बस साथ खेला ले थाटिया सरकल के अंदर है अब आप्ट्रम के उपर देखा जाए तो मिद आफ कवर एक्स्टा कवर पॉइंट सॉट थर्मेन देखें के रहुंट इसी मिद्गे लावं में और तीजह कहला लें दोरे कैच चाहिए सविंद मैचिस वल्टिस अब दे मैजिक उस प्रिकार से या से राहूल ने दोसरे सबलता दिल्वाई आपनी देम को देखें तीम का उच्षा देखें तीम का तकात देखें राहूल ने यह अपने कर्थब दिखाया और भी केटने बाद दूसरा झाल झाल अपिल की गई है सगी वन हम आउट हूने खरे की है और विगेट मिलती हुई देखे राहूल यहाँ पे रोकने वालो में से रूकने वाला नहीं है राहूल द्वारा अगास किया जा रहा है रोकना है तो रोक लो नहीं दोका गया तो कदम कदम पर खत्रा बनके ख़ड़ा हो उस प्रकार से तीन सवलता पावपले का पहला हूर इसमीच रहूल के नाम अरभी का पच्चा अगर रोकना है तो रोक लो क्योंकि यहां स्री राम के लोग है जाही जाही स्री राम बहुत ही अच्चा गाना हमें सुनने को मिला यहां डीजे वाले बाबु ने अब गेन बाच तयार है वापस अपने बॉलिंग माके उपर अब यहां से बहुत ते जाओ फिल नहीं रूख पाएंगे नेहल प्रयाद जरूर किया था लेकिन है चौका मिला अब विकेट तो यहां तीन लिए पहले ओवर में बैतर ही नहीं अब यहां पे दूसरे ओवर की सुनुआ चौके के साथ और स्कोर कार के उपर पांच रन तीन लिकेट के नुक्सान के बाद राहूल ने एक ओवर किया एक रन दिया और तीन सफलता राहूल की गैनवाजी में मैजिक भी था और लॉजिक भी था उस लगात से अच्छी गैनवाजी में देखने को मिले अच्छा सौट अच्छा सौट अच्छा संपरकोवा है जाएगी और यहां से मिलेंगे पूरे अधर जंद्रान चेरान अच्छा अच्छा सौट को क्रिकेट की बासा में पोस्टर बॉइस सौट कहा करते हैं एक अच्छा सौट अच्छा सौट करने का प्रयास क्या था इस बीच संपरकोवा नहीं और पीछे खिलाडी है और जब तक फिल करके थ्रोक यह जाए रन अच्छा सौट के उपर अथरा रन है तीन विकेट के नुक्षान के बाद दूसरा और प्रगति के उपर अब दोनों बलेबास के बीच में एक अच्छी पाटनर्सिप करने का प्रयास चाहर गयानों के उपर सत्रा रन के पाटनर्सिप हो चुकी है पाटनर्सिप का फाइदा उठाने का प्रयास करते हुए अच्छी पाटनर्सिप के साथ सिंगल रन लिया और सिंगल के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ 19 रन 3 विकेट के नुक्सान के बाद और की बात कीज़ा है तो दूसरा और भगती के उपर है वाइट के रर्थिया चाहेगा तो एक अच्छी रन जरूर जुड़े गया एक अच्छी के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ 20 रन 3 विकेट के नुक्सान के बाद और और की बात कीज़ा है तो दूसरा और देखे सामने इसमेचे लफ्ट क्या है दूरी भी और यहाँ पे छेरन की मंजुरी भी जतिन पदिल साथ अजी कुछ अच्छी को की बाता हुआ कि बाता है अज़ लटो आप आगे बाता है तो नविके लिम्स साथ साथ आगे पाक इसका का वढ़ता है उन्हाँ भी पाल टो दो दूसरा बाता है अब यहां सिर्ण पूरा करेंगे और पावापने खतम हो चुका है अब 27 रन बंचुके स्कोर कार के उपर तीन रिकेट के नुक्षान के बाद तीसरे ओवर की सुधाद फिल्लिंग डिस्टिक्शन खुल चुका है प्रटिया सर्कल के अंदर चार के लाड़ी है दिब बाउंट लाइन के उपर पाच गैनबाच और रिकेट कीपर के सीवा एक स सबलता दिलवाई राहूल के एकाउन में काउन के जाए तो एक चौपी सबलता है अब यहां से एक सपलता और चार विकेट चले गए है और चार विकेट यहां से राहूल के नाम आए दो गैन दो रन चार सपलता देर की एकोनोमी के साथ गैनबाची रोडान की और से कप्तान राहूल यहां से राहूल फाइटर 11 की और से अब अकसई स्पोर्ट को सोचना पड़ेगा एक अच्छी पार्टनर्शिप करनी पड़ेगी तब जाके एक अच्छी पार्टनर्शिप करनी पड़ेगी देखें बैठाउप सॉट के लिगा प्रयास किया था और जमीन के सहारे जब तक गयान गए फिल किया जाए और फो किया जाए एक रन लेने का परियाप्त समय था दोने बले बाज के पास संदीप और अभई अभई मतलब कभी ना दर लेवाला इसे अभई कहते हैं सेधी रिकेट कीबल के पास इस मीच इंडक्स फिगर के रिस्तवार क्या था राहूल ने और गयन को तपक आने के बाद बाहर निकाला था बहुत अच्छी गयन बहुत अच्छी गयन काफी नफी दोली गयन बाजी यहां से बहुत अच्छी गयन बाजी के साथ अभी भी स्कोर कारके ओपर चार विकेट के नुक्सान के बाद अवन नमबर तीसरा अपनी कोटी का दुसरा पारी के और से तीसरा रोड एन के और से गयन बाची करता हुआ रहूल अब तक तीन रन दिये हैं और चार सपलता देखे रिवर्शिप में खेला केशीट का कौल है और नहीं पहुच पाए वहां तक बनता तो अगर पांच वाविकेट हो सकता था और इस टुनामेन की मत की जाए तो एक खेलारी ने फाइफर किया था लिखिल ने अब बहतरी गयन बाजी की थी थी आहां पांच विकेट पांच विकेट विकास ने बी लिए और चार्विकेट राभू ने बीलिए राईवले दो ने रिवकेट चार रंदिए चार सफलता जोकी इकोनमी बहुत ही बहतरीन गैन वाजी यहां पे राउल की गैन बाजी कमश्या फूण शर्चा माणा और और आज के दिन का बन चु कि अगर आपको किसी भी ब्लगार का एक बहुत अच्छा वीडियो बनाना है तो प्लीज मेरा कॉंटेक्ट कीजिए अगर आपको देखना है तो मेरा इस्टाग्राम चैनल के उपर जाईए राज अंदर स्कॉर्ट कॉमेंटर करके है एक बार देखिए आप में से किसी का भी किसी प्रेगर का वीडियो बनाना है तो प्लीज मेरे वाट्साप में कॉंटेक्ट कीजिए मैं आपको जरूर अच्छा वीडियो बनाके बेजूंगा और आपका अगर शेयर करना है तो हम इस्टाग्राम के उपर भी सेयर करेंगे थैंक्यू बहुत अच्छी गैन बहुत स्पोर्ट के उपर तपक आई और प्लीज चैनल को थोड़ा फॉलो कर दीजिएगा जो भी देखे राज अंदर्सकोट कॉमेंटेटर आप सभी लोगों का बहुत बहुत आबार आप सबका जो प्रेम है वह यहां तक लेके आया है मुझे तो आपका मैं जरूर आबार व्य एक और बहुती अच्या साथ और मिलेंगे पूरे चैनल क्युक्स का जरी को humor का टो आफ किया तक तॉ बाई आस्यास का ठाटाक कामोल पर आपके है हंगे अक का फॉरा आइड्टा रोह करने का प्रयास किया लेकिन विकेट कीपर के पास गयान की थी और एक अच्छे स्कोर को आगे बनाने का प्रयास करते हुए यहां पहर जीसा स्कोर खला किया है अलाहुल फाइटर ने नाइन्टी सेवन का पीच्छा करते हुए तक पहुत चुकी है अकसाई स्पॉट है और जाएगा पूरा चार रन यहां पे रवान की चार रन की हमारे अंपार सर्ध्वारा और चोके के साथ स्कोर कार के उपर प्यतालिस रन चार्विकेट के नुक्षान के बाद अब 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 नमबर अब नमबर चौथा प्रगति के उपर है पहला हाफ खतम होगा कहां तक स्कोर को पहुचा पाएंगे वह आने वाला समय बताएगा इस चारा सब्सक्राइब पांच गैन हो चुकी है अब चौथे ओवर की आखर गैन निहल इस बीचे होग करने का प्रयास किया लेकिन थर्टिया सरकल के अंदक तब पकाई उसके पीछ के खड़मेन के खिराड़ी ने जाके गैन को रोका और थो किया तब तक एक रन चार ओवर की समाप्ती और स्कोर कार के उपड़ थैयालिस रन आने वारी 24 गैनों के उपड़ एक यावन रन चाहिए चोविस बाल्मा एक अवन रन जोई है मैज जीत्वा माधे आँ समीक रन अक्सैसपोर्ट राहोल साइटर बन्नेव टीम माधे छे के वीरीटे बॉलिंग करी सकाई के वीरीटे फिलिंग राखी सके और यंने के वीरीटना बैड्टिंग करी सकाई बन्नेव टीम माँटे असमी करण 24 मॉल मां 51 रण बन्नेव टीम मां 51 रण बन्नेव टीम मां 51 रण यहां पर प्रवाद खोतम हो चुका है शारवर की समक्ति छाहल इसरें चारिकेट के लुक्सान के बाद अक्सेश पॉर्ट अब अक्सेश पॉर्ट रिकॉर्ट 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 रिफ्टी रन प्रवाद चाहिए अब कौन जीतेगा कौन हारेगा वो तो आने वाला समय बताएगा लेकिन फिल्हाल यहां पर इवन बेलेंस मैच दोनों और मैच चल रहा है अब पाच्छों अब की सर्वाद अब अब अच्छा सौर्ण इसमीश लॉंग आफ को तार्केट क्या लेकिन पीछे जाने के बद सील करने का प्यास क्या देखिए अब रविंद्र जालीजा वाला थ्रो ऐसा का हूं तो चलेगा सीधा गैन बाच के पास एक अच्छा सोल्डर एक अच्छी फिटनेस के साथ अगर क्रिकेट खेलोगे तो ऐसा फ्रो कर सकते हो फिप्टी तो बावन्द रंट चार्विकेट के नुक्सान के बाद अब मित तयार अपने बॉलिंग मांके उपड़ देखे पीछे गए और उनसाइड के उपड़ फिक्ट कर दिया गैन चली गई जब तक फिल करते थ्रो करते एक रन विकेट की पर एन के उपर अब एक के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ तिरफ पंद रन चार्विकेट के नुक्सान के बाद अच्छा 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 विकेट के उपर पीछे बांग लाइन के उपर तेयनाच किया है एक रन मिलेगा एक अच्छा फ्लिक किया था इस वीचू ऑनसाइड के उपर बहुत ही अच्छे बल्ले का आलाइमेंट था इस बीच्ट तो बले बाच संदीप का इस गैंद को देखिए गई है और बहुत दूर गई है उपर भी गई थी और दूर भी गई थी और ताला मंदल का दर्सन करवाया और शीक्सर दिन में तारे दिखाए इसा कहूं तो चलेगा तो चलेगा वेशा थी और रहन बंचुके स्कोर कार्ट के उपर चार विकेट के नुक्सान के बाद फिल्टोस गैन और सही लग एक को टार्गेट क्या वो कहते है ना गवर्मेंट की जोब और फिल्टोस गैन को कभी छोड़ना नहीं चाहिए अब आने वाली अठरा गैनों के उपर तीस रण चाहिए देखिए पीछली मुकाबले में इस प्रकार से मज़ा आया था लोगों को वैसा ही यह मुकाबला देखने को मिलेगा ऐसा लग रहा है अब आने वाली अठरा गैन तीस रण इस समी करार मंद रहा है अठरा गैन तीस रण अब कौन से गैन बाच को इस्तिमाल किया जाएगा मित थोड़े महंगे साबित हुए द्याइग नहीं कापी महंगे कहा जाएंगे क्योंकि तैनिस ट्रिकेट की बात कि जिए इसमें 21 बहुत कह जाते हैं मला सब्सक्राइब तो मैच जितना आसान हो जाएगा कि पहुत अच्छा सौड़ी स्मीचर देखिए हेलो बोलकर गई ग्यानिश मीच्षेडन के लिए खेला देको हेलो बोला उसके बाद माउंड लैंड के बाहर लेकिन करे भी तो क्या गरे किस्मत कभी साथ होना चाहिए अब यहां से अभई जो कभी ना दरने वाला संदीप अच्छा सौड़ के ला इसमें चब वापस यहां से इन से बले रह सीधा सौड़ केलने का प्रयास किया जब तक ठील करके त्रोखिया जाए रन लिया सिंगल और संदीप की बात की जाए तो नीजी स्कोर पैटिस हो चुका है बहुत अच्छी बले बाजी जिसमें चार सिक्सर और एक चौका सामिल और अब अबई है स्ट्राइक के उपड़ कि देखिए यहां पे थोड़ी सी गलती गर बैठें लेकिन थोड़ा ग्यान के लाड़ी के राइट हैंड की उपर से ज्यादा उपर से जा रहे थी प्रयास किया लेकिन क्याच नहीं हो पाया कि अच्छी ग्यान थी इस बाली तैनिस क्रिकेट की सब चैच्छे वाली ग्यान कही जाती है उस प्रकार की एक ग्यान थी कमर के समानंतर सीधी विके कीबर के पास हाडलेन ग्यान क्रिकेट की बाचा में प्लताओ स्कैन लॉगान के ओपर पीच्छे क्हिलाडी और अच्या कैच्छ को कि अ यह लोग ज़िएशना कुछ कमाल किया है बले बाजी की बात हो फिल्निंग की बात हो या घैनबाजी की बात हो देखिए यह चीज बहुत अच्छी लगती हैं जब स्भीखिलाणी कर्तों होते हैं साथ में तालमेल के साथ जय बोलाते हैं उसके बाद ग्राउन को प्रणाम किया जाता है यह बहुत अच्छी चीज एक अच्छी एनर्जी क्लिए होती है उसको करने का प्रयास करते हुए राहूर्ट फाइडर के सभी खिलाड़ी अब चाहतर रहन सेवन्टी फो लॉस अप्ड़ फो विकेट आने वाली चौदा अच्छा सौट के लाए एक्स्टा कवर के उपर पीछे के लाड़ी चम करने के बाद फिल किया अपना बैलेंस बनाया और तो किया और अपने दीर के लिए कोच रण जरूर्ण बचाए वहां से एक्स्टा कवर के उपर यस एक सिंगल के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ प बारा गैनों के उपर 22 रंड चाहिए बारा गैनों के उपर 22 रंड नेहल ने दो और किये 25 रंड ये एक सफलता साड़े बारा की एकोनोमी की बाद अपने गैनबाही को खतम करते हुए वापस स्किलिंग मां के उपर अब बार बोल मां 22 रंड जोई है इसके बाद का जो मुकाबला है उसका भी तौस हो चुका है बजरेंग बली 11 वर्सिस राज 11 बिनवाला के बीच में तो डोनों टीम के एक अपतान मैंटर से निवेदन है कि अगर वमप सुरू करना है तो कर सकते हो क्योंकि तौनन मैच को सुरू किया जाएगा और तौस सीता है बजरेंग बली 11 वर पहले फिल करने का ठैस्ट ला किया था पारा गेन का खेल बाकी और 22 रन अब समय करना बंदरा है बारा गेन 22 रन कौन चीथे का कौन हारेगा वो तो आने वाला समय बताएगा लेकिन ये तूनामेंट हीट हो चुका है और फिट हो चुका है बहुत ही ब्यातरीन अलजन अब गेन बाद से अपने बॉलिंग मार्के उपर और रिकेट के रूप में राहूल थोड़े दीब खरे हुए है देख़्ें यहां पे सुगर की गोली दिय थी लेकिन उसका पाइडा नहीं अठा पाए और बेल्ड आउट होने के बाद वापस पिएट के और रिफ कर चुका है कि अपर दिया था अपना इंगे न विभी जो मसी है वन के के उत्रा है संदीप अभी दी मौझूद है विकेट के उपर 16 गैन 35 चार चौके एक चार सिक्सर एक चौका 208 का स्टाइक रेट अब नए बले बाज के रूप में प्रस्थांद कर चुका है मयूर कितना साथ सकर दे पाते संदीप का वो तो आने वाला समय बताएगा लेकिन प्रिंस पतिल गैनबाजी के उपर अब प्रेंस गैनबाजी के उपर अब प्रेंस गैनबाजी के उपर जब ग्राम्य प्रिंगल एक हुआ था जिसमें अच्छी गैंट बाजी की थी आज वही तीन याद करना पड़ेगा प्रिंच को बल्ले का किनारा लॉंग बेर पोजिशन जिस प्रकार से गैंट को रोका यहां पर लॉंग बेर पोजिशन के उपर रोका गया कोई रनने को चले एक एक बिल्दी गैंट बल्ले बाज के उपर प्रेसर ज़रूर क्रियेट करेगी क्योंकि नौट स्ट्राइक के उपर संदीप भे अभी भी जीतना चाहें उतना संदीप को वहां रोकने का प्रयाज करेंगे कप्टान राहूल क्योंकि संदीप जैसे ही आहिए अग्याज का अग्याज करेंगे के तो पाइच और इसमेंगे बहुत ही बहुत इस इंदेखने का अगर फोगाण अब नए बल्यबाच की रूप में प्रस्थान का लिया साथ रिकेट चले गए है साथ रिकेट अब अक्साहिं नए बल्यबाच की रूप में कि देखें प्रिंस को मैंने वो दीन याद दिलवाया डीजर्स ये क्रिकेट ग्राउंड फारी फरिया क्यों से खेलने के लिए आये थे वहां कॉमेंटरी के उपर मौजूद था एक अच्छा पर्परमस देखने को मिला था वहीं काम करता हुआ दो सफलता ले चुका है जरक जरक पुलतोस गयन करने का प्रयास किया था इसमीच कवर की निस्था में पीछे खेलारी बाउंड लाइन के उपर स्वीपर कवर को बाउंडरी के उपतेनात किया था माची एक रन पूड़ा किया एक एक दोदो के लिए तो खूला छोड़ा है क्योंकि एक दोदो के लिए तो यह परमिशन है अब आट गैन 21 रन आने वाली आट गैनों के उपर 21 रन चाहिए एक लाच वाप गैन बाची अब तक अब स्ट्राइक के उपर संदिप अब आट गैन बाची अगर मैं खुच से आर गया तो अलग बात है अपने रफ्तार से के दो तो तो रफ्तार बनाडे क्योंकि मैं रुकने वालों में से नहीं उस तकार से आगाज करते हुए प्रिंस ने यहापे तीसरी सफलता इस और में और मैच का रुख बदल कर देख रिया है अब मारी डिजे वाले आपकी कि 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 अ बहुत अच्छी गैन बाची कि देखे साथ गैने किसरन साथ गैने किसरन समी करना देखिए अच्छा में 30 साहिए था अब साथ में 21 साहिए कौन जीतेगा कौन हारेगा वो तो आने वाला समय बताएगा आकरी गैन तक कुछ कहां नहीं जा सकता रिवा सैटम रिवा सैटम और यहां से खुद फॉलो तो में फिल्ड किया जाएगा और एक की रहान की एक रन लेने की परमिसन दी गई और सिंगल के साथ अवर की समाप्ती हमारे अनिलना एक सर द्वारा और अस्पैलने के उपर ते समीर प्रठान सर बहुत ही अच्छी गैन बाद ही हमें देखने को मिली यहां पिछले वर की बात की जाए तो जिसमें प्रिंस ने तीन सफल ता और दो रन बहुं मुल्य अवर जिससे कहते है उसी प्रकार का रह देखने को मिला अब छे गैनों के उपर 20 रन चाहिए छे गैन बीस रन पिछल कि अब देखिए यहां पर पिछले मुकाबले की बात की जाए तो छे गैनों के उपर 16 रन चाहिए थे मित ने और किया था और में जीताया था अब इसमीच कौन से गैन बाच को सामिल कर जा रहा है रिटेस यह से रिटेस से इसमीच अब वीच आईए पिछले मुकाबले से चार रन चाहिए लेकिन बल्ले बाच सामने है उसके पास दमकम है क्यापैसिटी एक समता है देखिए फिलिंग का सैट अप करते हुए कपतान स्पैल नेक माउंट लाइन के उपर मीड़ीड माउं अब एक के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ सेवंटी एट रन अथाक्तर रन बहुत ही प्रमांट से को कबला सब की रिगा है विकेट के उपर फुल्टोस गैन थी इस भी सिया से और विकेट कीपर के पास गैन चलेगे फुल्टोस गैन का फाइदा नहीं उठा पाए ऐसी गैन बहुत कम नसीफ वाले को मिलती है अब किसमत जब साथ देती है तो कोई कुछ नहीं कर सकता वैसा माहूल यहां देखने को मिला फुल्टो देखिए एक और बिंदी गैन एक और डॉट गैन मनना पड़ेगा यहां से रिटेस पतिल लेंध ओलाइन के साथ अपने बॉलिंग के उपर कावों के साथ गैन बाची करते हुए बहुत ही बहतरी नहीं जीस प्रकार से रनत के साथ आते हैं बॉडी एलेमेंट देखिए उ अच्छन देखिए एक और अच्छी गैन जब बॉडी का इलाइमेंट बहतरीन ड़ेता है तो एक बहतरीन गैन बाची आप कर सकते हो वही काम रिटिस करता हुआ दो गयान निस रहन देखिए 6 गयान के उपर 20 रहन था और 5 के उपर 19 था और 4 के उपर 19 तीन के उपर 19 अब 2 के उपर 19 तो मुंकिन नहीं है फिर भी दिखते हैं आगे-आगे होता है क्या एक और यहां पर देखिए कोरोना चल रहा था ना तब तो सोश्यल डिस्टन्स था लेकिन रिटियस ने इस मिस गयान और मल्ले के बीच में सोश्यल डिस्टन्स बना दिया संपर्खोवा नहीं और जीत किसकी जोली में जा रही है देखिए बहुत ही ब्यातरीन नजारा मान चल रहे है और प्रिट हो चुका है और सिशन पहला सिजन दुसरी का इंतजर रहेगा सब को ऐसा लगा लग रहा है तो टूनामेंट चल रहा है एक और अच्छी गैन एक और अच्छी गैन और यहां से अवर की समापती तालियों के साथ स्वागत किया गया है इस सवर का और राहूल फाइटर ने एक मुकाबला जीत किया है एक बैतरीन गैनबाची हमें देखने को मिली और प्लेयर अब दा मैच राहूल राहूल को यहां से मेरब दमैज का पुरस्कार दिया जाएगा अब अगला मुकाबला बजरेंग बले इलेवन राज इलेवन बिन्वारा टॉक सीता है बजरेंग बले इलेवन और फिल लिकेने का पैसला क्या है कुछ इक सर में फिर से आपके पास कोमेंट लेके मौचूद ह यह कोगा यह तेक सुखती यह तेकम सिर लेकी कोमेंट जाएग तेक स्विता है अधरा बले आपके टूर्वारा गजरेंगा है रवाने कुछ एष्या क्या अवागा घुछ अगला है व्लेवन धुछ रऊगा के अवार रिवश्या है वह बले यह व़ग्या ज़एगा उस झाल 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 से एक बार स्वागत है दो पहर के सत्र में जल्पान करने के बाद आप सब लोग वापस सब चोटे मैच के साथ यहां राबना क्रिकेट राउन के उपर चूरने वाले हो झाल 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 कि वालीबल की मिस्टर जॉलर्ट बाई के हस्तक से मेरब दमेज का पूरस कर्ड क्या दिया जाएगा राहूल ने चार सपलता और तेतिस रेंड बनाए वेल्डन एंड कॉंग्रेस्टुरेशन कि अब बजिरंग बली आपके 12 men को प्लीज हम हमारे पास बिठाना चाहेंगे आपकी मंजूरी है तो प्लीज बेजिए थेंक्यों डीपेस भाई मोकलाव जो जाके 12 men कर दो कर दो कर दो कक्षा कर दो कर सकते में आपकी तो कर कि यहां से अगले मैच की सुरुआत हो चुकी है जल्पान करने के बाद सब लोग जो चुके हैं सब्सक्राइब करने का प्यासला किया था और राज 11 बिन्वारा बले बाची के उपर अब गैनमाजी की सुरुआत फामन के और से कि आफ देखें बहुत अच्छा सॉडिस मिशें साइथ आउट अउट सुपर कोर की रिचा में खेला पीछे खिलाडी जा रहे लेकिन नहीं रोख पाएंगे वर यहां से च्टाइब मिलेगा एक अच्छा चौका चौके के साथ एक अच्छी सुरुआत तो आज बजरंग बली 11 वर्सिस राज 11 बिन्वारा के बीच में मुकबला इस पाउपले का प्लावर यहां चैनेज पडेल वाइट बॉल दिया जाएगा लेक्स्टम के उपर ग्यान को रखने का प्रयास क्या लेकिन वाइट एक अतिरिक रण अब हिरेन और निकिल की प्राण भी गजोरी यास राज 11 बिन्वारा क्यों और से देखे ग्यान आवा में ग्यान आवा में पीछे खिलाडी और ग्यान के नीचे लेकिन कैच डॉप लिखे अपर हैंड केच काने का प्यास किया था और अस्टेलें स्टाइल में लेकिन कैच द्रॉप हुआ प्रास अच्छा कहेंगा क्योंकि पीछे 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 जब रिवर्स में भागना पड़ता है तो काफी बार ऐसा देखने को मिलता है कि कैच हो भी जाता है और कैच द्रॉप भी होता है लेकिन इस पीचे ड्रॉप अच्छा चौट इस पीचे बहुत अच्छा लॉग लेकियो पर यहां से छे रन और चे के साथ स्कोर कार के ओपर जरूर हमारे प्यूस थोड़ा सा उपनिसे करेंगे चौदा रन बन चुके है अच्छा चौट और चौदा के साथ अच्छा लेकिन विकेट कीपर के पास कोई रन ने कोई चती नहीं बिन्दी गयान अवर की समापती पावबले का पहला और खतम हुआ चौदा रन बने विटा उट लॉस राज 11 बिन्वारा करना रेट चौदा का कहा जाएगा अब हीरेन चार गयानों के उपर बारा रन एक चौका एक सिकसर तीन सो का स्ट्राइक रेत और निखिल दो गयान एक रन और जेरेस ने एक ओवर किया चौदा रन दिये बहुत ही अच्छी यहां से बले बाची देखने को मिली राज 11 बिन्वारा क्यों और से कहां तक स्कोर को में जेपाएंगे वो तो आने बाना समय बताएगा कि अच्छी गयान देखिए इस भी प्यक्पूर पर गए थे कॉंट करने का प्रयास के आखने को पर दिमाग में तोड़ा सब बदलाव लाए तक करमा चाहते थे लेकिन विकेट कीपर के पास सुट परमेर सुट फाइन लेक पॉइंट की वपर के लड़ी सुट स्क्रेल लेकिव पर बहुत अच्छा सॉट इसमेच या रिसक प्दा फिक फिक किया और गें माउलाइन के बाहर चोका और चोके की साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ अठ्वा रन अच्छी गेंट बाजी यहां से लेकिन एक अच्छा सॉट हमें देखने को मिला फिक किया था और चोका बटोरा गेंट की उफ्टार का इस्तमाल किया था बले बाट ने अच्छा फिल की अपनी टीम के लिए पूरे चार रन बचाई आपने पूरे चार रन यहां अगर मिस्पी लोथी तो निसी चोका जाता इस जगा कि अपर फिल करना मतलब जा चिकना है वहां तिकना मुस्किले उस प्रकार का फिलिंग हमें देखने को मिला की अवल वापस अपने बॉलिंग मांके ओपर रोट एंड्कियों से अपने ल्सेठी कोटें कोड़्य का पहला पाड़ी की और से दूसरा पावपले में फिलिंग में कुछ से तप्दिली हमें देखने को मिल रही है या लोग ऑफ को मिद आफ के उपर और यॉट लाइन के पर और मीर विकेट को बाउंड लाइन के उपर तेनात किया है अब आप्टम के उपर एक दो तीन चार खिलाडी थदिया सर्कल के अंदर और तीन खिलाडी थदिया सर्कल के अंदर ओन साइड के उपर देख्या चार तीन फिलेश प्रेना वाला सर्कल के अब लांद सर्कल के उपर ये जैसीव व्यसार शौट इड का जवाब पत्तर से और गैन का जवाब बल्ले से और पर्षिद का जवाब या उत्तर से दिया और शक्सर और खे के साथ स्कोर आगे बड़ता वा चोबिस रन व कि यह वाली अच्छी गंती वाप्षी करवाई चाबीस के उपर रुका हुआ स्कोर राज 11 बिन्वाला वर्चिस भज्रंग बली 11 के बीच रहे एं मुकाबला कि एक और अच्छा सॉट एक और अच्छा सॉट इसमें मिलेगे पूरे चार रण चोके के साथ 28 रण कि अच्छा सॉटेश के बाता है कि अच्छा सॉटेश चाहर यह वाज दो नियुक्त है कि अच्छा सब्सक्राइब कर दो दो कि अच्छा बीम करेंगे कि इसमें तो अच्छा पर्भी आगे रुए विज बाज़ेंग बीच में आज की दिन का चौथा मुकबला अब गैन मच तयार है और फिल्लिंग रिस्टिक्शन को चुका है और जितना अच्छा सोट उतना ही अच्छा के अच्छा है जब यहां से फिल्लिंग रिस्टिक्शन खुला तो फिल्लिंग के बारे में आपको तोड़ी जानकरी देदू फिल्लिंग का जब पहला रूस बना था 1978 के बात है चतिन भाई जब अफिका वेश्टिस और इंग्लेंग के बीच में भुकाबला चल रहा था तो दस जे गैनों के उपर दस रण चाहिए था तब इंग्लेंग के कप्तान ने दसों खेलाटी बाउंट लाइन के उपर तेराट किया था विकेट कीपल साहित एक गै 28 की बात है जब वेश्टिनिच और इंग्लेंग के बीच में एक मुकाबला चल रहा था अब 28 स्कोर कार के उपर एक विकेट और और की बात की जाए तो यहाँ पर तीसरा और प्रिगती के उपर है गजाए पर फिञ टेखिए एचाहिनिस की कौलिटी है कि वाला टपर के पर रन नहीं बनेगा अगर जी प्रकार से विकेट है और जी स्च प्रकार से हाईम एक्शन है जिस प्रकार से बाडी लेंग्वेज है यह से जैनिस अगर गुड लेंस पॉर्ट सौट पीजड घंठ प्रोड़ा सार्ट लेंगें करेंगे तो आपकी गैंड के ओपर रन बनाना बुस्की हो सकता है उसके ग्यांड बाज्ज है लिकिन अप्पा डूंड ना पड़ेगा अपड़े के ऊपर क्याम करना पड़ेगा एक बहुत अच्छे गैंडबाल प्रिए के बंच आपके बन सकत स्कोर करके पर एक कैंसल तेंकियो सर्थ होके वाइट कैंसल किया गया कि इस तरह यहां से जैनिस पड़ेल अपने कोड़े का दूसरा पारी के और से तीसरा है हमारे फारें की और से देखे इस मीच अच्छा सोट स्क्वेल एक को टर्गेट किया अपर भी गई है और दूर भी गई है और देगे गाएंगी पूरे अधर दर्जन रान यूजन हाई मैक्सिप कर देखे और यहां पे निच कर गए और बॉल्ड आउट नजल हती दूर गटना गटी उस प्रकार का महाल विकेट नमबाद कुस्रा झाल र्रमा नियास में आती बन के जादे हैं डाता है दो है पहुत करने है जादे शारा जादे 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 फिरे जादा है कि ऊकलो डाता है कि अच्छी गैंती इस बीच यहां पर बाएं हाथ से खुद फॉलो थू में फिल किया गया और रन बनाने की चेज़का को कारिस किया गया बहुत अच्छा पर्फॉमंस हमें देखने को मिला अब तीन अवर की समपती के बाद 35 रन बने दो विकेट के नुक्सान के बाद तीन अवर की समापती हो चुकी है 35 रन यहां से करन रोरेट सारे 11 का प्रोजेक्ट इसकोर 100 के आस पास जा सकता है लेकिंद कहां तक जाएगा वो तो आने वाला समय बताएगा सब्सक्राइब अपने बॉलिंग मांक के ओपर रोड एंड की और से समीर पठांसर हमारे में एंपर की बुमिका में और जतीन पॉनिल सर्स्ट्रेल लेकियो उपर सब्सक्राइब लेकिन वाखेला नी जरूर पहुंशे लेकिन के नहीं कर पाए दूसरे के लिए बढ़ द्वार किया देखिए बहुत अच्छा क्वालिटी रनिंग बिट्विन के साथ यहां पे दो रन पुरे किये प्रेसंस अप माईने सका हो तो चलेगा उस प्रिकाल से दो रन लिए गे और दो के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ थ्री सेवन लॉस अप दर टू फोर्थ ओवर इन प्रोग्रेस बहुत ही अच्छी यहां से एक करन रन रेट चलती हुई चौका चौका बटो रदार चौके के साथ स्कोर कारके पर इक ताली सुदन कि अब आवड इस बीच अब दर्वाजा खुला दखोगे तो चोर चोरी कर जाएगा पीछे से बॉल्ड आउट किया सब सम्कुले कर दिये थे इस बीच से यहां से विकेट लिए हुआ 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 झाल और स्ट्राइक दो पर राइट हैं बले बाच जिगनेस हाल क्या थो सेंस में चप्रिक क्या था और पीछे खिराणी लेकिन रोकने का प्रयाज जरूर किया और रोका भी गया तब तक दो रन पूरे कर चुके थे दोनों बले बाच स्ट्राइक रोटेट के दोनों बले बाच जोने चावाली स्ट्राइक रोकसान के बाद चौथा और प्रड़ेदी के उपड़ है कि करंद रंटेटर सारी ग्यारा का कि के अबाच अपने बॉलिंग मार्ग के उपड़ कि कि देखे फुल्टो स्केन और सीदी वी के कीपर के पास बले को फूक मारके गई थी गैनेस बीच कोई रंडे को सती नहीं चारवर की समप्ती चावालिस तरंटी रिकेट के रुक्षान के बाद राज 11 बिन्वारा वर्सिस बजदेंगली 11 के बीच में मुकाबला के लजा रहा है यहां से करणर रंडे ग्यारा का है और प्रजेक्ट के स्कोर 90 के आज पास जा सकता है केतन पतेल दो गैनों के उपर अब तक अपना अपन नहीं किया और जिगनेस दो गैनों के उपर तीन रंड मेहुन ने दो ओवर में 23 रंड ये 1 सफलता सारे 11 की एकोनमी और जैनेस ने दो ओवर किया था 21 रंड दो सफलता कर्साड़ी 11 पहला हाप खतम हो चुका है अब दुस्रे हाप में कितने रन बना पाएंगे और कितने आउसत से बना पाएंगे वो तो आने वाला समय बताएगा फिलाल 11 की आउसत चल रही है राइट हैंड बले बाच के लिए यहां पर ऑन साइट के पर तीन खिलारी को डिप बाउंट लाइन के पर स्क्रेल लेक बिड्विकेट और वाइड लॉंग ओन और फाइनलेक थर्टिया सर्कल के अंदर है वाइड लॉंग वन मैंने कहा था वही गई गया और देखिए यहां एक कप्तान की जो एक सूचबुच वाले फिल्ली सजाई गई जिस प्रकार से गैन बाच गैन बाच ही करते हैं उससी स्टाइल से और विकेट यहां से वाइड लॉंग ओन के ओपर कैच किया विकेट नम झाल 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 कि यहां पे आडिवासी दिन्यान लिग दो जाती सिजन पहला का बहुत ही बहतरी ने कायोचन अच्छी गैन दी इस बीच यहां सीदी विकेट के पास हलीकॉप्टर का प्रयास ज़रूर किया था लेकिन संपर कुआ नहीं इस एक बाद यहां स्कोर कार्कियों पर देखने लायक नजा रहा चावल स्ट्रेंट चार लिकेट और चारा सरी एक गैन कि पास की गैन चलिए इस बीचे कोई रनने कोइप शाथी नहीं एक और यहां से बिन दी गैन के साथ सुरुआ प्यूंद एगए जो आ है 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 हालो है हालो है हालो है है रहूलन लेया में चल्ट तो देखे स्क्रेले के उपर पीछे मांट लाइन के उपर खिलाई देखे एमेजोन हम डिलेवरी पार्सल कहते हैं इसको सीधी हाथ में गेन आई और कोई गल्टी नहीं कि स्क्रेले के उपर यहां एक फूट भी धाये माएं आगे पीछे नहीं होना पुड़ा और सीधा घर क के उपर क्याशन डिलेवरी और विकेट विकेट नमबर पाच वा दीजे जिसको प्लिक करने का प्रहाश क्या था और पीछे किराणी ने कोई गल्ती नहीं कि और विकेट मिला यहां से और आज इलेवन बीन वाड़ा वर्सिस बजरंग बली इलेवन की बीच में ए मुकाबला अब गेन बाच अजाई पटेल बोल्टाओ दिस में इसे बल्ले का किनारा और बोल्टाओ जिसे ख्रीकेट की बाता मैं प्लेड ऑन केते हैं और यहां से विकेट बैक पू बेक डो विकेट ब्रेस विकेट करने में कामईयब हुए गेन बाच अजाई पटेल विकेट नमर्च शठ़ा अब यहां से हैट्रिक के पर गोल्डन लेके तयार है अब राहूल अब यहां से हैट्रिक किया था राहूल साइडर के सामने आज यहां पर गोल्डन लेके तयार है हमारे फारेंट की और से और स्ट्राइक के उपर विकास उसे चका देखिए इस बीचे अच्छी गैन थी गुड्लेंट स्पॉट के उपर विकेट की पर पास गई लेकिन समपर हुआ नहीं और को इड़न नहीं कुछ रदी नहीं एक बिंदी गैन के साथ अवर की समॉक्ती बहुत ही ब्यातरीन अजई पडेल के नाम के उपर एक रेकोर्ड तो आज लोट डाउन किया जाएगा यहां पे विकेट मेडन अवर किया अजई ने पहले गैन बाज ऐसे बने इस टुनामेन के जीनों ने मेडन अवर किया और सफलता हासिल की अजई पडेल एक ब्यातरीन गैन बाजी राज 11 बिन्वारा के सामने बजरेंग बले 11 की और से और चौका मिलेगा यहां से चौके के साथ सुरुआत हुई है और स्कोर कार के उपर यहां से दिखा जाए तो अब 48 रन बन चुके छे विकेट के नुक्चान के बाद 48 अब अर्थालीच रन स्कोर कार के उपर गैन बाच तयार है। बहुत अच्छी गैन बाच तयार है। और हाइब एकलिप के साथ बल्ला चरू चला है लेकिन संपर खुआ नहीं एक अच्छी लेंथ वाल्थी इस बीच विकेट की पने गैन को गिदर किया। अगर ऐसी लेंथ वाल के उपर बल्ले के साथ है और संपर खोता है तो छे रन जाने का चान्स बढ़ जाता है। उस के साथ वेल्कम फिप्टी पचाच रन पुरे हुए राच इलेवन बिल्वारा। अब चैथा वर्प नगती के उपर है। कि अगरे तो अगरे तो पैंच लिए इस विकेट की पर पीछे और कैच एक शिक्सर उसके बाद वापस फूल करने का प्रेयास किया लेकिन बल्ले का उप्री किनारा और विकेट कीपने कोई गलती नहीं की और विकेट नम्बल साथ का का पतन हुआ राज इलेवन बिन्वा कि अगरा तो अगरा अगरा इस विकेट चले गए टैनिस क्रिकेट या लेधर ठीकेट की बात की जाए जिसमें एक महाव रहा है तो फाइव बैटर्स लाज सिक्स रन केटर्स जब प्रारंबिक पांच बल्लेबाच आउट हो जाता है तो आने वाले बल्लेबाच को रन बनाना पड़ता है उस प्रेकाल का माहूल यहां पर राज इलेवन बिन्वारा के लिए क् सब्सक्राइब बनाना पड़ेगा और इस अवर में दर्स रन दे चुके है लेकिन एक सफलता भी हासिल की है परिमल रोड़न की और से अपने को देगा पहला पारी की और से छथा आवर डिकीज में एक सब्सक्राइब और सीधा हाथ में बहुत देखर इंगेन बाची परिमल पर देल यह साओ एंड इस बाइध चैनल बाट से त्टोड़ा निविदने त्ट यह जली आएंगी आपका हम सुक्रगुजार होंगे थेंक यू अब अच्छा वन रन है स्कोर कार के उपर आज विकेट के नुक्सान के बाद यहां से चठा वर प्रगदी के उपर है यहां से पूरे मिले छे रन और छे के साथ स्कोर कार के उपर जरूर बड़ोतरी हुई अब साथ रन बंच्छु के स्कोर कार के उपर अच्छी गयान थी इस बीचे सीदि विकेट की बर के पास कोई मौका नहीं बले बात के पास कोई रन न कोट सती नहीं एक और बिंदीगान साथ रन बंचुके स्कोर कार के उपर और 7 अवर की सुरुवात हो चुकी है अच्छी गया निस में चाज सीधा पीछे लोंग बने पूसिटन के उपर काव कॉनर के उपर जब तक फिल किया थ्रो किया जाए अच्छी गया निसमें इस बीचे अखेला हुआ सौट जब तक फिल करते ही पूरा किया और सिंगल के साथ स्कोर कार के उपर 62 अबर साथवा प्रगती के उपर है अच्छी गया चीधी विकेट कीपर के पास कोई रनने को एक सती नहीं से लेंथा लाइन के साथ यहां से गया बाची अच्छे पटेल पहला और अजय ने मीडन किया था कि एक लोटे गयन बाच बिदन अवर करने वाले अच्छी अच्छी अब गया जा रिए जब तक यहां के लाड़ी पहुंचेंगे एक रन पूरा कर चुगेंगे दोनों बले बाच अच्छी गयन और यहां उली खड़ी की विकेट की पने कोई गलती नहीं कि विकेट मिलता हुआ अजय ने एक चौथा विकेट हासिल किया यहां पर चार विकेट लेने वाले अगर गयन बाज की बात की जाए तो विकास ने आज सबेरे चार विकेट लिये उसके बाद राहूल ने चार विकेट लिये अब तीसरे गयन बाज आज के दिन के बन चुके है अजय पतिल जो चार विकेट लेने में काम्याब हुए कि दिखिए अब दिपेस गैन बाजी के उपपर अब साथ अवर के बाद 63 रन बने हैं नौ विकेट के रुक्षान के बाद राच 11 बिनवाड़ा दिखे पुल्टो गैन और लोंग ने को पर मोर दिया है गैन को 6 रन के लिए और 6 के साथ यहां से स्कोर कारके उपर जरूब बलिवरी होगी और गैनावा में इसमेचे यहां से पीछे खिलाने जा रहे हैं वन बाउस तू बाउस केच द्रॉप हुआ बहुत अच्छी गैनवाजी यहां से दिपेस एक अच्छी लेंथ और लाइन के साथ दिपेस उर्फ है दिपा के नाम से पहचाने जाते हैं और घरेलू क्रिकेट की बाद की जातों वाकल की और से खिला करते आज एक अच्छी गैनवाज की रूब में इस यहां पर आउट और पारी को खतम किया एक अच्छी लेंथ और लाइन के साथ गैनवाजी और ओल आउट हो चुकी है राज 11 बिनवाणा 71 रन बने अब जीतने के लिए महस्ता दन कर टार्गेट है प्राइन के महस्तों पर लाइन अच्छी लेंगाजान 12 बारी के लिए खिला दोंग के लिए भ्राई व्राइन 23 अव्राइन 0 21 झाल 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 यहां से मैच की सुरुवात खोने जा रही है जीतने के लिए 72 बहुत तदन का टार्गेट है बहुत अच्छी गयाई इस बीचे कट करने का प्रेस क्या लेकर विकेट कीपर के पास एक बिंदी गयन के साथ सुरुआत हुई है रिवर सेटब में प्रेस क्या था बॉड़ी के साथ गयन तक रही वहार रन नहीं मिलेगा एक और यापेड़ गयन प्रेस क्या जुआत है तो इस भी जब लेकर के लोगेड़ सब्सक्राइब कर चुके थे बहुत अच्छे रणिंग के साथ रन पूरा किया कि अच्छा सोट के लाहे इसमें चलोंग आफ के उपर से बीचे खिलानी लेकिन है के टतर खाने के बाद गेंद चली…? बांट लाइन के बाहर उनका बोहती बहकतर आजरा हमें देखने को côngिल जिस प्रकार से इंतजार किया था गेन का केच करने के लिकिन केच हुआ नहीं और गेंद बाणड लाइन के बाहर को झाल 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 के लिए बहुत ही बहुत ही बेठरींशिक्सर हमें देखने को मिला 15 पंदर पंदर यहोगे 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 कि अजय दो आपका कि अपका कि अपकार इसकी कुछ आपका है अब गेन बाच तो यार रहा कितना अब दे बॉलिंग मार्के उपर हमर फारेंट के और से इस्टाइक के पर बले बाच इस पर फिल्ड किया और विकेट मिला यहां से एक अच्छा सौट के लागा था रिवसीप में उसके बात रहें दूसरा के लिए और विकेट मिला एक और विकेट तो सकते हंrama कैसे पर रहें पर विकेत के लिए झाल झाल प्राइज करते हुए बहाती ब्यातरी ही आपे दो वर की समापती हुई पावर प्लेके झाल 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 कि अब दावत लेके तो ओवर खतम हुए स्कोर कार के ओपर उन्नीस तरण बने एक लिकेट के रुक्सान के बाद बढ़ी रेंग बली इलोएंग कि वाइट के ना दिया जाएगा एक अतिरिक रेंग जरू जोड़ेगा यहां अंसाइट के ओपर रेंग चली गई थी एक अतिरिक के साथ 20 रेंग बन चुके पावब लेक खतम हो चुगा यहां से फिलिंग रिस्टिक्शन खुल चुका है अब तीसरा वर दगतिके पर विदाज दाउन ग्राउंड के लाइट मिश्य लोवान के लिए सामय तीज के खिलाड़ी जब तक सिल करते यहां से पर दोड़ी तो किया जाए गयां बाच किया और एक रिन पूरा किया दोलोवले बाचों ने एक के साथ 20 रेंग एक रुक्सान के बाद ओन बटीसरा अब अच्छे पठेल और संजयी अच्छे में अच्छे समय मिला था इंतजार किया और गयां को लॉनिक के उपड़ सब्सक्तर इसके पर इफिछला जो 6 के अच्छे का फी ठरेकपरिगा सब्सक्राइब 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 प्रेदन के लिए जो लॉंग लेक्ट के उपर सिक्सल लगाया था इस बीच मिडविकेट स्क्रेले के बीच में लगाया बहुत बैता इन बले बाच के लिचित बाद आशा बरिया सिम्गर को अपेस कि अपार के लिच्ट वैप्ट वैज लगाच विच्ट तेन वरकीट सम openness के बार तो आट का हर आट रेंदर करार है अब तीन और समप तीज़ गया के लिए किस प्रेकार से गैन बाजी और किस प्रेकार से बलेबाजी की जाए अब आने वाला सवाई बताएगा कौन जीदेगा कौन आरेगा वो तो यहां से हर प्रेडेक्शन फेल है क्योंकि यह प्रेश क्रिकेट अनिस सीता दे बड़ा केल है परिमल पठेल और रसंजे इनायक दोनों विकित के उपर मौचुद है आपने बॉलिंग मांके ऊपर अमाल दूर वान चोर से निराओ निराओ तईयार आपने बॉलिंग मांके ऊपर इस वीडिए बाउंग लाइन के उपर लॉंग मेरे पूसिन के पर फिल्ड किया और विकेट की पर एंग के उपर थोकिया जाए तब तक एक रण अब एक के साथ स्कोर कार के उपर तो पीस रण दो विकेट के नुक्सान के बाद चौथा ओर प्रगती के उपर है जासे कसी हो यह विरिवाल आको तो हुआ है जाना में आपने लुखाने करद के लिए और कर्दी दो पुआ बहुत ही अच्छी रेनिंग बिविशाथ रन पुरे की है बहुत अच्छी यह इस में इसे कट करने का प्रयास किया था अगर गैन की लंबाई थी वहां तक खेलने के लिए अगर आप जाओगे तो सीधी विकेट कीपर की पास गैन जाएगी वालोड लिए बहुत ही बहुत ही बैतरी यहां पर प्रिसल्स ऑप माई हमारे अमपायल सर शक्ति श्रंड देखें तो पर यहां इस में इसे कैस का कॉल है लेकिना ची दूरी और यहां पर कैस की मंजूरी भी झाल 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 l जैने सर अगला मुकाबला यहां पर राउल फाइटर 11 वर्शी सर राज अब राज 11 की बात की जाए तो फिलाल देखा जाए तो फिलिंग के उपर है ग्यांर अच्छी एंटी इसमें चलसी दी विकेट कीपर के पास चली गई बहुत ही बैटरी ना लेंथ ओन लाइन के साथ गैन बजी करने का प्रयाज करते हुए याँ से लिग राओ इब गए अग्वाण अग्वाण कि कि अफ्टम के पर वाइट कि रहा दिया जाएगा तो एक तिरिक रंज रोज होएगा यहां से सिंगल के साथ स्कोर कार के उपर 37 रंटी निकेर के नुक्सान के बाद और चौथा प्रगति के उपर है अब निरोव अपने कोदे का पहला पारी कि ओर से चौथा और अमरिबूर वाले छोड से अब तक बहले पाज को हाथ खोलने का मौका नहीं दिया है निरोफ ने लेकिन फिर से एक बार गयन ने फैसला कर लिया विकेट के पास जाने का नीरव ने एक और खतम किया चार रन दिये एक सपलता चार की एकोनोमी चार अब आने वाले 24 गयनों के ओपर 35 चाहिए 24 गयन 35 रन झाल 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 आपको एक सो एक रूपया दिया जाएगा गेन आउट आप पक चली गईएट अप्लीड सर्थोड़ा लाने में मदद करेंगे किसने देखा है तो बदाएंगे तो आपके हम्में सुख्रे गुजार रहेंगे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो का कर दो करेश्जा और दूख किसित कर दूख अब यहां से दिखा जायें तो सब्सक्राइब को रुका हुआ फोड़ी सेवन तीन के रुक्षान के बाद पाँच ओवर की समाप्ती हो चुकी है अब अठ्रा गैनों के ओपर 25 रन देखिए पिछले मुकाबले में अठ्रा गैनों के ओपर 30 रन चाहिए था और यहां से राहूल फाइटर के गैनबाज ने अच्छी गैनबाजी की थी और मैच को चीता था अठ्रा में 30 यहां अठ्रा में 25 चाहिए अब क्या होगा वो आने आने वाला समय बताएगा लेकिन जो यहां अपना पैट्रोल का पैसा करक्ष करके मैच कर्क रसस बातागा वन आन आने पा पिंता होगा होगा झाला समय जो तुचिज आने लेकेम बताश करसं nie वहां होगिए एंट, और श्राम जो आ अजय तुचवा झाला नां सान से बतां आर्च में 15full केनल ब Crisis झाल झाल करना मतलब अपने आपने एक महानता है बल्लेबाच को गहरी सोच में डाला था आगे जाओ या पीछे जाओ उस रकर की जैन थे और उसके बाद आए योड़कर बंदे आए के जिसको संबान दिया और कुद फॉलो थो फिल क्यान नी रहूं एक बहतरीन गैंबाच के रूप में नी रहूं ने पहले और में चार रन एक सफल था बहुत ही बहतरीन गैंबाची की थी जैसे दिखा जाए तो हमारे प्रिंस ने भी अच्छी गैंबाजी की थी विछली और मेंच को जिदाया था अब गैंबाची तेजर वापा सबने बॉरिंग मार्च के उपर अब बहुत माफी दूली गैंबाची देखिए 16 गैं 25 रन अब 18 में 25 था अब 16 में 25 समी करां बदल रहा मेंच बदल रहा है संपर्क हुआ लेकिन यहां एकी रन मिलेगा बहुत ही बहतरीन बनना पड़ेगा सही लेंट ओर लाइन के साथ निरव यहां पर एक मसीहा बन कर तीन गैंड कर चुका है अब तीन गैंड के उपर एक रन बना है यहां दिखा जाए तो 18 में 25 था अब 17 में 25 था अब 16 में 25 थ है यह एक रन बना है तीन गैंड के उपर ना साइक के उपर संजे नायक नायक बनना पड़ेगा यहां पर मैस चीपाना है तो संजे को यह स्याव पर क्यान गई भी लिकित के संजे नायक मैंने कहा नायक बनना पड़ेगा और वही नायक बने एक और सिक्सल लगाएंगे तो विमल भाई जुचुआ की और से 101 नकत पुरसकार मिलेगा मान भी मिलेगा संमान भी मिलेगा लेकिन एड़ी चोड़ी का चोड़ लाजबी है बीना मेनत के तक तो ताज नहीं मिलते हैं अब नीरव सब्सक्राइब कर सकते हैं अब सेर के सामने सहा सेर अब संजे नायच इक्सल लगा सकते हैं तो नीरव याद डॉट गैन कर सकता है कि अपर जरूर की गए लेकिन संजे भाई अगर अधरिक्स इक्सल लगाएंगे तो सुनिल भाई ड्याप्रोंगे शर्पंज जुच्वा की और से एक हजार एक रूपिया मिलेगा एक हजार एक पूरा मिलेगा अलो कि अ कि अ कि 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 अ कि अगर के पास अगर संजय नायक है अज़कि नो थांट तो सुनिल बाय डाप्रिटिस सर्पंस की और से एक हजार बया मिलेगा कि देखिए को और बेतर इन गैन केतन ने केतन की बात करें तो आज से पहले मुकाबले में केतन ने अच्छी बल्ले बाजी की थी एक 6-3-2-4 एक तो अच्छी गैन बाजी भी कर रहा है देखा जाए तो अब तक एक आसर ये तीन गैन कर चुका है 10 रन दिए एक सफलता उसके नाम के उपर है इतन वर्सिस संजीन नायक अब कौन की इसके उपर बारी 17 रन चाहिए देखिए इस बीचे यहाँ देखे डायरेक इप बहुत ही ब्यातर इन और रुक्सद लेंगे यहाँ से खेलाडी रनाउट की रिक में विकेट कीपर ने पीची अच्छा गेदर किया उसके पाद भूट किया डायरेक इपर झाल झाल देखे यहां से बहुत ही बैतर इन बाजी के चन द्वारा वसंजी पटेल नहीं बल्लेवाच के रूप में पाउच चुके है देखे चाहेगे उपडर और पीचे लोगास का खेलारी इंट्रेस्टेड और कैसे बैक तो बैक दो सपलता है यहां से कितने वाप्सी करवाई ने शुए जो गाना बजाया था सीत और सीहच के वाई उसी प्रेकर से एक अच्छी गैनबाजी यहां से केतन पटेल इसलिए केतन पटेल द्वारा आगास किया जा रहा है जो पसिले कि साही से लिखते हैं प्रेजादों को उसके मुकदर के पन्ले कभी कोरे नहीं हुआ करते एक बहतरीन गैनबाजी अब तक दो विकेट लेख चुका है अब साथ गैन सत्रा रन अब यह वाली गैन बहुत ही नीना एक है साथवे नंबर वाली बहुत डेंजर होती है अब केतन चले हाई डेकलिप के साथ केला लेकिन सीधी विकेट कीपर के पास एक बहुत ही बहतरीन नफीतों ली गैन बाजी यहां से देखिए मैडन विकेट अवर और दो सफलता विडाउट रन के केतन ने गैन बाजी की उसी प्रकार से एक मैडन अवर यहां से किया था आजए इन गैन बाज बनें अब छे गैन सत्रा रन मैच बदलेगा अब रूख बदलेगा उनीजेता बदलेगा कौन बदलेगा वो तो आने वाला समय बताएगा छे गैन का खेल बाकी है अब अब गैन सत्रा रन यस आए बेकर गैन सत्रा रन बेकर गैन सत्रा बेक्मा दूख अब दलेगा अब पाज गैन किया रहा एक और एक पंद रही है अब दूरी कितनी मिलेगी पीछे एक खेलारी और अच्छा कैच देखिए यहां पे बहुत ही बेहतरी ना लॉट किया ता लिए झाल अगर दो सिक्सर लगेगा तो कमिटी के और से पांच हजार रूपया यां स्पेश्यल प्राइज जो गरेलू के के टुम आगल से खिला करते हैं अब पांच हजार छोटी मैं कही जाती वापी जाना परते हैं एक महीना दस अगर के लिए ते पंद्रा दिन का काम होगा पुल्टोस गैंटी इस पेश्यल स्वाट साइन लेकिन इसा में गैन को रोका गया फो किया लेकिन तब तक एक रन चुरा चुके थे बहुत अच्छी रन इक बेट्वीन एक सिंगल रन के साथ अब तीन गैन दस रन तीन गैन दस रन क्या होगा यह देखो आज के दिन का यहा अब तीन गैन नाव रन तीन गैन नाव रन कौन सिदेगा कौन हरेगा सब की दिल की धर्कने स्टेज होती हुई गैन माच तयार वीराच पडेल कि अब अब में इसमें से किनारी इंटेशेंड मी विगेट का और चाकेट्स देखिये मैच कभी भी रूख बदल सब्सक्ता है एक सिक्सा लगा था तो लगा कि यह लग जाएगा रन लेकिन उसके बाद दो विगेट चले गए करें अब करें करें जाए कि अब करते अब तिन के लिए आने वाला समय बताएगा लेकिन पीछ्ण नंबर के उपर बेजा गया एक दमकम रखते हैं सत्रा सारे सत्रा की अवरेज से कहले वाले बलेबाज है कपिल आज कैसे बलेबाजी करेगा वह तो आने वाला समय बताएगा फिलाल गैनबाची के उपर वीराज का पलड़ा भारी देखिए अब दो गैन नौरन दो गैन नौ अब यहां से कोई अथिरिक गैन नहीं होनी चाहिए अब विराज से चले कि अब देखने को मिला राज 11 बिल्वारा के कप्तान से निवेदाने प्रिस करके जाएए माधने प्लेइंग 11 दिशेगा राज 11 बिल्वारा आपके कप्तान से निवेदाने टॉस और प्लेयर आप दो मैच केतन पतेल बहुत ही वेथरीन परफरमस रहा केतन कचीन होने दो और में दस रन दिये एक मैडन अवर किया और दो सफलता हासिल की वो केतन पतेल को मेलब दो मैच का पुरस कर दिया जाएगा झाल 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 दोनों टीम के 12-man commentary box में कंपल्सरी है अब गयन बाजी कौन करेगा और दोनों प्रादिक बले बाच कौन है अमारे स्कोर को पता होना चाहिए यह सर राज 11 बिल्वारा के 12 में पहुच चुके है अब यहां पर तोड़ा सा परिवर्तन देखने को मिल रहा है लास्ट मुकाबली की बात करें तो राहूल साइटर में रहूल ने गैनबाची की शुरुआत की थी इस पीचे नेहल गैनबाची की सुरुआत करेंगे नेहल के उपर कप्तान ने बरोसा जताया है विस्वास जताया है अब नेहल तयार और बाया हाथ के बलेबाच टाय के पाल देखे नो लुक का प्रयास लेकिन पैड के साथ गैन डख रही कोई रन नहीं कर रूख तयार करता है मैस का पज़ तयार करता है कि देखिया हाद लेन और वाइट करा दिया किया यह सर हमारे स्कुर्ले के पैर अनिलाइक बहुत ही प्रेजर्स आप माइंड जिनोंने देखा कि कैन का भी उपर से गई थी और एक साही सैसला जब भी जैब में हाथ डालत कर किकेट के कानौन की कीताब निकाल कर लोगों को सुचित करते रहते हैं थांकियू सर अपका बहुत-बहुत आबर क्या गैन थी इस बीच कॉरिडर के उपर टपका आई है इसी गैन को क्रिकेट की पासा में आरफ़र रैपर गैन कही जाती है इसी गैनों के पर रन बनाना मुस्किन हो जाता है यह वाली गैन थी इस बीचर नेहल की रैपर गैन कि देखे अच्छा सोट बहुत व्यातर इन सोट सुरेस लेना वाला और क्यों पर इस मेंच एक्सरा कवर को टर्गेट किया ठर्टी आट सरकल के खेलारी को बेड़ा और गैन माउग लाइन के बाद चार रन के लिए अब चौके के साथ निकिल लिया आगास किया एक कि बहुत अच्छी गैन बहुत ही अच्छी गैन इसमीच लेंफ गैन थी और सीधी विकेट की पर राहूल के हाथों में कोई रन नहीं को एक सती नहीं बिन्दी गैन थर्टिया सरकल के अंदर साथ खेला रही है और दो खेला रही दीप बांग लाइन के पर एक मिट विकेट्स करने के बीश में और एक वाइड लॉंग ऑन के उपर देखे तिलिंग के अनुसर गैन बाची करने का प्रयास करते हुए यहां से नहल बहुत ही अच्छी लेंथ ऑन लाइन के साथ सूझ बूझ के साथ हमें गैन बाची देखने को मिल रही है रन बनाने की चेश्टा को खारिस करने का प्रयास कर रहे है बहुत ही बहतरीन पाव में दलता हुआ दो लुक का प्रयास लेखिन याप पे बोल्ड आउट किया युमिस आइधा इस प्रेकार से बोल्ड आउट करके नेहल ने अपना पहला विकेट लिया और आपने थीन के लिए पहले सपलता दिलवाई पांच रन के उपर राच 11 वालों को लगने वाला पहला अचेट का धिए पांच रन स्कोरकार के उपर पावर प्ले का पहला आवर खादम हुआ नेहल ने बहुत ही नफितो लिए आनबा जी की पांच रन दिये एक शफलता इंक ओवर प्ले का पहला वर खादम हुआ अब करना रेट भी पांच का अब रहुल गैन बाची के उपर और स्टाइक के उपर जैराटोर देखे ट्याप किया इसमें से ट्याप किया बहुत एच्छा पिजल्स ऑप माइन गैन को लेखा बहार निकल वाई थी स्पीन के साथ खेलने का फ्रयाश किया लेकिन सीधी फिल्डर के हाथ में गई और यहां से रन बनाने के चेश्टा को कारिस्किया बहुत अच्छा फिल्लिंग पर्फरमंस या राउल फ्राउल फाइटर दो मुकाबला जीत चुकी है काफी फॉर्म हैट इंड देखे उंगली गुमी और गैन ने हरकत की और सीधी विकेट की पर के पास कोई रन नहीं कोई साथी अच्छा नहीं अच्छा यहां से बहार निकलने का प्रयास किया था रहूल ने और सीधी विकेट कीपर ने गैन को गेदर किया लेंध अल लाइन के साथ गैन बाजी के सुरुवात पीछेले मुकाबले में एक बहुत अच्छी गैन बाजी हमें रहूल की देखने को मिले थी जिसमें दो और में चार दन और चार सपलता हासिल की थी अब रहूल तयार अपने बॉलिंग मा के उपर और स्ट्राइक के उपर जैरा थोड़ एक अच्छी टूनामेन काफी स्पॉंसरों ने हमें अच्छा सपोर्ट किया है यहां स्पॉंसर की रूप में और इस टूनामेन को आयूजक किया है हमारे सभी आयूजक की बात के रहे तो रहूल वारीफुरिया जीतू कांजान राकेस स्विछवा विकास कची गाम विकास बिनवाला अक्सरी नवेरा संजय वारीफुरिया और राको चड़वई संदीप वारीफुरिया और रिपेस उर्थवे दीपो वातल के और से एक अच्छा आयूजन चेंपियन होने वाली टीम को 44444 प्लस ट्रॉफी और रनसब को 33333 प्लस ट्रॉफी यहां दी जाएगी हमारे स्कोरर के रूप में यहां पी उसने बहुत अच्छी भुमी का अधा की और विक्रान्थ एक अच्छा ओनलाइन स्कोरर यूटूब की बात की जाए तो वचसल पटेल चैनल को आप लाइक कर सकते हो शेर कर सकते हो जिसके ऑपरेटर मीट पटेल कैमेरा में तनई जो गणदेवा से भिलों करते हैं और अमपायर की बात की जाए तो चतीन पटेल सर अनिल नायक सर और समिर पठान सर और कॉमेंटर के रूप में मैं कॉमेंटर राचवार और दो दिन तक आप लोगों से चुड़े थे हमारे बहुत ही करीबी दोस्त सरफ्रास मकडा सर अब डीजे की बात करें जो डीजे निक और डीजे क्रिमिनल और फोटोग्राफिकी बा कि पुरा साथ रुका गया मैच को कि स्क्राइब तो विकेट के लागया था इसमें स्क्राइब की निशा में पीछे खिरा रिथा बाउंग लाइन के ओपर फिल करने के बाद त्रोकिया जाए तो एक रनपूरा किया कि अच्छा पाइज़ बाचा है त्राइक के ऊपर त्रुम मैं पूरी लंपाई वाली गया है यह वाली गैन के उपर बल्ला जरूर चलाया पैर जरूर आगे निकाला था इसमेच भले बादने लेकिन संपर्खवा नहीं और विकेट कीपर के उपर गैन को गेदर किया कोई रणने को एक सथी नहीं एक और रड़ दोड़ गैंट कि देखिए कैश का कॉल है स्क्रेलिक बाउग लाइन के उपर था और कैश ड्रॉप देखिए काफी उपर थी बहुत सारा समय मिला था लेकिन यहां कैश ड्रॉप हुआ और एक सिंगल रण यहां से लिया सिंगल के साथ दो अवर की समप्ती होए स्कोर कार के उपर सात रण बने एक विकेट के नुक्षान के बाद राच 11 बिनवाला वर्सिस राहूल फाइटर के बीच में मुकबला केला जा रहा है जिसमें दो अवर समप्ती होए पावर प्ले यहीं दिसिक्सन को जाइगा झाल झाल प्रिंस को सामिल किया है ग्यान बाची के उपर अब देखें आगे आने के बाद आप को लिए लोगन को तर्गेट किया और ग्यान सीदी आउलाइन के बाद से रेंड के लिए या क्रेकिंग सिकसर कोचे के साथ सीधा डोडिया और यहां से एक रन और मिलेगा एक सिंगल के साथ स्कोर काड़ के उपर जरूर बड़ोत रहोगी अब चौदा रन वन्चुके एक लिकेर के रुक्सान के पाद अवर्ड की बात की जाए तो अवर्ड नबर रती स्ना प्रगती के उपर देखे इस में विकेट के उपर बहुत ही रहता दिन्याद कैच्छ को सकता था लेकिन कैच्छ ट्रॉप हुआ देखो यहां दो जीत मिल चुकी नहीं उसके पाद ऐसा लग रहा है कि थोड़ी सी यहां राहूल स्वाइटर की तीम पुड़ा लेजिनेस बताते हो दूसरा कैच्छ ट्रॉप हुआ देखो कहते हैं पकड़ो कैच्छ जीतों अगर नंबर वन बनना है तो मेहनद करनी पड़ेगी पसीना वहाना पड़ेगा अब इस बीच कवर की निसा में खेला है पीछे बहुत अच्छा फिल किया जब तक फिल करने के बाद थो किया निहल सीधा गॉलारें के उपर रन मिला एक सिंगल सिंगल के साथ 16 नेग्रिकेट के नुक्सान के बाद जेके लोगान के उपर और संपक्स ही हुआ था और गेंड माउंट लाइन की और चेरन के लिए बहुत अच्छा सौट और चे के साथ इक अच्छा स्कोर को अग्रसर करने का प्रयास करते हुए बाइस रेंबल चुके especially दिए अ थिO झाल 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 देखे यहां से गैन चली गई काफी रफ्तार के साथ है बाउंड लाइन की और फोई से मिस्फिल और नतीजा चार रण क्योंके के साथ सीधा स्कोर कार के उपड़ के उपड़ सब्सक्राइब अच्छी गैन ती अच्छी गैन इसमीच सीधा विकेट की पर थोड़ा सम्मिस कर गए लेकिन पाप्सी कर चुके थे बल्ले बाच अधिके पूरी बॉड़ी को जोग दिया था यहां पर देखे जब कोई भी खेला ने घ्राउंड के पर ध्राइव करता है और जो मुट्टी क कि खुस्बू आती है ना उसके सामने फोग नहीं काम आता एक खुस्बू ब्याटी ब्यातरीन रहती है उसका मैसूस के तन ने किया अगर अगर सलेनित देंगे तो हर रिक्रिट का पाथ्सोर पिया सुनिल भाई द्री के दिच वाडियोगा टेपिटी से सद्पस्च किने बाई के यूर्स से पाथ्सोर प्या मिलेगा इस अवर के लिए पाइस है नीद के लिए इत के लिए स्पेशल प्राइस है सुनिल भाई जाई राकोर है अपको पाथ सोर गया मिलेगा दिपेस भाई क्यों से दिपेस भाई और से लिपा अवाकल देखे लोगान को टारगेट किया अवर पीछे खिलारी है लेकिन तपकाने के बाद थील कने के बाद फ्रो किया गेंबास के और एक रन पूरा कर चुके थी एक सिंगल के साथ स्ट्राइक रोडित किया और स्कोर कार के उपर 25 रन एक रिकेट के नुक्सान के बाद कर दो कर दो कर दो के साथ स्कोर कार के उपर तीस रन पूरे वे एक रिके रुक्सान के बाद अब पूरे वे एक रिके रुक्सान के बाद अब प्रिंस नहें गैडबास के रुक्ते अपने कोदी का दूसरा पारी के और से पांच वा प्रिंस ने पहले ओवर में बंदरा रन दिये थी कुछ शपलता असिल की नहीं थी प्रिंस सेयर अपने बॉलिंग आके उपर और स्टाइक के उपर चाहिए राकवड़ अच्छी गैन थे इसमेश यहां से कोई रहने को एक सदी नहीं है यहां से वापसी करवाई एक बिल्ड गैन के साथ बहुत अच्छी गैन बहुत ही अच्छी गैन पूरी लेंब के साथ गैन किया था इसमेश प्रिकेट के उपर गैन को रोका गया एक और अच्छी यहां पर डॉट गैन के साथ प्रिंस के अच्छी शरूवत पहले वर में पंदरारन जरूर आये थे अब उसके बाद इस अब गैन बाच तरिया अपने बॉलिंग मार के उपर प्रिंस पठेल बजरेंग बली 11 और अच्छी स्पोर्ट 11 के बीश में तॉस किया जाएगा आखरी मुकाबला दाउन डग्राउंड के लाइस मेचर पीछे के लाड़ी लेकिन नहीं रुख पाएंगे और ग्याई बाउंग लाइन के बाहर जमीन के साहरे बहुत ही व्यातरीन चौका बटोरा और चौके के साथ स्पोर्ट देखेंगे इस मेचर फिर सिट डाउन डग्राउंड मिट्विकेट के लिशा में पीछे जब तक फिल करने के बाद थ्रो किया जाएगा इन बाच की और यहां से रन एक पूरा किया दोनों बले बाचों ने अब अच्छतिस रन बन चुके हैं यह पाश्वा अवर्ट प्र करेंगे तोस किजिए वग्याना में राहूल के नीचे और बहुत ही बहतरीन तरीके से कैच किया अब पाच अवर के माच्छ पिर्शन दोविकेट के रुक्षान के बाद इसमीचा यहां से जो राज्च इलेवन दिल्वारा के कप्तान ने एक फैसला किया था दोसी था और पहले बल्लेभाशी करने का फैसला कुछ सभीने से दिखा जाए अगर रहूल की गैनबाची के उपर कोई भी बल्ले बाद जब तीन शिक्सल लगाएगा तो सुनिल भाई डैक प्रिडियर सर्पंट जुजवा की ओर से यहां पर देखा जाए तो मान भी मिलता है सनमान भी मिलता है लेकिन उसके लिए एडी चोड़ी का जोर लास मी रहता है यहां पर काफी बढ़िया ग्यादबाजी रहुल भाई की और से लोई के जो है डिक लेके तो वीवर भाई की और से एक हजारे का इनाम इनाम जारी हुए है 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 अब ग्यादबाच त्यार अपने बॉलिंग मां के उपर अराउन अब थर्टी सेवन लॉस अपड़ टू वीकेट 6 तो वर इन प्रोग्रेस अब्ला क्रिकेट राउन के उपर एक बहुत ही बैटरीन आयरजन और सफल होने जारा है यहां पर यहां पर काभी वड़िया ग्यादबाजी काभी वड़िया ग्यादबाजी इन शिक्सर अगर राहूल की ग्यादबाच के उपर खोड़ी बलेबाच लगाता है तो सुनिल बाइट डैप्रिटी सर्पंच शुच्वा की और से 2100 रुपया नकट प्राइस है अब देखा जा बाड़ी और अग्यान को वहां से रोकने का प्राइस जरूर किया लेकिन नहीं रोक पाई चौका जरूर मिला दिखिए इसे कहते हैं एक तौफा स्क्वार लेक के बीच में से गैन चलिगे बाउंड लाइन के बाहर आओ डपक सी ओ लेडर लेक के वेजा इसमें सेरन देखेज में चा यहां पर प्राइस जरूर लगा था राहूल की गैन बाची के उपर लेकिन उस प्राइस का फाइदा नहीं उठा पाए और इसा रहा लेक बाई का इक अतिरिक रन के साथ स्कोर कार के उपर और अर्टालिस रन दोविकेट के नुक्षान के बाद छे ओवर की समापती और अर्टालिस रन बड़े दोविकेट के आपकी करन रंडेट और प्रोजेक्ट स्कोर यहां से 64 चौसेट तक जा सकता है यस दीजे यस दीजे तॉप इडली यह इसमेशन पीच्छे क्या दिया फाइल एक के ऊपर रहे प्रिंस जब तक ठोकिया जाए अंदर हम ठोकिया अगले मुकाबले का टॉस बजरेंग बली 11 और अक्साइप स्पॉट 11 दोनों टीन के कप्तान प्लेंग 11 के साथ टॉस करेंगे यहां से साथ वावर प्लकती उपर है कर दो है कि देखे इस पेट जोड़ी गयान के थी और हुक कर दिया डिप स्कालेक लेक्र गयान चलेके बाउंट लाइन के बड़ा गुलुत तब अबरा शिक्सर रबल स्टेम लगा गर बेजा चे के साथ वैलकम पिप्टी और स्कोर करने वाले गयान बाच बने है और बल्ले बाची के उपर भी अच्छा दमखम दिखाया है पहले मुकाबला जरूर हारे थे लेकिन उसमें अच्छा परफॉमस राथ था अब ए देखे चौके के साथ 69 प्रन दो विकेट के नुक्सान के बाद साथ वावर प्रगती के उपर है अब नहल तैयार एक और छोटी गयन लेकिन इसमीच मीटरी के उपर तीचे खेलानी जोई गलती नहीं कि सीथे हाथ में गेंचे नहीं के थालन नहीं हुई बल्ले के मिडल अब दन हुए थी फोलास अउपर हैंजल के और लगिती स्प्लाइस के उपर और यहां से विकेट मिलता हुआ विके नबर तीसरे का पतन हुआ अट्थाइस दन बनाए दो सिकसर दो चोके और दिर्सों का स्टाइक रेट के तन पडेल अंतर अंचल के लिए और के अब हुआ अब तो त्या इत्युक्त सफा तक्राइब हैं नियुक्त इची में चलाते ही आकास बादी क्या मंचम बना के अकाता फिल्लब पोजोड और रिकेता पतन आते ही वापस प्रविलेंटी और बेज दिया कि गिर्वें तॉर ये और ये झीजाय कात्व है प्रविलें ये खाये है विकास अब च्राइक में रहेंगे खुली होई जगे खुली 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 को मिल रहा है यहां पर अब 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 इस अब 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 को लपका का अब का पर खुब शुरा थी यहां पर इस इनका मुझाई आधि यहां देखने को मिल रहा है यहां तो कि इसमागती अब जो कोई हीरल का स्थान देना रहे हैं मौक अब अब कर देखने की रूट ने बुने का निबार रहे हैं अभी खुब शुरर गेंवाजी हो रहे हैं अभी तक तो एक सफर का प्राक्ट किये हैं जो के अब अब करेंगे मौक कि अधिक की अभी आक्री रफ्ता चल रहे हैं पहुति वरया किन बाजी अंब किसा रही है तो अब अब स्पान लेने आरे हैं अक सही हैं अब कासे स्ट्राइक पॉट्ट आवड़े लगे वाला यह जटका राज 11 बिन्वारा अब तक मांड के रखा है राउल फाइटर्स ने जो के लेट किफाईटी बॉलिंग कर रहे हैं अब तक अभी हैड्रिक ने सामना करें रक्स ही यहां पर जो के जोड़ से मनना पुड़ेगा अब सामना करें चका विकास विकास जो हैडिक छक्ते लगाएंगे तो इनाम की बारी से हो रही है यहां पर यहां पर पहली गैल बहुत ही बढ़िया काथ खुपकाई त्य रहे हैं हमें फोलेट की ऑंसे अब हम बल्ले बाजो को बाण के रखा है अब्स कर्ण करते हैं कि पक्से काती कुपसूरण गेल बजी काती कुपसुरा बज्ञें की रखा एक करना परोलेगा यह आने वाली अख्री गेन रहेगी कितने रन बुटोर दुबाएगे जो के विकांस है साइक पे और गेलबाजे पे रहेगे लीट आख्री गेन इंस पारेगी जो के वह उठा दिया है फिल्लरों के रहें का लंबा तो के आगे वन बाउंस जो के गेन को गिदर करेंगे तब तक लोड़न चुदा लेए और और कि समापनी है झाल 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 पर टास करें लेवा मादे इननती आउजन कमिटी तम ने इन्वाइट करें रही छे तो समाटे तो प्लेस तॉस करें लेवा मादे प्लेइंग लेवन जोडें थेंक्यू अब शिक्स्टी फॉक मतलब चौसट रण बने बजीत लेके लिए पैसेट रण का टारगेट है शिक्स्टी फाइव का अब एपैसेट किस पेकार से कैसे बनेगा वो तो आने वाला समय बताएगा फिलाल यहां पे दोनों प्लाइंबिक बने बाच विकेट के पर पहुँच चुके है गैन्वाज भी तैया है अपने बॉलिंग मार्क के उपर हमारे फारेंड के और से गैन्वाजी की सुरुवा अब यहां से रंड बनाने की चेश्का को खारिस किया गया एक बहतरीन पर्पोमेंस अच्छाता प्रेंस का लेकिन रोकने का प्रेयास किया एक बिंदी गैन के साथ सुरुवात हुए दिखिए जब नेहल ने प्रेली गैन की थी तो डॉट थी मदलब नेहल का पुलर अबारी था तो इसमीच यहां हिरन का बारी है प्रेंड डॉट फुल्टोस गैन थी लेकिन उसको सही नस्यद नहीं दे पाए वह कहते ना प्रेंड ने उटा पाए और शॉट स्क्रेल लेके उपर फ्रिल किया गया एक अच्छा पर्फर्पोमेंस कि यह वापस अपने बॉलिंग मांके उपर ही रहें कि देखे गयन हमें इसमें चलोफ चिया लोग ऑफ बाउट लाइन के उपर और पीछे एक बैतरीन नजारा पेश किया इसके लाड़ी ने कैच किया उसके बाद अपने बॉनी मेलेंस बनाए रखा और विकेट का पतन एक अच्छा कैच अब प्रिंस को जाना पड़ेगा व प्रिंस आट कार्षिक मेलें करी किया जयुक मेलें 1,000 Keopad म X Signalee किया मेलें 45,000 Keopang 5,000 Keopad म Yt Glad program this one oh cat पर यहां से एक अच्छा पर्फॉर्मंस समय देखने को बिला नए बलेबाच के रूप में राज पटेल इस वैल स्क्राइल एक साथ स्क्राइल के पर खेलाडी रन नहीं बनेगा बहुत ही चोकन ने विकेट कीपर ने बहुत जोर से आवाज दिया था गैन को रोकना पड़ेगा डबावा नाने का प्रयास इसने कहते क्रिकित की बाचा में जिसे हमारे अजिसर की बात करूँ ना मन स्पेल नतीजा एक रंड बाइस कजो का फास्ट पूरा कर लिया जैसे अंखों से काजल चुराया जाता है उसी प्रकार से रंड चुराया यहां से एक सिंगल रंड प्राहुल पहुंच चुके है तेटीस रंड बनाया था पिछली पारी में राहुल ने जिसमें दो शिक्सर चार चौके बहुत ही सुच मुच के साथ एक सुजिय कुमर वाला स्काई देखने को मिला था कि रिवर सीप में इतना जाका देखिए सालाक लामरी वाला काम किया फॉर्टोस गैन थी और हलके आतों से मोड दिया गली के उपर गैन बाउन लाइन के बाहाद चारण के लिए एक गली बहुत डैंजर चीज होती है चौका बोतरा डीजे झाल रामरी जाचा जाओ गर आतों से बाहाद लामरी झाल जातका देखिए सागने को मिला झाली जातका रामरी प्राण भाद रहाद जो कि रिवर भाली नहीं को कि कि र हम आप सावारत। झाल झाल जीतने के लिए पैसेट रन का टार्गेट है बहुती सूजबूच के साथ या पारी को रोटेट करते हुए इनिंग को रोटेट करते हुए दोनों बले बाच दोनों रिवर्ट रिवर्स इतने के चौका जड़ा है के तन पठेल फिर्की गैन वाज है देखिए के तन पठेल इस प्रकार से गैन को इसे मों के सामने दोनों हाथ से पकड़ते इस टाइल रविंद्र जाड़े जागा है उस टाइल से गैन बाधी कर रहा है है जैसे स्टार्ट करता है जैसे सुरुवात करता है वो जो पोस्चर बनता है देखिए वाला पोस्चर रविंद्र जाड़े जागा मनना पूड़ेगा देखे कवार थर्डिया सरकल के अंदर कोई करती नहीं इसे कहते हैं केतन और बहुत ही ब्यातरिन जीपने के लिए जुनून चाहिए जिसमें उबालो ऐसा खोन चाहिए वही काम करता हुआ केतन और सफलता दीजे कि अगर देखे यहार राहूल फाइदर की बात करें तो नौव रनो के पर दो सफलता ले चुके हैं जब यहां पर राहूल फाइदर गैन बाजी कर रहे थी राज 11 बिन्वाडा का भी नौव रन हो था और दो सब्सक्राइड गये थे अब इवन बैलेंस मैस है यहां से एक को रुकना पढ़ेगा एक को समय देना पढ़ेगा मैस जरूर बनेगा कितन कि फिलिंग का मुएन ना करते हुए यहां से संदीप पडेल जरूर मेंट अच्छी गैन बौध ऑची गैन इस मिच्छा फ्लैट किया था और चुक उपर अभी भी रुका वां स्कोर दोई के रुक्षान के बाद आधा नमबर दूसरा ना पहुपने का कि अब यहां से बहुत ही बेहतरीन की मुकाबला रोमान चक मुकाबला मज़ा जरूर आएगा अगले मुकाबले का भी तॉस हो चुका है बजरंग बली 11 ने तॉस हीता और पहले फेल्ड करने का पैसला किया और अकसरी स्पोर्ट 11 को बैटिंग के लिए इनवाइट किया है अब दो दो टीम यहां से स्टेटेजी तयार करती हुई कि कौनसे कौनसे के साथ मैच खिला जाएगा और कौनसा आयोजन किया जाएगा अब वो तो आने वाली मैच में पता चलेगा लेकिन फिलाल यहां जीतने के लिए पैसे दुरंता तर्गेट है राउल स्ट्राइटर्स क झाल अब पावर प्लेक खतल हो चुका है ठर्टिया सर्कल के अंदर चार के लाड़ी को तेनात किया जाएगा डिप बाउंड लाइन के उपर पाच के लाड़ी के अंद बाच लो विकेट चीपर के सीवा अब शॉट थर्ड में शॉट फाइन लेगा श्विपर कवर और ठर्ट लाइन के उपर देखें गुटना टेक सिक्सर देख है या राहुल ने गोटना जरू टेका था परिणाम बदलने के लिए प्रनाम करने के लिए नहीं उस प्रेकार से एक अच्छा स्वाट और गेन माउट लाइन के बार मिडिकेट के उपर से शिक्सर और बच्छे के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ 19 रन दो विकेट के नुक्सान के बाद रहुल फाइडर देखें लोग आफ को टार्गेट किया और जाना पड़ेगा वापस यहां से रहुल को एक बहुत ही बहतर इन वो कहते हैं नाव में बैटकर मशली पगड़ोगे तो पगड़ पाओगे पानी में उत्रोगे तो मगरमच खा जाएगा एक सिक्सर उसके बाद दूसरा घरने के लिए गए और गैनबाच नीरों ने सफलता हासिल की रहुल के रूप में एक बहुत ही बहतरीन कप्तानी पारी के साथ खेलने वाला रहुल को आउट किया डिजे ही वाला है एक साथ आएगा झाला। कर दो लेकिन जब तर्फिल करके थो करते एक रन लेने का समय था दोने बहले बाच के पास कि बीस रन बने स्कोर कार के उपपर प्रीन विकेट के नुक्सान के बाद यहां से 30 आवर प्रगदी के उपड़ है लेकिन वाजी के उपड़ अपने खोड़ी का पहला पारी की और से 30 आवर देखिया अच्छा सॉर्ट कवर की रिसामें एक्स्रा कवर दी बाउंड लाइन के उपड़ जीन वर फिल किया जब तर्फिल करने के बाद प्रो करते एक रन पुरा किया सिंगल के साथी किस रन ती लिकेट के नुक्सान के बाद सिंगल के साथ बाइस रन ती लिकेट के नुक्सान के बाद पिक्सरा ओर प्रगर्दी के उपर है अच्छी क्यान इस बीच है स्टाट भी गयन थी लेकिन थोड़ा साथ टपक आने के बाद बाउंस मिला था और सिदी विकेट के पर के पास तीन अवर की समाप्ती बाइस रन तीन विकेट के रुक्सान के बाद राहूल फाइटर अब नीरव ने एक और किया नव रन दिए एक सफलता नव की एकोनमी अब आने वाले झाले आउड़ में आउड़ा आउड़ सब्सक्राइब सब्सक्राइब हुआ और राहूल फाइटर को लगने वाला चौता जड़का 22 के नीजी स्कोर के उपपर करने के लिए आया है कि खेलने का प्रयास क्या था लेकिन संपर्क हुआ रिवर्स सिपने यहां जब बैंक में किसी प्रकार के अगर एकाउंट करना पड़ता है तो आपको वहां पे के वाई सी तब भीट करवाने पड़ते हैं उसी प्रकार से अगर अच्छा क्रिकेट खेलना है तो अपना क्रिक कि यह कुछ तो आए है दो अधियो कि बाइस रंज कोर कार के ऊपर चार्विकेट के लुक्सान के बाद गयन बाच से फीरा की पटेल सब्सक्राइब करना पड़ेगा मैंस इतना है तो अच्छी गैन इस फीकर कीपर के पास सली गई कि डाट गैन कोई रण नहीं कोई चती नहीं सबेरे से दिखा जाए तो आज दोनों और रण बने हैं क्योंकि हवा आज ठम सी गई है सबेरे से हवा चल नहीं रही है डाउन डाउन के लाए इस बीच मीड विकेट की रिसा में पीछे खेलारी जब तक फिल करते गैन बाच के और थ्रो किया नौ स्ट्राइगें के उपर तब तक एक रण अब सिंगल के साथ स्ट्राइक रोटेट किया और चौबिस रण चाहर रिकेट के रुक्सान के बाद राहूल फाइटर वीराज तेयर वापा सब्सक्राइग बॉलिंग मांके उपर अब संबाद जिया था इस बीच से लेकिन बहुत ही चौकर ने के अंबाच वीराज ने बहुत जली जाके गैन को गेदर कर लिया और की समपती चार और चौबिस रेंज चार वीके था राहूल फाइटर 24 गैनों के उपर 41 चाहिए देखिए 24 गैनों के उपर 24 रन बने अब 24 गैनों के उपर 41 चाहिए पहला हाफ खतम हो आप दूसरे हाफ में बना पाएगी या नहीं वो आने वाला समय बताएगा पहले चार पलंबिक बले बाच को पेवलन के रास्ता दिखा चुकी है यहां से अब क्या होगा वह आने वाला समय बताएगा तो इस बीच थोड़ा साथ ब्रिंक बीच मिदान में ब्रिंक के साथ कुछ मैसेज आया होगा अब वह क्या मैसेज है वो तो अगली गैन के पर पता चलेगा तब तक है आम बहुत जल्ली लोटे झालो झाल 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 तो इस बीच से बहुत ही बैठरी ना सौट के लागया था लॉंग बेजर पोजिशन के उपर फिल करने के बाद थो किया जाए विकेश गैनबाज एंड के और एक रन कुड़ा किया अब तक कौडर सेंट्यूरी हो चुकी है पच्छीस रन चार्विकेट के नुक्सान के राहूल फाइटर गैनबाज त्यार अपने बॉलिंग माक के उपर नीरव अपने कोटे का दूसरा पारी की और से पाच्छ वावर करते हुए देखें बहुत ही बैठरीन सौट पीस और उसको पुल कर दिया पावरफुल सिक्सर मिलिकेट के उपर से एक बैठरीन सिक्सर और से के साथ स्कोर उचलता रप्तार पकड़ता हुआ 31 रंच चारी के नुक्सान के बाद और नुबर पाच्छ वावर रगती के उपर है यहां से जब तक नेहल मौजूद है कुछ कहा नहीं जा सकता नेहल एक ऐसे बलेबाज है जो मैच का रुक बदलना जानते है मैच को कैसे जीता जाए वो जानते है अब गैन बाच नीराव तयार अबढ बाच से जानते है कि अपर पीच्छे खिलाडी और सफलता बहुत ही बैतर देखिए नीरव की गैनों के उपर आपको इसी प्रकार से सौट लगाना मतलब मुस्किल नहीं महा मुस्किल है अब नीरव एक अच्छे गैनवाज की रूप में यहां से सफलता एक बहुत सैद मले बाज जो दमकम पेविलिन के रास्ता दिखा चुका है नीरव एकर रस्टार के साथ यहां गैनवाजी की यह सौट पीच और फूल करना चाहते दें स्क्वैल ले के उपर खिलाडी जीनों ने कोई गल्ती नहीं की और पारी खदम होई नेहल की नेहल पेविलिन के रूप कर चुका है देख पांच और की समक्ति के बाद 33 पांच विकेट के नुक्सान के बाद राहूल स्ट्राइटर अब मैच जीतने के लिए यहां पर 13 रन का तार्गेट है जिसमें से 33 बने हैं पांच विकेट के नुक्सान के बाद अब आने वाली अठीरा गयानों के पर 32 रन अडार वॉल्मा 32 रन जो यह मैं जीतों हमादे आज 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 अज और आज गया गया जो कि देखी अथ्या गयानों के 32 रन बहुत ही आहें मुकबला कौन जीतेगा कौन आरेगा उसका सहसला तो आने वाली गैन के उपर पता चलेगा लेकिन सिलाल देखा जाए तो रोमान्चक मुकबला कि देखने लाएं कि देखने लाएं कि सब्सक्राइब काफी तेजी के साथ आये और खुद फॉलो तो में सीधा सड़े कैच किया था इला जवाब कैच देखते ही आँखों में समा जाए दिल में लुबा जाए उस प्रकार का एक कैच जो खुद गैनवाज ने अपने फॉलो होने एक बैतर इन कैच किया खुद फॉलो तो में मनना पड़ेगा कर दो के साथ स्कूर अगे बरता हुआ है अगर तीन सिक्सर के उपर मीत के लिए केविन की और से हजार उब्या है और यहां पर हलो बोला कि लाड़ी को उसके बात सिर्ण के लिए अगर दो शॉट और लगाए गए तो पात्सो पात्सो के दो नर्ट कंफर्म है किविन की और से डाउन दग्राउन इसमीच से पीछे कावगोनर की निसा में पीछे खिलारी जब तक फील करते यहां से एक रेन पुरा किया सिंगल के साथ स्कोर आगे बड़ता हुआ बयालिस रण छे लिकेट के नुक्सान के बाद 14 गैनों के उपर तेहीं से मैच तोड़ा नजदिक आया है अब मैच का रुख बदलता रहता है यह आज के दिन का चौथा मुकाबला एसा है जिसमें रोमांच बड़ता हुआ डाउन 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 एक और सिंगल दरन देखे जैसे जैसे एक एक रण आगे बड़ेगा मैच का रोमांच बड़ता जाएगा अब तीरा लिस रण छे लिकेट के नुक्सान के बाद यह सर यहां पर खेलने का प्रेश क्या था ड्राइव करना चाहते दिबले का किना रहा और तीशे विकेट की बड़का साहा रहा विकेट नंबर सात्वा का पतन हुआ प्रावल साइटर को लगने वाला एक और अच्छट का यहां से और अच्छी गेंवाजी हिरेन को मिलने वाली तीस तरी सपलता हिरेन ने दो वर किये बंदर रुन दिये और तीन सपलता सारे साथ की एकोनोमी से गयन बादी खतम कने के बाद वापस फिलिंग के उपर पोस्त हुआ अब मीत वापस अजा चुका तो एलेन के और वह बले बाद से निवे दन्हे है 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 चे और की समापती हो चुकी है अब तीरा लिस तरेंग बने साथ विकेट के नुक्षान के बाद 12 गयनों के पर 22 रन मतलब हर और ने 11 रन चाहिए यहां से मैच जीतने के लिए सिंगल लबल के पर फोकस करना पड़ेगा 12 गयन 22 रन यहां एक एक रन इंपोड़न रॉल अधा करेगा के तन पड़ेल के अच्छा सॉड प्राइव किया इसमीज एक साटीक फ्रो नौट साइक एंड के उपर लेने की चेश्टा को खालिश किया गया सॉड बहुत ही बैतर ही नेगर गैप मिलती तो चौका जादा ल क्योंकि आख्री गैन जब तक च्रैकी नहीं जाती इनिंग की तब तक पता नहीं चलेगा कौन जीदेगा कौन हालेगा देखें तॉप एच और विकेट की पर आगे जरूर आया थे लेकिन गैन के उपर उगली गुमाई थी इसमें चक केतन ने केतन एक अच्छे गैन बाच पहले और में आज रन देने के बाद एक सफलता आसिल की थी अब अपने कोटे का दूसरा और लेके एक और विकेट के जान के आम पहुत ही बहतरी निया से पर्फोर्मस सहमें देखने को मिलना जिस प्रकार से आज की दिन का पाश्वा मुकाबला अग्रसर होता हुआ एक अच्छी मोर के उपर आके रुका हुआ है अब इन मोर से कौन आगे बर पाएगा वो तो आने वाला समय बताएगा देखे रिवर सिप में इस मीच गली के उपर गैन को बेज़ा है बहुत तेज आउट फिल एक अच्छा क्रिकेट डाउन राब्ला क्रिकेट डाउन के उपर चौका बटोते हुए सही था हिम के उपर एक सही रिवर सिप का प्रयाज क्या और रच्व का मिला बच्वके के साथ स्कोर कार के उपर अड़ता ने साब आंध गैनों के उपर सत्रा रन चाहिए आंध गैन सत्रा रन अब यह और की दो गैन बहुत ही नेड़ा है कि दो गैन के उपर कितने रन बनते हैं कि अर्यों सीप में खिला गया था इसमें बहुत दूरी थी बल्ले के और गैन के बीश में हम यहां से काफी तीव से बैटे हुए लेकिन पता थे लब बहुत साड़ा दिश्टन्स था कि अब साथ गैन सत्रा रन साथ गैन सत्रा रन संबान दिया यहां से सिंगल के लिए फलट वार किया है दोनों बले बाजों ने एक रन पुड़ा करेंगे अब एक के साथ स्कोर कारके उपर उन्चास रन आठीगेट के नुक्सान के बाद साथ अवर समप्त हुए अब आने वाली छे गैनों के उपर 16 रन चाहिए देखे आज साथ दूसरा या तीसरा मुकाबला चल रहा था दूसरा मुकाबला तब 6 गैनों के उपर 16 अब 16 नहीं बनाने दिया था उसके बाद 6 गैनों के उपर 17 आये थे वो भी नहीं बने थे अब वापस अच्छे के उपर 16 आये है इसमार बनेगा या नहीं बनेगा हो तो आने वाला समय बताएगा केतन ने दो और के 14 रन दिये और 200 पलता साथ की एकोनोमी अब देखिए 6 गैनों के उपर 16 रन और गैन बाज वही को सामिल के अब वीराज को अरिवासित में और कैश आउट देखिए वीराज के सामने रन बनाना मुस्किल नहीं काफी मुस्किल है पिछले उकाबले की बात करें तो वीराज में नहीं करने दिये सब्सक्राइब तो आपसे सोला थे सोला में से एक गैन और एक विकेट चला गया विकेट एक और यहां पे पतन हुआ कि अच्छ जिताता है तो एक जार एक रूपिया कैस पूरसकार मिलेगा पास गैनों के उपर सोला रन चाहिए और आखरी जोडी मेरान के उपर राहूर साइडर के और से गैनबाच तयाव यहां से वीराच पडेल मैच जीताना है एक हजार रूपिया मिलेगा कैस पूरसकार जो जीताएगा बलेबाच फुल्टोस गैन थी इस में चस्शन मान दिया देखिए ऐसी गैन ऐसे मौके बहुत कम मिलते हैं लेकिन गवाया साइडर ए बल्ला अगर जोड़ से चला तो फुल्टोस गैन के उपर सिक्सर आ सकता था लेकिन बल्लाओ अलाओ ट्या याँ से विराज पतेल चागे विराज ने याँ से चीत दिल्वाई अब मैच जीतुकि याँ से राज 11 बिन्वाला बहुती मैटरीन और प्लेर अब दमेच हिरेन अब हिरेन को यहां से मेनब दमेच का पूरसकर दिया जाएगा क्योंकि हिरेन ने दो और वे पंदर रंदी अर टीन सफलता हासिल की और बल्ले बारी से तीन रंड बनाया थे हिरेन ने अब अगले मुकाबले के लिए बजरन बली थोड़ा चली से फिल्लिंग के उप हुआ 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 है झाल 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 सब्सक्राइब धूरा तरौरा यू presented त्यूभ आधि तो यूदू दिखी में जब तक फिल करते नो करते कि देखिए इस बहुत अच्छा फूर्टोस गैन को सामने चड़ दिया और गैन चलिके बाउंगलान के बाद चारण के लिए अच्छा चौका उसके बाद एक सिंगल उसके बाद एक और मतलब हिसाब कितब किया जाए तो टोटल नाउरन बने हैं कि बजरेंग बनी वर्सी सर्क से स्पॉन 11 के बीच में मुकाबला एक और एक और बहुत अच्छा देखिए यहां पर रन मिलेंगे पूरे चार रन देखो अगर आप मीड़ ओफ को थर्टिया सर्कल के अंदर रखोगे और लॉंगल को वाइट खड़ा करोगे और लेंद बाल करोगे तो बले बाज सामने लगाएगा अब ऐसी गेरवाजी के लिए जहां तक मेरा पचुर्बा है कि दोनों खिलाडी लॉंगान लॉंग अफ को भावर होना चाहिए यहां स्क्रेलिक बाउंग लाइन के अपड़ है देखिए इसमें से कैट्स का कॉल है लेकिन नहीं पहुत पाएंगे नो मैंड लाइन में तक पकाई और वह दो रन मुकंबल किया बदो के साथ एक अच्छी रनी बीगिंग साथ है पोर रन पूरे किया और यह माहर जाएगा मिडिकेट के उपर से शिक्सर बहुत ही बहतरीन यह इस ओवर में पावबर में ताबर्तों बलेबाजी हमें देखने को मिली बहुत ही बहुत ही बहतरीन 21 रन जड़े और 16 रन में हुल ने बनाया जिसमें एक शिक्सर दो चौके और विकास ने एक और 250 का स्प्राइग रेक में हुल और विकास दोनों के बीच में पात्लम सिप 6 गैनों के उपर 21 रन की हो चुकी है कि बहुत अच्छा स्वाट इसमें इसमें के कैश डॉप एक अच्छे बल्लेबाज को जिवत दन देना मतलब देखे हार को नियोता देना कि बड़े-बड़े समंदर में बड़े-बड़े जाहच दूप जाते हैं अगर किस्वत अच्छी तो कागज की कस्ते से दरिया पार किया जा सकता है तो किस्वत के दरिद है इसमें विकास देखे एक और मौका यहां पर और अग्विकेट मौके का फाइदा नहीं उठा पाई एक कैच्छ जॉप वाद दूसरी बार वापा समीद आफ के उपर खेला नीजिनों ने कोई गल्दी नहीं की और सफलता और दिपेश पाई थोड़ा ट्राल्टमेंट को बेजिए यहां नाम करण के लिए थोड़ी से तखलीप हो रही है हमारे स्कोरर को और गैनबाच का नाम क्या है वो बताईए ब्लीस झाले के लिए याधि वोड़ी दो पाई येड़ी दो खेलिए याधि वे लोड़ी लोड़ी दो खागवा, वग्ड़ी दो दो गया वगला वगवज वोड़ी दो दो कि एक रिखे नावा में इसमी से वापस ग्यान के नीचे के लाडी पहुँच चुके हैं और कैश जॉप हुआ कि इस सवर में अगर मिहुल की बात की जाए तो एक कैश टॉप हुआ उसके बाद एक कैश किया गया उसके पाद एक और कैश हुआ देखो अगर तीनों कैश पकड़े पहुते तो यहां पे तीन विकेट लिखे जाते हैं लेकिन अभी भी विकेट की कोलम में एक विकेट है 22 अब इस बार गया जाएगी बाहर है अब आप कैश ठोड़ोगे तो सटकार तो सटकेंगे और चौकार तो चटकेंगे इसे हमारे वाइस ऑफ फिल्या हरिस पंजय सर्बताय करते हैं जिसके साथ मुझे भी काम करने का मौका मिला पूरे इंडिया की नंबर वन कॉमेंटर है हरिस पंजय सर्फ रम मुंबई इसके साथ गुजरत दमा का बिग बेस में मैंने काम किया और उसके बाद दूसरा सूरत करेंगे बहुत बड़ा तूनामेंट हुआ यह साल का अक्तबर महिने की छे पांच शे और साथ तारिक हो था जिसमें उसके साथ काम करने का मौका मिला हमें बहुत सारी चीजिए सीखने को मिलती है इसे बड़े कॉमेंटर के साथ काम करने के बाद अब दूसरा वर्थ लगदी के उपर है और 28 स्रेंबरें क्रिकेट के रुक्सान के बाद बहुत अच्छी है इसमें थोड़ा जरूर आगे आयते सफल किया था लेकिन संपर्ख हुआ नहीं स्कोर अभी भी रुका हुआ इस रन एक रिकेट के नुक्सान के बाद ऑवर की बात की जाए तो यहां से चथा और प्रगदी के उपर है देखेए लेंथ आगे किया था इस बीचे डाउन डग्राउंड खिला वाइड लोंगान के उपर खिला यह एक रन मिलेगा गैंट बाच के ओर थोड़ किया सिंगल के साथ कर स्कोर आगे बरता हुआ 29 रन दो और की समापती हुई स्कोर कार के उपर 29 रन बने एक रिकेट के नुक्सान के बाद अक्षई स्पोर्ट वर्सिस बजरन बली 11 के बीच में आज के दिन का तीसरा मुकाबला यहां अक्षई स्पोर्ट 11 की बात करे तो एक बढ़ पाएगा यह नहीं बढ़ पाएगा वो तो क्रीक हिरोस का तैवल हमें बताएगा मैंस खतम होने की बाद हम अभी से नहीं बता सकते क्योंकि एक टेक्निकल वाइट हो कि अगर अग्रब्ड़ और पाव प्ले खतम हो चुका है यहां से फिलिग रिस्टिक्शन खूल जाएगा ठाटिया सरकल के अंदर चार कि लारी बहुत अच्छी गैन बहुत अच्छी गैन देखने यह जैनेस पड़िल बहुत अच्छी गैनबाच है कद काती बहुत ही बढ़िया है एक अच्छी गैनबाच बंके उबर सकते हैं यहां से वैसे एक अच्छी गैनबाच तो है लेकिन उसमें और भी सुधार आ सकता है सब्सक्राइब करें तो इस इनिंग में तीसरा ओवर चल रहा है तीन कैश डॉप हुए अब गैनबाज करें भी तो क्या करें वह कहते हैं ना एक अच्छा लाइब जिने के लिए एक जैंस के साथ एक अच्छे लेडिस की जरूरत होती है उसी प्रकार से एक अच्छे गैनबाज के साथ एक अच्छे खेलारी की जिरूरत होती है कैश करने के लिए दतीजा देखिए सामने हमारे प्रेक्सक को कैश करना पड़ा इस बीच बहुत अच्छा कैश सीधा प्रेक्सक में और छे रन और छे के साथ स्कोर आगे बरता हुआ इस बीच पीछे खेला रही है जब तक अब फिल करते एक रिल लेने का परियाप समय था दोनों वाले बाच के पास एक सिंगल के साथ स्कोर आगे बरता हुआ अच्छी पातनसीब के साथ स्कोर को आके बरने का प्रेस करते हुए बले बाच मेहूल और संदीप 16 रन की पातनसीब हो चुकी है आठ ग्यानों के उपर दोनों वाले बाच की करने का मौका जब दी मिलता है तो कैज किया जाता है तो विकेट नमबर एक और पतन हुआ कि देखे अलकेस ने प्रस्थान किया है और अलकेस एक अच्छे एवरेज सारे बारा की आउसर से रेंड बनाने की उसके फ्रीधरत है संवान दिया था इसमीच्य खुट वरत हुमें फील करेंगे जैनेस वर्की समाप्ति की गोचना की गई हमारे अंपायर सर समीर पठान सर नहीं एंपायर में और अनिल नायक सर्ट लेके उपर थे और से टिन पडेक्शन हमारे साथ और हमारे क्रीक हिरोस के स्कोरर विक्रांट कि यूटूब के उपर लाइव प्रसरान किया जा रहा है यहां से अगर यूटूब की बात कि जाए तो वत्सल पडेल कैनल को थोड़ा लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और सेर करना मत बुलिए एक बहुत ही बहतरीन कैप्टरिंग के साथ निट अन्क्लिन लाइव देखने को मिल रहा है कि तीन अवर की समाप्ती हुई 37 रन बने 218 के नुक्षान के बाद कि अब अब मेगल गैनवाची के उपर कि नहुल अपने कोटी का दूसरा पारी की और से च्वाथा और रोलन की और से गैनवाची के उपर कि में उलते यार और स्टाइक के उपर कि संदिप कि अरी वह सिब में खिलने का प्रयास किया वहां से जब तक प्रिल किया जाए कोई रन नहीं कोट सती नहीं संपर्क हुआ है इस में इस वाइद लोंगान के उपर से गैन चली के क्राकिंग शिक्सर गगन बेदी बहुत ही बहतरिंग शिक्सर और के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ ती राली स्रेंट होगी के नुक्सान के बाद अब वन नबर च्वाथा प्रगती के उपर है एक से स्पोर्ट्स वर्सीस बचिरेंग बली इलीवन का मुकाबला शिक्काइब प्रड़नका है स्पाइब वाई के क्युक्ति अपले न तर्व चुड़ेगा यहांसे झाल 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 अब चार ओवर की समापती के बाद अर्टालिस रन बने दो विकेट के नुक्सान के बाद यहां से करण रनेट 12 का और प्रजेक्ट्रेट स्कोर 100 के आसपास जा सकता है अब कीतना बनेगा वो तो आने वाला समय बताएगा फिलल देखा जाए तो अर्टालिस रने स्कोर कार के अब चैनेस पड़ेल गयन बाची के उपर अब बल्ले का किना रहा है और विकेट कीपर का सहा रहा है और विकेट मिली यहां जैनेस के एकाउन में जैनेस ने पहला ओर में एक सफलता लीथी और आठ रन दिये थे अब अपने कोदे का दूसरा ओर करने के लिए पहली गयन के उपर सफलता जैनेस ने दिलवाई अपने टीम को बहुत एच्छी लेंथ ओनलाइन के साथ गयनवाजी करने का प्रयास अब हीरेन हमारे पिछली मैच के मेरब दो मैच एक्सरा कवर माउड लाइन के उपर और सीधी हाथ में और विकेट नमबर एक और पतल हुआ विकेट और चेनेस ते बैक टू बैक दो विकेट लिए ब्रेस विकेट कहा जाता है इस से ब्रेस कहा जाता है बहुत हिबाइग ऑर दो सपलता धिलवाही थे अपना किम्ती और पवित्र समय देखें कि आपका स्वागत है कि यह सब्सक्राइब करते हैं सर अपका भी स्वागत है अधिवासी पिंद्या लिग कि सोभा बनाने के लिए आपका तर दिल से आबाद यूवा पेडि को सपोर्ट चाहिए जिसमें आप लोगों ने यहां एक कि आपका बहुत बहुत आबर कि बहुत ही बहुत ही बहुत ही बेहतर ही नियांसे एक अच्छा क्रिकेट ग्राउन बनाया गया लालबाई क्रिकेट ग्राउन कि अधर करेंगो कि अधर करेंगो कि अधर करेंगो कि आपकixa ही है कि अधर कि अधर खोगो कि अधर कि आपकाइब fluent बह झाल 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 यहां से 6 वर प्रगती के उपर है 58 रन मने स्कोर कार के उपर 4 विकेट के नुक्सान के बाद 50 विकेट के नुक्सान के बादक से स्पोर्ट तो यहां हमारे इंविदेशन को स्विकार करके हमारे जो महमान उपस्ती तो सब महमानों का स्वागत हम करेंगे बार्धिय जन्ता पार्थी जिल्ला पंचायत प्रमुक्ष्री वल्साड मनर भाईदी पदेला स्वागत माटे हूँ राहूल भाईने निविदेन करूछू राहूल भाईना हास्ते स्वागत करो माँशे अब बार्धा स्वागत माटे हूँ निविदेन करोचू निर्भल भाईना हास्ते स्वागत करो माँशे पूतानों कीम्तियों पवीत्र समय आपी उपस्ति थिया त्यमना माटे त्यमनों खुबखुब अभार यारबाद ग्राउन ना ओनर एवा कमलबाई पटेल पातिदा समथ्थी बिलोण करेशे जम्ना स्वागत मादे हो जीतुबई ने इन्वाइट करोचू यारबाद समथ्थी बिच्त गुश्रापि स्वागत कर מח दो प्रस्शे जैलेज फ्वागत मादे मों संजय बाय ने इन्वाइट करोrain समय भाई पुष्म गुछ आपी श्वागत कर से सेलेज भाई नो त्यार बाद ढागिरमाईज भाई उपस्थे में भागत मा थे हो विकास ने फिंग्यों मेहाज पुष्म गुछ आपी स्वागत कर से मंध्यक्वाई नो प्रिमेर लिग दो जावे पेइस स्रीजन पहली शे अधिवासी प्रिमेर लिग दो जावे पेइस स्रीजन पहली शेए सब्सक्राइब करने के लिए बहुत सारे स्पॉंसर रंगे साथ और सरकर दिया है खास करके निर्मल भाई जो अंजिला उसे बिलंग करते हैं गाम पंचायट के सब्ये जिसकी और से हमें 5,011 रूपिया मिलाता है अजेर भाई पटेल वाडी फरिया जिसकी और से 2,551 रूपिया हमें मिला था उसके बाद जुजवा के डेप्यूटी सर्पंसरी सुनिल भाई की और से हमें 25 रूपिया मिला था कोको पटेल कांजन हरी की और से 500 रूपिया मिला था सैलेस भाई कांजन रंचुड की और से भी हमें अच्छा साथ हो सरकर मिला है और खास करके बहुत सारे जलाराम टेकोरेशन डीजे क्रियेटीव जोती स्यूदा चैल ओम साइट रेडर्स एच्टी एच आई आर फोटोग्राफी अक्साई स्पोर्ट्स डीजे नीक इसे बहुत सारे स्पांसर है पोद्रा से बिलोंग करने वाले हीरें भाई डीपियस भाई चिनों अच्छा होने जा रहा है टूनेमेंट आज तीसरा दिन है कल मेगा फाइनल के लाजाएगा इसी ग्राउन के उपर तो फिर से आप सभी लोगों को घ्राउन के उपर लेकि चलता हुआ हमारे मेहमानों का स्वागत हो चुका है अब फिलाल देका जैदा स्कोर कार के उपर पैसेट रन बने है चार रिकर के रुक्सान के बाद और साथ वावर प्लगदी के उपर है तरन रन रिक पॉने दस का चलता हुआ प्रचेक्ट स्कोर 78 तर जा सकता है देकि इस बीचे लोगवन के इसामें खेला तीशे खेलारी लोगवन के उपर जब तक फिल करते है थ्रो करते है यहाँ से धन पुराच्या एक सिंगल के साथ स्कोर आगे बरता हुआ चार सेट रन 66 लोग्स अब दा फोर विकेर सेवन फोर इन प्रोग्रेस अब दो आगे बाद साथ और के बाद सरसद रन चार रिकेट के लुक्साल के बाद सब्सक्राइब कर दिया है यहां से अक्से स्पोर्ट ने अब यहां से बजिरंग बली 11 इस कोर किस प्रकार सिद बना पाएगी या नहीं वो तो आने वाला समय अब बीच्रीग इनका खेल बाकिये पहने इनिंका इसमें कित दिन बड़े पाएंगे पट पने अच्छाए सब्सक्राइब कर दिन बड़े आपने अच्छाए साथ और शॉण पर दिन अच्छाएंग कर दो पर देंट रिखाएंगे सब्सक्राइब कर दिया यहां पर हमारे बार्तिय जन्ता पार्टी के वल्सा डिस्टीक्ट के प्रमुक्ष्री और योगेस भाई और साथी सभी मेहमानों का फिर से एक बार इस्तक्बाल है आप यह और तुनामेन की सोगा बढ़ाई उसके लिए आप जभी लोगों का अबार अच्छी एंधी इस मीचे लेकिन वाइट करन दिया जाएगा उक्ष्टम के उपर थोड़ा सा महानों साइकेंट के उपर देखेंगे तोड़ा सा मिश्पिन हुआ दूसरा होगा यह सब्रनाउट विकेट से धामन चुटा इसके लाड़े का अब अपेवलेन के और रिक कर चुका है आक्मावर प्रगदी के उपर है प्रगदी के नुक्सान के बाद बहुत पर रण स्वारी माई मिस्टेक एक और अच्छी गेंड बहुत तर के उपर अभी भी रुखा हुआ स्कोर अक्साइड स्पोर्ट का अच्छा सौदीच मीचर लॉंग ऑन के उपर से खेलाने ने जम किया लेकिन उसके उपर से गैंचरी के बाउंग लाइन के बाद से रण के लिए इस इक्सर नेना एक बुमी अदा करेगा अपना क्योंकि ऐसे ताइम के उपर जब सुरच की रॉस्नी कम हो जाती है हवा का दबाओ बनता है उस ताइम में शिक्सर बटोरना अपने आप में एक अच्छा खेलाने के निशानी है कि बैटक स्टोर्डिस में इसमीड विकेट को तार्गेट किया है लेकिन बाउंटर लाइन के उपर खिला लिया है और जब तक फिल करने के बाद रोकिया जाए दूसरे के लिए पलट वार किया विकेट की बनेन के उपर रो हुआ और रनाउट के रूप में एक और अच्सी रन बने 79 अब जीतने के लिए 80 रन का टार्गेट है झाल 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 सामें स्टाट फर्मेंद के उपर गयान को रोका गया जब तक थ्रोग करते कोई रन्ने कोच्छा दिने बिल्दी गयान स्टाट फर्मेंद के पीट से एक बार वही दिसा में गयान गई ड्राइल किया विकेट कीपने लेकिन गयान थोड़ी हाथों से दूर गिरी इस पॉल दियो पॉल दिकेट पीचार के नहीं और के लारें कैस्ट्रॉप अब मौका बहुत अच्छा बना था गैंद की दूरी तक पहुंच भी गए थे उसके बाद कैस्ट्रॉप हुआ परिमौल और संजई दोलों खिलारी वो दमकम रखते हैं लेकिन अब कहां तक पहुंचा पाएंगे वो तो आने वाला समय ही बताएगा देखें इसमीच बहुत अच्छा सौर्ट के उपर से गैंद से रन के लिए और सीधी दर्सक दिर्गा में एक अच्छा सौर्ट देखने को मिला हमें और शेक इस साथ स्कोर कार्ट के उपर जरूर बढ़ोतरी हुई साथ रन बन चुके बजरंग बली 11 इसमीच मीड्रीकेट को टार्गेट किया लेकिन गैन बाउंड लाइन के और पीछे खिलाड़ी नहीं रुख पाएंगे और गैन वन बाउंस चौका देखें सर्थ पहले गुम गया था बल्ले बाच का उसके बाद बल्ला आया इसलिए यहां बाउंटरी के बाहर गैंड ग अब जीतने के लिए असी रण का टार्गेट है देखें इसमीच हैमर चलाया था और तम के उपर बहुत तेजी के साथ बल्ला चलाया लेकिन अच्छा फिल्ड किया वहां पे कुछ रण जरूर बचाए अपनी दीम के लिए अच्छा फिल्लिंग का पर्पोमर्स हमें देखनों को मिला अक्षा इपॉर्ट के के लाड़ी और की समप्थी की कोष्णा की गई वहां से एक सिंगल रन पुरा किया दोने बल्लेबाजों ने और बारा रन बने स्कोर कारके पर एक विकेट के नुक्षान के बाद देखें दस्क्या उससे रन चाहिए वहां पे बारा बने मतलब अब मैस जीते पाएंगे या नहीं हो त अबला कि पहला और खतम हुआ है बद दूसरे वर की सुरुआत होने जारी है रोड एंड की और से विकास को सामिल किया है विकास के से गेंट बाद ही करेगा वहां ने वाले समय बताएगा हर्स के बाडी लेंग्वेज विकास और हर्स का थोड़ा कि यहां पर विकेट का पतन हुआ और जाना पड़ेगा वापस खेलाडी को और प्रिकेट नमर पहला हर्स के नाम है करेंगी बाद प्रिकेट को और तकाव करेंा मेंट कि यहां से इसे बातत草त कि अच्छी गेंट वी स्मिच यहां से पीछे विकेट कीपर के पास गेंट चली गई कोई रंडे कोई क्षादी नहीं डॉट गेंट अब दूसरा वाद प्रगती के उपर है कि अच्छी गेंट की इस मीचल मीडान के उपर लॉट लाइन के और सेट करती हुई और मिलेगा यहां पे चोका और चोकी के साथ सुलारन कि अच्छी नहीं प्रगती है कि अच्छी नहीं प्रगती है कि अच्छी नहीं बचाँ कि अच्छी नहीं प्रगती हान कि अच्छी स्क्छी नहीं प्रगती हची हुआ धिब च्छी की अच्छी विशतिभ़ inquiry मिंपर लगज़ क ». और चौका बहुत अच्छी कैन थी इसमीच गुडलेंट स्पॉट के टपका खाई और सीधी वीकिर कीपर के पास एक अच्छी लेंद के साथ हर्स ने ओर किया और पावत लेके दो और कतम हुए और बीस रेंद बने स्कोर कार के उपर दो वीकिर के नुक्सान के बाद लिएके स्कोर कार के उपर दो दो तीन इकटे हुए है अब वीकिर की कोलम में भी दो रन की कोलम में बीस रन दो और और की कोलम में दो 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 तीन बार और दस की करन रंडेट पहले और में 12 की थी दूसरे और में अब 10 की है और रिक्वार रंडेट की बात करें वो भी 10 की है अब मैच जीतना पढ़ेगा कौन जीतेगा कौन हारेगा वो तो आने वाला समय बताएगा तिलाल इवन बैलस मैच है दो सफलता मिल च कि अब प्रेश किया था और विकेट की पने गयन को कि दर किया कोई रंड नहीं कुछ सथी नहीं डॉटगेंड वह बहुत अच्या क्याच के देखिये। यहां सिक्षर को क्याच में कन्वाट किया। प्राइब मेहतरी प्रेश हुआ। अप्षिस्रा निकेत का पतन हुआ। बढ़ू एकुछू। भीते। प्राइब खुखात। झाल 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 पहाथ ही बहतरीन कैच यहां पे काव कॉनर मिट्विकेट लगान के बीच पे जो पोर्सन देता है जिसे काव कॉनर कहा जाता है वहाँ पे एक अच्छा कैच किया विकेट लगने वाला एक और एक बहुत ही बहतरीन के अनबाची के पर्फॉमंस में उटवारा झाल झाल टो कर दो मिट्या जाइए जाँ तेन विकेट की समापती के बाद ब्रीं बने चार विकेट के नुकसांड के बाद तीस गैनों के उपर साथ त्रण चाहिए, मतलब हर गैन के उपर दो रण गैन बाच तयर अपने बॉलिंग मार्ट के उपर रोड एंड की और से अच्छा स्वाद इसम पर खुआ है, लॉंग ओफ को तार्गेट किया लोंगो फॉपर सिगें खिलिकी बांगलान के बार के बाच आद चैर ने किलेए अपिट लेज़ आपिजाए अपिछ देख का वनर को डर्गेट किया और बहुत दूर गई है कि एक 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 सिकसर इसा को तो चलिगा उस प्रिकार का एक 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 सिकसर के साथ कि अब गेंबाच को आप यहां से हर्स कि एक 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 अच्छी शॉट्ट हमें दो देखने को मिले और अच्छी मलने बादी चार गैनों के उपर सोलर अन बनाए दो सिकसर एक चौका चार्सों के साथ के साथ तक पेवलेन के और रुख कर चुका है अच्छी पटेल अच्छी पटेल अच्छी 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 यहां से पकाने के बाद जो गैन कोई थी देखने लाइक नजा रहा था यहां पे बहुत तहीं के साथ अच्छी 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 इसे बहुत चलेगा उस्कार तो यहां पटीश रहें हैं लेकिन केस्ट्रॉप हुआ पहरस के एकाउन में एक और सफल्द आ सकती थी लेकिन केस्ट्रॉप पार्फ आप्रप्सर नियन दर नव नाम मेरा हैते सुमन बाई तरफ ती आपरने बेहजीया रुपीया मलेछे शेलेस बाई तरफ ती लड़ हजार मलेछे और महिल्स बाई तरफ ती पर बेहजार मलेछे आपने कोब कोब अबार अदिवासी प्रियर लिग अदिवासी प्रियर लिग बिया जाती सिजिन वन्नी इन दसपुर कर वा मादे आपने कोब अबार थैंक। हुआ है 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 अब जो कर दशने को अब बयाद में का बीवकार्प अच्छी आपने को अब आहे हैं आपका अच्छी आपने एपने कर दोड़े थोसे भार था लिकिल्ट निस्या इकट्रब थी और विकेद केघर नतेटे तब तक तो वाइट सुमन भाई अने महिस भाई नी वाद करमा तो बिल्वाडा थी बिलों करेशिया अने राज 11 बिल्वाडा ना कॉनर से अरिवाशिप में खेलाई समीचे पीछे खेलाड़ी और कोई गलती नहीं करेगा विकेट झाल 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 अच्छी गैन सीधी विकेटीपर के पास, पुरी लंबाई के साथ गैन किया था, लेंद को थोड़ा आगे करने का प्रयास किया, लेकिन मले का और गैन का संपर्ख हुआ नहीं, और सीधी विकेटीपर के हाथों में, अब अविकास पदेल अपने कोटे का पहना पारी के और से पाच फावर लिखे आये हैं, गैनावा में दिखिए इसमीच अमीड रिकेट और लॉंगान के उपर दो खिलारी अब दोनों के बीच में, मौका चरूर बनठा लेकिन मौका का फाइदा नहीं उठा पाए और क्याच ड्रॉप हुआ, विकास पदिल दयार वापास अपने बॉलिंग मात के उपर, और पैटीस स्कोर कार के उपच्छे एक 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 रुक्षान के बाद अब यहां से दिपेस आउट होने के बाद पेवलेन के अरुप करता हुआ, दिपेस की बाद करें के बजिरेंग बले 11 के ओनर है, बहुत अच्छा सपोर्ट किया है, तो दिपेस का भी हम चुरूर अबर व्यक्त करना चाहेंगे, आप इसी प्रतार से आधिवासी प्रिविल्दी को और हमारे आई जग को सपोर्ट और सहकार करते रहिए, और अपने जिल्गी में आगे बढ़ते रहिए, अब निलो ने बले बाच के रूप में, विकास ने सफलता दिल्वाई है, यहां पे साथ विकित चले गए है, अब इदी पैतालिस रण चाहिए, गीज गैनों के उपर पैतालिस, गैन हमामें इस वीचर कैच का कॉल है, और रनिंग कैच करना, उसके लिए काफी सारी प्रैक्टिस साहिए, तब जाके ऐसा कैच हो सकता है, अब जितनी जेटी के साथ बाच क्या है, उतनी देने से ग्या उचली और आगे गीरी, टाइमिंग बहुद प्रॉपर होना चाहिए, कैचिंग पोजिट्शन के उपर दी, वाइड बॉल एक अतिरीक रण, एक अतिरीक रण के साथ स्कोर कार के उपर हुए, सैथीस रण, थटीस सेवान, समीर पठार सर में इने बर की भूमी का में, यहां पर आनिल नायक सस्क्राइल लेक के उपर, शतीन पटेल कॉमेंटरी बॉक्स में, और विकरान पटेल हमारे साथ है क्रिक शिरोस के स्कोरर, लीजे लिक और लीजे क्रिमिराल, और यूटूब रचसल पटेल चैनल को लाइक कीजिए, सैर कीजिए, सस्क्राइब कीजिए, पाच अवर की समप्ती हुई, और स्कोर कार के उपर, अर्थिस रन बने, साथ रिकेर के लुक्षान के बाढ़, पॉइंट टेबल के उपर तीन दिनों से मुकाबला चल रहा है यहाँ पे, अब आज पता चलेगा कौन से के दीम कौलिफाई होती है कल के लिए, अट्रा गैनों के पर बाया ले स्रण चाहिए, अज सभी मुकाबले में हमें ऐसा रमाज देखने को मिला, अट्रा गैन बाज को सामिल किया, अलकेस ने यहाँ पे ग्यान किया था लेकिन सीदी विकिल्कीपर के पास, अट्रा गैनों के लिए बहुत ही इंपोर्टन है, अब अक्से स्पॉर्ट, यहाँ पे कितने रनों के उपर रोक पाती है, उसके उपर पूरा मुकाबला, यस जा यहां पे विकेट्ट, मैं इसका जिकर करर रहा था वही नजा रहामें देखने को मिला, कि कितने रन के उपर रोक पाईगी उसके उपर बहुत ही आहम क्योंकि एक पाई टेबल है क्रीक हिरोज का कभी उपर कभी नीचे कभी उपर कभी नीचे चलता रहता है अब आज यहां पे बने रहने के लिए और कौन से नंबर के उपर रहने के लिए अकसे स्पोट को एक बहुत ही अहम भूमी का अदा करनी पड़ेगी अब वो कौन से वाली अदा करता है वो तो आने वाला समय बताएगा ग्राउंड के ओनर कमल भाई पटेल जीनों ने दिल खोलके सपोट किया है ग्राउंड का तो अच्छा एक सपोट है कमल भाई का उसके बाउशित 2,000 रुपिया हमें स्पांसर सिक में मिला है कमल भाई के ओर से तसर आपका तहदिल से आब आर सुष्ण बदा को एक हजार रुपिया हमें सहिलेस बर वी सपोट किया है अब यस्फ प्रकार से इतना प्रेम है क्रिकेट के साथ उसके लिए कोई वर्ट कर दो हाइँ है मानव पटिल जब पादेदर समझ वाला टूनामेंट होता है जिसमें मैं कॉमेड़ी के लिए जब पहुत आँ तो मानव को बहुत बार एक अच्छा परफॉरमस करते हुए मैंने देखा है और उसका स्रेज आएगा हमारे कमल भाई पटिल लाला भाई क्रिकेट ग्राउंड राबरा के ओनर प्रोप्राइटर चीवों ने क्रिकेट के साथ लगाओ है उसके जरिया यहां एक बहुत अच्छा ग्राउंड एक बहुत अच्छी विकेट के साथ तयार किया है सभी प्रकार के तूनामेंट के ले जाते हैं अगर लेदर हो टैनिस हो या रबर वालो किसी प्रकार के तूनामेंट आयोजन किया जा सकते हैं फुल लेंथ और फुल क्याते सीदी पार्किंग की बात की जाए या सभी सीट की फैसिलीटी की बात की जाए सब उपलब्द है लालावाई क्रिकेट ड्राउंड राब्रा बालाáगो जपलड की बालाई क्लिस oil रजाए बालागो अर या बालाई इक जा इन बालाई अवा क्रिकार जारा डे की जाल कर जबालड इनामेंट ऋाए जा। जार दो बाल ऐbon dan ऑलाई गार हो बालोके फार अच्छी गैंटी सीधी विकेट कीपर के पास बल्ला जरूर चला मीड विकेट को टार्गेट किया था लेकिन गैंट सीधी विकेट कीपर के पास अच्छी विकेट कीपर के पास कि अच्छी स्मप्र क्वा है और जबग तक यह और उसकेट गेंट के बाहर आपकाफ और शिक्सर मिला आप तुल्तुस गेन और पैरों के उपर गेन देख रहे इस्क्रेलन को उपर खेला चाहते हैं लेकिन नेवाए झाल झाल के बाहर लेकिन थोड़ी सी तपास रही था और एक अतिरिक रन जुरूर मिडेगा यहां से अतिरिक के साथ स्कोर कारके उपर 47 लॉट्स आप नाइन विकेड सेवन और इन प्रोग्रेस करें रंदे 7.05 और रिक्वार रंदे 24.75 अब पचीस के आसपर्स रंड चाहिए आने व अब एक विकेड यहां पर आकरी जोड़ी है अब वो मिल पाएगी या अकरी गैन तक और जाएगी वो तो आने वाला समय बताएगा फिल्लाल देखा जाए तो पॉलेडा अकसे स्पोर्ट क्लेवन का यहां बारी है वाइड बॉल एक अतरी ग्रन देखिए यहां एक एक रन की किम्मत है वो कहते हैं ना सोना को अगर लॉकर में रखोगे उसकी वैल्यू होई रहेगी और कीसर में रखोगे उसकी वैल्यू होई रहेगी उसकी किम्मत कम नहीं होगी उसी प्रकार से एक एक रन की वैल्यू है एक एक रन कितना इंपोर्टन रॉल अदा करेगा हो तो मैच खतम होने के बाद पता चलेगा हलकी आतों से खेला इस बीच डाउन डग्राउन मीड विकेट की दिसा में पीछे खिलारी जब तक फिल करते एक रन आशारी से पूरा किया सिंगल के साथ पचास रन पूरे हुए वेलकम प्रिप की पचास रन विकेट की नुक्षान के बाद साथ ओवर की समप्ती अब चे गयनों के उपर तीस रन चाहिए ऐसा नहीं की नहीं बनते है ऐसा भी बन सकते है रन हमरे स्पॉंसर की जो सुची है उसमें एक नाम और जूरता हुआ टॉनी बाई अंजिलाव क्योंसे दो अजार एक सो इकी सो रुपिया मिलते हैं तो टॉनी बाई आपका बहुत बहुत आबार हमरे सभी स्पॉंसरों का हम बार बार आबर रेक करेंगे आप इसी प्रिकार स चुश्प मायन रेना बहुत ही जरूर है पक्सी कॉलिटी कांटियूटी और आपके के लेगा हुआ यह को डिकी जरूरत थे कंटियूटी जरूरत है और अच्छे कौन सेब्स की जरूरत है कि को अफिर उड़ाने का प्रयास किया था लेकिन यह संपर खुआ नहीं दिखिए एक और एक और अथिरिक कि अब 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 की बात करें तो आठ वावर प्रगती के उपड़ है आप चार गान वान पूंतिस लन कि चौका मिला इस बीस एक्स्ट्रा कवर के उपर टार्गेट किया देखे यहां पे जैसे ही आने वाली तीन गैन खतम होगी और पॉइट टेबल जैसे आएगा उसके बाद यहां अगर उपर नीचे हुआ तो अप्चोस पूरी राथ आपको सुलाएगा नहीं यह चीज प्रेम है क्योंकि यहां मैंने बोदाया कि अच्छी कॉलेटी कंट्यूनिटी और कॉंसेप्ट की जरूएट है कि अधि तपेच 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 और सफलता देखे यहां पे विकेट मिला और अल आउट हो चुक यह बजरन बली 11 और ए मुकाबला जीत लिया है झाल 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 झाल